Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal and इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं लिमिटेशंस के बारे में। किसके लिमिटेशंस? मेल ऑर्डर हाउसेस के बारे में। सो बेसिकली हमने प्रीवियस वीडियोस में मेल ऑर्डर रिटेलिंग के बारे में समझा, फिर उसके फीचर्स देखे, फिर ऐसे गुड्स के बारे में पढ़ा जो हम मेल ऑर्डर के थ्रू भिजवा सकते हैं, और उसके बाद हमने उसके एडवांटेजेस देखे। अब हम फाइनली उसके लिमिटेशंस देख रहे हैं। ये बोलता है lack of personal contact. See, मैं हूँ, मैं मेल ऑर्डर के थ्रू क्या भिजवा रही हूँ, अपने प्रोडक्ट्स का एडवर्टीजमेंट भिजवा रही हूँ, राइट? और आप घर पे बैठे बैठे उसे अप्लाई कर रहे हैं, उसको ऑर्डर कर रहे हैं। क्या हम दोनों मिले कहीं? क्या मैंने आपको बताया प्रोडक्ट्स में क्या क्या खूबियाँ हैं? बस लिख के बता दिया, कहीं पर्सनली बताया? नहीं बताया। तो यहाँ पे छूट जाता है पर्सनल कांटेक्ट, और जब सेलर और बायर में पर्सनल कांटेक्ट नहीं होता तो ऐसी ट्रांजैक्शन ज़्यादा नहीं चलती हैं। एक दो बार चलता है, लेकिन हर बार कोई इंसान ऐसे इंसान से नहीं खरीदना पसंद करेगा जिसकी आइडेंटिटी ही हिडन है। यहाँ पे हम नहीं बोल रहे आप छुप के बैठे हुए हो, लेकिन आपकी आइडेंटिटी एज सच रिवील्ड भी तो नहीं हुई है। आप सिर्फ पोस्ट के थ्रू एडवर्टीजमेंट दे रहे हो और वो पोस्ट के थ्रू अप्लाई कर रहे हैं, और इस तरह से पूरा कॉन्टैक्ट चल रहा है। The buyers are not in a position to examine the products before buying. ये बोलते हैं इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये होता है कि सिर्फ देख के प्रोडक्ट ऑर्डर करना पड़ता है, आप उसे फील नहीं कर सकते। फॉर से मुझे खाना, अगर मान लीजिए मुझे खाना ऑर्डर करना है तो मैं उसे देखूंगी, लुक से थोड़ा बहुत समझूंगी कि यार ये अच्छा लग रहा है। फोटो में तो हम किसी भी चीज़ को बढ़ा चढ़ा के दिखा सकते हैं, फोटोशॉप, एडिटिंग, कोई भी चीज़ से हम फोटोज़ में तो कुछ ना कुछ इंप्रेशंस डाल ही सकते हैं, लेकिन अगर आपको पर्सनली देखने का मौका मिले तो वो ज़्यादा इफेक्टिव रहता है किसी भी बायर के लिए। Second, it says high promotion cost. The mail order business has to rely heavily on the advertisement. अब देखिए इनके पास ऑर्डर्स आते कैसे हैं? सिर्फ और सिर्फ एडवर्टीजमेंट से। They don't have a shop जहाँ पे वो डिस्प्ले करें सारी आइटम्स को। इनके पास सारे के सारे ऑर्डर सिर्फ और सिर्फ कैसे आते हैं? सिर्फ जो ये सर्कुलर्स बांटते हैं, एडवर्टीजमेंट देते हैं, मैगजीन में डलवाते हैं, न्यूज़पेपर में डलवाते हैं। तो सोचिए अगर हर जगह अगर इनको एडवर्टीजमेंट दिलवानी पड़ी तो कितना खर्चा हो जाएगा। न्यूज़पेपर में अगर आपको एक पेज की एडवर्टीजमेंट डलवानी होती है, एक दो लाख का खर्चा हो जाता है if that's a respective newspaper. अगर और बढ़िया करवाना है, मतलब रिस्पेक्टेड न्यूज़पेपर, अगर उससे और बढ़िया न्यूज़पेपर में जाओगे तो वो और ज़्यादा पैसे मांगेगा। तो ऐसे हर एक उसकी एडवर्टीजमेंट कराने में, हर एक न्यूज़पेपर में, मैगजीन में एडवर्टीजमेंट कराने में आपका काफ़ी ज़्यादा खर्चा होता है।
Third it says no after sale services. ये बोलते हैं भैया आपने हमें हमारे गुड्स को देखा, मतलब कैसे देखा, फोटो में देखा, आपने ऑर्डर किया, हमने आपको बेचा, बात खत्म। इसके बाद आपको कोई भी आफ्टर सेल सर्विसेज हमारी तरफ से नहीं मिलने वाली है। Do not expect anything from our side. आपने जो जो चीज़ें की हैं पोस्ट के थ्रू की हैं, हमने गुड्स डिलीवर कर दिए पोस्ट के थ्रू, बात ख़त्म हो जाती है वहीं पे। सो, आपको किसी भी तरह की आफ्टर सेल सर्विसेज नहीं मिलती जब बात आती है मेल ऑर्डर हाउसेस की। Then it says no credit facilities. ये बोलते हैं भैया पूरी की पूरी ट्रांजैक्शन ना आपकी उसी टाइम पेमेंट करने पे चलेगी, उधारी का कोई सवाल नहीं उठता। ये ऐसे इंसान है, मान लीजिए मैं अपने घर से आपको एडवर्टीजमेंट भेज रही हूँ सर्कुलर्स के रूप में, आप अपने घर में बैठ के ऑर्डर कर रहे हैं, क्या मैं आपको जानती हूँ पर्सनली? जब मैं आपको पर्सनली जानती नहीं हूँ तो मैं आपको क्रेडिट फैसिलिटी कैसे दे सकती हूँ, मैं आपको कैसे उधारी पे सामान दे सकती हूँ? तो वही ये बोलते हैं यहाँ पे उधारी की बात ही नहीं आती है क्योंकि पर्सनल कॉन्टैक्ट ही नहीं है इंसानों के बीच में। फिर ये बोलता है delayed delivery, there is no immediate delivery of the goods to the customers as the receipt and execution of the order through mail order takes its own time. ये बोलता है आप ऑर्डर करेंगे, उसको हम प्रोसेस करेंगे, उसके बाद आगे भेज देंगे, फिर आपको डिलीवरी देंगे, तो कितना टाइम टेकिंग प्रोसेस है। क्या एग्जैक्टली आपने अभी ऑर्डर किया, मैंने आपको डिलीवर कर दिया, ऐसे चलती हैं चीज़ें? नहीं ना। जैसे हम स्विगी पे खाना ऑर्डर करते हैं, अभी किया आधे घंटे में खाना आ जाता है। जोमेटो वाले तो क्लेम कर रहे हैं कि अगर इतने टाइम में हमने आपको खाना नहीं भेजा तो it will be free of cost, just like Domino's, right? तो ये यहाँ पे बोलते हैं कि भैया आपका ऐसा नहीं है कि आपने ऑर्डर किया और दो मिनट के अंदर अंदर हमने आपको सप्लाई कर दिया, नहीं, यहाँ पे चीज़ें टाइम लेती हैं, हर एक चीज़ की में एक प्रोसेस लगती है, as a result of which आपको वो पूरे लेवल्स पार करने पड़ते हैं, तब जाके you get the benefit out of that. फिर बोलते हैं possible, uh, possibility of abuse. This type of business provides greater possibility of abuse to dishonest traders to cheat the customers by making false claims about the product. मैंने आपको फोटो में दिखाया, देखिए इसमें ये मिलेगा, वो मिलेगा, ये होगा, वो मिले होगा आप, और मैंने बैग की एडवर्टीजमेंट दी थी, कोई बहुत सा क्रिएटिव सा इनोवेशनल बैग बना के मैंने आपको फोटो चिपका के भेज दिया, आपने फट से देखा, यू बिकेम सो हैप्पी कि वाओ कितना सुंदर बैग दिख रहा है, और आपने ऑर्डर कर दिया। जब एक्चुअली मैंने वो बैग आपके यहाँ डिलीवर किया तो आपने देखा भैया उसकी तो क्वालिटी बेकार थी, उसका तो क्लोथ ही बहुत गंदा था, बहुत ही वाहियात क्वालिटी का था, कुछ भी लगा रखा था, फोटो में तो इतना बढ़िया दिखा रखा था, एक्चुअली वो ऐसा निकला ही नहीं।
हो सकता है। अपन देखते हैं ना ऑनलाइन जब अपन शॉपिंग करते हैं मैक्सिमम टाइम क्या प्रॉब्लम आती है, कुछ साइट से अगर आप शॉपिंग करते हो वो दिखाते इतना बड़ा है, देते इतना सा है। आई माई सेल्फ ऑर्डर्ड वंस, छः प्लेट्स ऑर्डर की थी मैंने रेड कलर की, इतनी क्यूट प्लेट्स थी और उनका साइज़ इतना दिख रहा था, और जब वो मेरे घर में आई those were nothing like plastic की वो थी, और वो भी जो नॉर्मली हमें मिलती है दस बारह रुपये में, और इतनी इतनी सी प्लेट्स थी। तो आप दिखाओगे इतना, दोगे इतना, तो कोई सेटिस्फाइड होगा आपसे। तो यहाँ पे डिसऑनेस्ट लोग भी बहुत ज़्यादा आ जाते हैं पिक्चर में। Last it says high dependence on postal services. ये बोलते हैं क्योंकि पूरी की पूरी ट्रांजैक्शन कहाँ हो रही है, पोस्ट के थ्रू हो रही है, तो आपका रिलायंस बहुत ज़्यादा है पोस्ट की तरफ। मतलब पोस्टल सर्विसेज अगर इफेक्ट होंगे आपका पूरा बिजनेस इफेक्ट हो जाएगा। चार दिन अगर मान लीजिए पोस्टल सर्विसेज बंद कर दी तो आप अपना पूरा का पूरा बिजनेस चार दिन के लिए भूल जाइए, आपको खोलने का मौका ही नहीं मिलेगा। तो काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट हो सकता है आपके बिजनेस पे। एंड इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं कंज्यूमर कोऑपरेटिव स्टोर के बारे में। ओके, हम लोग ऑलरेडी कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी के बारे में पढ़ चुके हैं। दिस इज नथिंग, जस्ट वही है, सेम कॉन्सेप्ट, सेम सारे फीचर्स, पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन सेम। देखिए क्या लिखा हुआ है इसमें। इसमें ये बोल रहे हैं a consumer cooperative store is an organisation owned, managed and controlled by consumers themselves. मतलब ऐसा मानिए कंज्यूमर्स मिलके खुद ही एक स्टोर चला रहे हैं, उसे मैनेज कर रहे हैं, ओन कर रहे हैं। तो सारे कंज्यूमर क्या होते हैं, मिलते हैं, एक पर्टिकुलर कोऑपरेटिव फॉर्म करते हैं, उसके बाद गुड्स खरीदते हैं और आपस में ही डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं। The objective of such store is to reduce the number of middlemen who increase the cost of produce. Actually ये थोड़े गरीब तरह के कंज्यूमर्स होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा पैसे स्पेंड करना अच्छा नहीं लगता। What they do, अगर मैं अकेले कोई गुड परचेज करके आऊँगी तो मैं दस खरीदूंगी, बीस खरीदूंगी, ज़्यादा तो नहीं खरीदूंगी। लेकिन ये क्योंकि सबके लिए खरीद के आ रहे होते तो बल्क परचेज करते हैं, और bulk purchases manufacturer generally allow करता है। मैन्युफैक्चरर क्या बोलता है कि मैं दो तीन नहीं बेचूंगा लेकिन मैं हज़ार दो हज़ार बेच सकता हूँ, यही बोलता है ना मैन्युफैक्चरर। तो ये क्या करते हैं, डायरेक्टली मैन्युफैक्चरर के पास जाते हैं और बोलते हैं हमारे पास बल्क ऑर्डर है। मैन्युफैक्चरर बोलता है बिल्कुल लेके जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे ना सिर्फ आप मैन्युफैक्चरर से कम दामों पे सामान ला रहे हो, बल्कि जो बीच में मिडलमैन जो खाना मतलब खाते थे ना पैसे, उनके पैसे भी सेव कर रहे हो। तो मिडलमैन को हटा के आपने कॉस्ट कहीं ना कहीं कम कर ली है। तो ऐसे बल्क परचेजेस में इनको क्या मिल जाता है, सस्ती आइटम्स मिल जाती हैं।
The cooperative stores generally buy in large quantity, अभी जो बोला वही पॉइंट है, directly from the manufacturer और the wholesaler and sell them to the consumers at reasonable rate. अब बल्क परचेज होगा तो कॉस्ट क्या होगी, कम होगी। तो ऐसे में जो प्रोडक्ट दस रुपए का पड़ने वाला था हर एक इंसान को, अब वो कितने का पड़ेगा, आठ रुपए का। तो एज अ रिजल्ट ऑफ विच आपने पैसे सेव किए कि नहीं किए, किए। और आप बल्क परचेज करके लाओगे कोऑपरेटिव बन के और यहाँ पे आके कंज्यूमर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे। The members get products of good quality at cheaper rates. अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट सस्ते दामों पे मिल जाए और क्या चाहिए किसी को, तो यहाँ पे इनको आराम से मिल जाता है। To start a consumer cooperative society at least दस people have to come together. ये बोलते हैं भैया सेम सिंपल सी बात है, अगर आपको कंज्यूमर कोऑपरेटिव स्टोर खोलना है तो मिनिमम दस लोग होने चाहिए, तभी आप कोऑपरेटिव खोल सकते हो। इट शुडंट बी लाइक दो लोग आए, तीन लोग आए, वो आके बोल रहे हैं यार चलो सोसाइटी मतलब कोऑपरेटिव वो खोलते हैं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। मिनिमम दस लोगों की तो रिक्वायरमेंट है ही है। Form a voluntary association and get it registered under the Cooperative Societies Act. और इनको अपने आप को कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट में रजिस्टर भी कराना पड़ता है, जो कि मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में ही बोल दिया था कि this is nothing just like cooperative society, consumer cooperative society. तो इनको मिनिमम दस लोगों के साथ आना पड़ेगा, इस पर्टिकुलर एक्ट में अपने आप को रजिस्टर कराना पड़ेगा, तभी वो कोऑपरेटिव स्टोर खोल पाएंगे। The capital of the cooperative society is raised by the issue of shares to the members. ये बोलते हैं पैसे कहीं और से नहीं लाते, जो मेंबर्स होते हैं ना, जो कंज्यूमर्स होते हैं, जो मिलके ये परफॉर्म कर रहे हैं, वो इंडिविजुअल बेसिस पे अपने अपने घरों से पैसे लेके आते हैं और यही इनका कैपिटल रहता है। सो कैपिटल कहाँ से रेज होता है? मेंबर्स से ही रेज होता है। Then it says the management of the store is democratic and entrusted to be an elected managing committee where one man one vote is the rule. ये बोलते हैं ये जो पूरा स्टोर है ना, जो मैनेजमेंट है ना इसकी, डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स पे चलते हैं। डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स मतलब एक इंसान एक वोट, हर एक को बोलने का मौका दिया जाएगा और इक्वल अमाउंट में बोलने का मौका दिया जाएगा। तो हर एक इंसान के पास एक एक वोट होता है जिसका इस्तेमाल करके what they do, they basically, uh, मतलब फॉर्म दैट पर्टिकुलर थिंग और मैनेजमेंट चलाते हैं उसकी पूरी। So this was what consumer cooperative society. I hope ये आपको समझ में आया होगा। समझ तो आपको ये पहले ही आ जाना चाहिए क्योंकि हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है सेकंड थर्ड चैप्टर में। इट्स वेरी सिंपल। अगर आपको और ज़्यादा डिटेल में इसके बारे में जानना है तो आप वो सोसाइटी वाला कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी वाला, अ, वीडियो देख सकते हैं हमारा। इनकेस कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप हमसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप magnet brains डॉट कॉम पे जाके नोट्स भी ले सकते हैं। दैट्स आवर ऑफिशियल वेबसाइट जिसका link you will get in the description box.
इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी हमारे एक और इनिशिएटिव के बारे में जो कि है magnet brains plus. And इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं advantages of consumer cooperative store के बारे में। See in my previous video हम लोगों ने देखा कंज्यूमर कोऑपरेटिव स्टोर होते कौन से हैं। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे उनके एडवांटेजेस, मतलब उनके फ़ायदों के बारे में। First point says ease in formation. It is easy to form a consumer cooperative society. कुछ नहीं होता यहाँ पे, सिर्फ 10 लोगों को सामने आना है, हाथ मिलाने हैं। कोऑपरेटिव सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट में अपनी कोऑपरेटिव सोसाइटी का क्या करना है, रजिस्ट्रेशन कराना है एंड यहाँ से आपकी क्या होती है, कोऑपरेटिव स्टोर फॉर्म हो जाती है। सो, आपकी कोई मेहनत नहीं है, जस्ट 10 लोगों को एक्यूमुलेट होना है, हाथ मिलाने हैं, दे हैव टू डिसाइड कि हाँ हमें ये फॉर्म करना है और जाके बस उस एक्ट, उस पर्टिकुलर एक्ट में अपनी सोसाइटी का, अपनी कोऑपरेटिव, अ, बॉडी का क्या करा के आना है, रजिस्ट्रेशन करा के आना है। <clears throat> Second it says limited liability. Okay, limited liability हम बहुत बार पढ़ चुके हैं। अगर आपको नहीं पता एग्जैक्टली तो मेरी इंडिविजुअल वीडियोस भी हैं लिमिटेड लाइबिलिटी के बारे में और मैंने बहुत सारे वीडियोस में इस कॉन्सेप्ट को रिवाइज भी करवाया है। मैं यहाँ जस्ट ओवरव्यू दे देती हूँ। लिमिटेड लाइबिलिटी बोलती है कि मान लीजिए कभी भी ऐसा होता है कि आपका बिजनेस डूब जाता है और आपके पास अपने बाहर लाइबिलिटीज़ वालों को पैसे देने के लिए पैसे नहीं बचते हैं, ठीक है। ऐसे सिनेरियो में कोई भी आपको एज एन इंडिविजुअल पोक नहीं कर सकता कि भैया मेरे को मेरे पैसे दो। फिर से आपकी क्या थी, एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन थी, अब ऑर्गेनाइजेशन के असेट्स आप बेच चुके हो और आपने लाइबिलिटीज़ जितनी पे ऑफ हो रही थी उस असेट्स के पैसों से वो कर दी हैं। फिर से असेट्स थे 10,000 के और आपकी लाइबिलिटीज़ थी 20,000 की, 10,000 ऑलरेडी आप पे कर चुके हो असेट्स बेच के, लेकिन अभी भी तो आपकी 10,000 की लाइबिलिटीज़ बचती है ना। लेकिन क्या उसके लिए आप पर्सनली लायबल होगे? नहीं, आपका ऑर्गेनाइजेशन ज़रूर लायबल होगा, आपके ऑर्गेनाइजेशन को ज़रूर पेमेंट करनी पड़ेगी 10,000 की और, लेकिन आप एज एन इंडिविजुअल अलग से लायबल नहीं होगे क्योंकि आपकी और आपके ऑर्गेनाइजेशन के बीच में एक थिन लाइन है सेपरेट लीगल एंटिटी की, वो अलग है, आप अलग हो, तो उसकी लाइबिलिटीज़ के लिए आप पर्सनली लायबल कभी नहीं हो सकते हो। तो ऐसे ही कोऑपरेटिव सोसाइटी में भी सेम चीज़ चलती है कि कभी भी आपके असेट्स कम पड़ जाते हैं लाइबिलिटीज़ को पे ऑफ करने के लिए, तो आपको एज एन इंडिविजुअल पकड़ा नहीं जा सकता कि लाइबिलिटीज़ पे ऑफ कीजिए। Then it says democratic management. ये बोलते हैं यहाँ पे हम हर एक इंसान को बोलने का मौका देते हैं, मतलब हर एक इंसान के पास एक क्रूशल वोट है, ठीक है। तो हर किसी को बो-, बोल-, बोलने का मौका दिया जाएगा, हर किसी को वोटिंग का अधिकार दिया जाएगा, जिसकी वजह से लोगों को लगेगा कि हाँ उनकी कुछ वैल्यू है उस पर्टिकुलर सोसाइटी में। So cooperative society democratic principles पे चलती है। डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स मतलब सब लोगों को बोलने का मौका देना, लोगों को बोलने का मौका देना, पीपल द्वारा रन की जाने वाली चीज़। तो यहाँ पे भी सेम चीज़ होती है। इसके अलावा there are certain other examples also.
First is low prices. ये बोलते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ जब खरीदने जाती हैं गुड्स तो बल्क में परचेज करके आती हैं, क्योंकि उनको सब कंज्यूमर्स के लिए लेना होता है, राइट। तो जब वो सब कंज्यूमर्स के लिए लेके आती हैं बल्क में तो कॉस्ट भी तो उससे कम आएगी, बिल्कुल आती है। तो कॉस्ट कम आने की वजह से इनका यहाँ पे क्या हो जाता है, फ़ायदा हो जाता है। कैश सेल्स, ये नॉर्मली कैश सेल पे ही वो करती हैं, मतलब एज एन लाइक जब भी इनको सेल करना होता है they don't like credit transactions नहीं करते, ये सिर्फ कैश में डील करते हैं। तो इसकी वजह से इनकी वर्किंग कैपिटल हमेशा फुलफिल्ड रहती है, इनको दोबारा अलग से पैसों की uh, ज़रूरत नहीं पड़ती वर्किंग कैपिटल के लिए। Then convenient location. The consumer cooperative societies are generally opened at convenient public places where the members and other persons can buy these. ये बोलते हैं ऐसा नहीं है कि इनको एक रेजिडेंशियल एरिया में एक बिल्कुल कोपचे में दुकान बना देंगे, नहीं, ये ऐसे एरियाज में सेटल्ड होती हैं जो बहुत ही कन्वीनियंट रहता है सब मेंबर्स के लिए। ऑब्वियसली जब हम बोल रहे हैं डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स चलेंगे, सबकी बात सुनी जाएगी, तो सब कहाँ पे रखवाना चाहेंगे, उसे एक ऐसे कन्वीनियंट प्लेस पे रखवाना चाहेंगे जहाँ से सब लोग इजीली उसे एक्सेस कर पाए। तो बिल्कुल कुछ ऐसा ही होता है यहाँ पे। सो ये वो पर्टिकुलर सोसाइटी या पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन है या स्टोर है जो आपको अलाउ करती है कि आप अपनी बात भी रखिए, आपकी वजह से ही पूरी सारी चीज़ें चलेंगी, प्लस आपको कम दामों में हम गुड्स भी देंगे, एट द सेम टाइम हम आपको कन्वीनियंट भी देंगे, प्रोवाइड करेंगे कैसे उसे एक अच्छी लोकेशन पे प्लेस करके। एंड इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं limitations of consumer cooperative store के बारे में। See in my previous video हम लोगों ने देखा इसके एडवांटेजेस, इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं उसके लिमिटेशंस के बारे में। आइए देखते हैं क्या क्या है यहाँ पे। लैक ऑफ इनिशिएटिव। सी इनको लगता है जब हर एक इंसान, मैंने आपको बताया कि यहाँ पे जितना भी मैनेजमेंट होता है वो लोगों द्वारा संभाला जाता है, राइट। तो जब लोगों द्वारा संभाला जाएगा तो मतलब उनमें से एक कोई पर्सन असाइंड नहीं है, और जब आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं डाली जाए ना तब तक आप उतने ज़्यादा अटेंटिव नहीं होते हैं उस चीज़ को लेके। तो यहाँ पे भी सेम प्रॉब्लम जाती है कि क्योंकि सबका काम है तो सबका काम मतलब वो कभी अच्छे से हो ही नहीं सकता अनलेस एंड अनटिल आप एक इंसान को उसके लिए रिस्पॉन्सिबल बनाएं। तो एवरीबॉडी थिंक्स ये कर लेगा, वो कर लेगा, ये कर लेगा, वो कर लेगा, और खुद ही नहीं करते हैं कोई भी काम। तो as a result of it यहाँ पे इनिशिएटिव थोड़ा लेने में लोगों को दिक्कत होती है। Second, it says shortage of fund. The primary source of funds for the cooperative society is money from the members. हमने पढ़ा था ये अपने पैसे कहाँ से रेज करते हैं, मेंबर्स से रेज करते हैं। सो ये सारे के सारे पैसे मेंबर्स से लेते हैं। लेकिन हमने ये भी तो पढ़ा था कि मेंबर्स यहाँ पे ज़्यादा रिच नहीं होते, पुअर होते हैं। तो पुअर कितने पैसे निकाल पाएंगे इंडिविजुअल लेवल पे? अगर मान लो मैं सौ लोगों को भी रख लेती हूँ, इंडिविजुअली हर एक इंसान कितने ला पाएगा, दस हज़ार, बीस हज़ार रुपये, और सौ लोगों के वो कंबाइन करोगे तो कितना फिगर बनेगा, कोई ऐसा बड़ा फिगर नहीं बनेगा। सो यहाँ पे कहीं ना कहीं फंड्स की भी रिक्वायरमेंट होती है जो कि शॉर्ट पड़ता है एट टाइम्स।
फिर it says lack of patronage. The members of the cooperative stores generally do not patronize them regularly, as a result of which the stores are not able to operate successfully. ये बोलते हैं कि कोई भी ना यहाँ पे रेगुलर नहीं रहता सच। रिक्वायरमेंट अराइज हुई आई कम, रिक्वायरमेंट अराइज नहीं हुई आई स्टे बैक होम। तो यहाँ पे ना वो, वो एक चीज़ होती है ना कि सब लोग मिल रहे हैं, रेगुलरली डिसाइड कर रहे हैं, अच्छे से ऑपरेशन चल रहे हैं, ढंग से चल रहा है काम, वैसे सब चीज़ें नहीं होती हैं कहीं ना कहीं। Last it says lack of business training. The people entrusted with the management of the cooperative stores lack expertise as they are not trained in running the stores efficiently. ये बोलते हैं भैया देखो पूरा मैनेजमेंट किसके हाथ में है? लोगों के हाथ में है। लोग कौन से? जो मेंबर हैं उस कोऑपरेटिव सोसाइटी के। तो ऐसे लोग आप कैसे बोल सकते हो एक्सपर्टाइज रखते होंगे किसी भी चीज़ की या एक्सपर्ट होते होंगे किसी भी चीज़ में? ज़रूरी नहीं है ना कि वो एक्सपर्ट हों किसी भी चीज़ में। सो, ऐसे सिनेरियो में कहीं ना कहीं इन लोगों को लैक ऑफ एक्सपर्टाइज देखने को मिलता है, क्योंकि वो बोलते हैं ना अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है। तो यहाँ पे सबको ना अधूरा अधूरा ज्ञान होता है और वो उस अधूरे अधूरे ज्ञान से मिलके वो पर्टिकुलर चीज़ चलाने की कोशिश कर रहे होते हैं, विच इज़ नॉट राइट। और ऑन द अदर नोट हम मैनेजमेंट के लिए भी अलग से इंसान रख लें, हम एक्सपर्टाइज के लिए भी अलग से इंसान रख लें, बट उन दोनों को सैलरी देने के लिए पैसा कहाँ से आएगा? यहाँ पे हमें नॉर्मल हमारे कैपिटल में ही शॉर्टेज नज़र आ रही है, यहाँ पे हमें पैसे मिल ही नहीं रहे हैं क्योंकि हमारे यहाँ पे पैसों की कमी है, मेंबर्स जितना ला पा रहे हैं उतने से ही चल रहा है और उसमें आप एडिशनल खर्चा और बता रहे हो तो कोई भी उस चीज़ को पसंद नहीं करेगा। सो यहाँ पे कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों की प्रॉब्लम्स आती हैं। ओके, सो हमने यहाँ पे लिमिटेशंस में चार पॉइंट्स पढ़े। ये चार पॉइंट्स क्या-क्या बोलते हैं? लैक ऑफ इनिशिएटिव, कि कोई भी अपनी तरफ से इनिशिएटिव लेके सामने नहीं आता है क्योंकि हर कोई दूसरे के ऊपर टाल देता है। ये होता है ना, एक ग्रुप प्रोजेक्ट है हमारा, स्कूल में हमें मिला है। अब ग्रुप प्रोजेक्ट में क्या होता है, या तो हम उसको मिलके सारे बहुत अच्छे से करते हैं, या यूँ होता है मैं सोच रही हूँ यार ये ज़्यादा अच्छा कर लेगा तो इसी को करने देते हैं, मैं नहीं करती। वो सोचेगा यार मैं क्यों करूँ हर बार, इसको करने देते हैं। वो सोचेगा यार मैंने पिछली बार भी किया था, इस बार इसको करने दो। तो वो हर एक के ऊपर ना मतलब ये क्या करते हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी शिफ्ट करते रहते हैं। तो सेम चीज़ यहाँ पे होती है, ग्रुप एक्टिविटी में ज़रूरी नहीं है हर कोई पार्टिसिपेट करके उस चीज़ को अच्छा चलाए। कुछ लोग होते हैं जो ऐसी समझदारी दिखाते हैं, बट नॉट नेसेसरी हर कोई दिखाए, राइट। तो यहाँ पे वो प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा आती है। उसके अलावा फंड्स की रिक्वायरमेंट मैंने ऑलरेडी बोल दी कि फंड्स की रिक्वायरमेंट तो ज़्यादा होती है, लेकिन देने वाले लोग बहुत कम होते हैं या फिर बहुत कम अमाउंट देते हैं। As a result of which हमेशा शॉर्टेज रहती ही है फंड्स में।
प्लस ट्रेनिंग भी नहीं होती और उनकी तरफ से इतना कोई मोटिवेशनल वो भी नहीं आता है कि हाँ दिखे कि हाँ वो बूस्टेड हैं उस पर्टिकुलर चीज़ को करने के लिए। सो, ये थे कुछ लिमिटेशंस। इसमें आप जो सोसाइटीज़ एक्ट वाले लिमिटेशंस थे ना वो भी ऐड कर सकते हैं, वो भी यहाँ पे वैलिड ही रहेंगे। प्लस एडवांटेजेस में भी आप सेम चीज़ कर सकते हैं। फीचर्स अगर कभी लिखने के लिए आ सकते हैं तो सेम फीचर्स जो हम वहाँ पे उस चैप्टर में पढ़ चुके हैं वो भी लिख सकते हैं। एंड इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं सुपर मार्केट्स के बारे में। ओके, सो अभी तक हमने बहुत सारे लार्ज स्केल रिटेलर्स के बारे में पढ़ा है जो कि फिक्स्ड एस्टेब्लिशमेंट रखते हैं। ये उनमें लास्ट है, that is supermarkets. A supermarket is a large retailing business unit selling wide variety of consumer goods on the basis of low price appeal, wide variety and assortment and this and that. Okay, so what it says, जैसे हमने पढ़ा था डिपार्टमेंटल स्टोर्स के बारे में, ये भी ऑलमोस्ट सिमिलर ही होता है। कहाँ डिफरेंट होता है वो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन ऑलमोस्ट ये क्या रहते हैं, सेम रहते हैं। जैसे डिपार्टमेंटल स्टोर्स में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स बने होते हैं और बहुत वाइड वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट्स बेच रहे होते हैं, उसी तरह से सुपरमार्केट में भी बहुत वाइड वेराइटी में गुड्स वो रहते हैं, सामने डिस्प्लेड रहते हैं, एंड you can pick अपने रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग कोई भी item. Second, it says the goods are trade, traded are generally food items and other low price branded widely used consumer products. ये बोलते हैं जो सुपरमार्केट्स में गुड्स बेचे जाते हैं वो यूजुअली कौन से गुड्स होते हैं, या तो वो कंज्यूमर गुड्स होंगे, फूड आइटम्स होंगी, ग्रॉसरी आइटम्स होंगी, लो प्राइस्ड आइटम्स होंगी, नॉन ब्रांडेड ब्रांडेड ऐसे कुछ आइटम्स हो सकते हैं। तो छोटी मोटी आइटम्स ही यहाँ पे क्या की जाती है, बेची जाती है। Supermarkets are generally situated at the main shopping centers. ये बोलते हैं जनरली जो सुपरमार्केट्स होते हैं ना वो मेन शॉपिंग सेंटर्स के बीच में होती हैं कि मान लीजिए कोई इंसान कुछ और ख़रीदने आ रहा है तो बीच में आके ये भी ख़रीद लेगा, काइंड ऑफ ऐसे कोई आइसोलेटेड वे में कहीं और नहीं सिचुएटेड होती। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल एकदम कोने में जाके आउटस्कर्ट्स में जाके बना देंगे कि जाओ यहाँ से सामान लेके आओ, नहीं, ये नॉर्मल शॉपिंग मार्केट के बीच में ही होती है। फिर they say the goods are kept on racks with clearly labelled price and quality tags in such stores. इनका कहना है कि जो गुड्स यहाँ पे रखे जाते हैं सुपरमार्केट में डिस्प्ले के लिए तो वो रैक्स में रखे जाते हैं। डिफरेंट डिफरेंट रैक्स बने होते हैं, जैसे यहाँ पे आप देखिए ये डिफरेंट डिफरेंट रैक्स बने हुए हैं, यहाँ पे गुड्स रखे जा रहे हैं और उन्हें क्लियरली लेबल किया जाता है। वहाँ से I don't know आपको दिख पाएगा कि नहीं दिख पाएगा, लेकिन यहाँ पे क्लियरली नज़र आ रहा है, ये जो यहाँ पे डिस्प्ले है यहाँ पे चिप्स लगी हुई हैं जिसमें लिखा हुआ है कि ये प्रोडक्ट किस चीज़ से बिलोंग करता है, इसमें कौन से प्रोडक्ट्स पड़े हैं। एट द सेम टाइम उसकी एमआरपी भी लिखी हुई है, MRP and how much you are saving on that, ये सारी चीज़ें मेंशन हैं। सो, यहाँ पे रैक्स में सामान रखा जाता है, क्लियरली लेबल किया जाता है, price as well as quality tags वगैरह सब। The customers move into the store to pick up the goods of their requirement, bring them to the cash counter, make payment and take the home for the delivery. ये बोलता है कस्टमर आता है शॉप में, शॉप में एज वेल सुपरमार्केट्स में, सारा सामान देखता है, रैक बाय रैक जो उसको सामान चाहिए होता है वो लेता है, अपने बास्केट में डालता है। फाइनली जब उसका सामान पूरा खरीदा जाता है तो वो कहाँ आता है? कैश काउंटर पे। ये काउंटर पे आएगा, पेमेंट करेगा, अपना सामान घर ले जाएगा और उनको पैसे दे जाएगा। तो इस तरह से पूरी चलती हैं यहाँ के transactions. However, as compared to departmental stores, these markets do not offer certain services such as free home delivery, credit facility, etc. ये बोलते हैं भैया इसको अगर हम कंपेयर करें डिपार्टमेंटल स्टोर से, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था it's almost similar to departmental stores, तो इन्होंने यहाँ पे एक वैलिड पॉइंट बता दिया है कि कैसे ये डिपार्टमेंटल स्टोर से अलग होते हैं। डिपार्टमेंटल स्टोर्स जो होते हैं वो यूजुअली एडिशनल सर्विसेज देते हैं, वो बहुत सारी एडिशनल सर्विसेज देते हैं, असिस्टेंस देते हैं, वेरएज ये लोग ऐसा नहीं करते हैं। तो ऐसे में ये दोनों क्या हो जाते हैं, एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। बट that doesn't mean यहाँ पे हमारे डिफरेंसेस ख़त्म होते हैं। आपको और क्लियर पिक्चर देने के लिए जैसे हमने डिपार्टमेंटल स्टोर और हमारे मल्टीपल स्टोर्स के बीच में डिफरेंसेस बताए थे, वैसे ही हम यहाँ पे भी एक और डिफरेंसेस बताने वाले हैं आपको सुपरमार्केट्स और डिपार्टमेंटल स्टोर्स के बीच में। मल्टीपल एंड डिपार्टमेंटल में तो वैसे भी बहुत क्लियरली विजिबल था डिफरेंस क्या होता है, लेकिन सुपरमार्केट और डिपार्टमेंटल स्टोर्स में काफ़ी दिक्कत होती है डिफरेंसेस समझने में, इसलिए स्पेसिफिकली हम आपके लिए वो वीडियो बनाएंगे। So stay tuned for that video and if you want notes of this chapter तो magnet brains डॉट कॉम पे जाके आप नोट्स ले सकते हैं। दैट्स आवर ऑफिशियल वेबसाइट जिसका link is provided in the description box. And इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सुपरमार्केट के बारे में। Okay, so in my previous video हम लोगों ने पढ़ा कि सुपरमार्केट्स होते क्या हैं, how they are different from departmental stores, जिसके और भी बहुत सारे डिफरेंसेस हम देखेंगे दो तीन वीडियोस के बाद। बट यहाँ पे हम उनके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करने जा रहे हैं, किनके? सुपरमार्केट्स के। Okay, so what it says, supermarket generally carries a complete line of food items and groceries. ये बोलता है कि आपको सुपरमार्केट्स में यूजुअली जितने फूड आइटम्स होते हैं, जितनी ग्रोसरी आइटम्स होते हैं, सब देखने को मिलती हैं। In addition to non food convenience items. ये बोलते हैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ फूड आइटम्स मिलेंगी, कुछ नॉन फूड आइटम्स भी मिलती हैं, लेकिन फूड आइटम्स की तो वाइड वैरायटी आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे।
Second, it says the buyers can purchase different products as per their requirements under one roof in such a market. एक ही छत के नीचे बायर्स को अलग-अलग प्रोडक्ट्स खरीदने की फ्रीडम मिलती है। सो, यहाँ पे आपको एक ही छत के नीचे अलग-अलग आइटम्स खाने की परमिशन मिलेगी, देखने की परमिशन मिलेगी, नॉट खाने की, घर ले जाके आप खा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आप सिर्फ खरीद सकते हैं। तो ऐसी बहुत सारी फैसिलिटीज़ आपको मिलेंगी। As supermarket operates on the principle of self-service, the distribution cost is therefore lower. So ये बोलते हैं जो हमारा सुपरमार्केट होता है ना, वो सेल्फ सर्विस पे बेस्ड होता है। आप खुद जाइए, उठाइए, लेके आइए और अपने घर ले जाइए पेमेंट करने के बाद। दे वोंट बी लाइक आप यहाँ पे खड़े होके ऑर्डर देंगे, मुझे वो उठा के दो, मुझे वो उठा के दो, मुझे ये करके दो, मुझे वो करके दो। तो what they will do, they will ask you people कि भैया जाओ खुद उठा के लाओ जो सामान तुम्हें चाहिए, रैक्स में सब डिस्प्ले, डिस्प्ले किया हुआ है, तो आपको जो रिक्वायरमेंट है उठाइए और लेके चले जाइए। फिर ये बोलता है the prices of the products are generally lower than other types of retail stores because of bulk purchasing, lower operational cost and low profit margins. ये बोलते हैं द जो प्रोडक्ट्स के प्राइजेस होते हैं वो जनरली लोअर होते हैं than other types of retail store because यहाँ पे बल्क परचेजिंग, ऑपरेशनल कॉस्ट इनकी थोड़ी कम रहती है। What they are saying is कि दूसरे रिटेलिंग सेंटर्स के अकॉर्डिंग या कंपैरिजन में सुपरमार्केट्स में आपको थोड़े से कम प्राइजेस में प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं, जो क्योंकि ये बल्क में परचेज करके लाए होते हैं, इनकी कॉस्ट कम होती है, डायरेक्टली मैन्युफैक्चरर से कॉन्टैक्ट होता है और भी बहुत सारे रीजंस हैं। सिर्फ ये यहाँ पे मतलब इस पॉइंट को अगर हम रेफर करें तो ये पॉइंट कहीं ना कहीं हमने सारे रिटेलिंग स्टोर्स में पढ़ा है, तो you can't say कि कौन सा उसमें से सबसे सस्ते वाला है। Everybody is claiming, every store is claiming कि हम आपको सस्ते प्रोडक्ट्स देंगे बिकॉज हमारी डायरेक्ट जान पहचान किससे है, मैन्युफैक्चरर से है। They say the, uh, goods are sold on cash basis only. यहाँ पे the goods are sold only on cash basis, मतलब वो सिर्फ पैसे लेंगे आपसे और आपको बेचेंगे, उधारी पे कोई सामान नहीं देंगे। आप वहाँ से सामान लेके और उनको बोलो मैं कल पैसे देने आऊँगा, वो बोलेंगे नहीं, आपके पास पैसे हैं तो ले जाइए वरना कल ही आ जाइएगा। फिर ये बोलते हैं the supermarkets are generally located at central locations to secure high turnover. ये बोलते हैं जो सुपरमार्केट्स होते हैं वो आइसोलेटेड यूनिट्स में नहीं होते। मैंने आपको पहले भी बताया था कि सुपरमार्केट्स एक सेंट्रल यूनिट में स-, अ, खड़े होते हैं, शॉपिंग सेंटर्स के बीच में होते हैं, शॉपिंग, अ, मार्केट्स के बीच में होते हैं, सो that ज़्यादा से ज़्यादा टर्नओवर आ पाए। आप मुझे बताइए, एक खाली जगह मैं क्या कर दूँ, एक सुपरमार्केट बना दूँ, ऑन द अदर साइड एक सुपरमार्केट मैंने बनाया बीच मार्केट के, ऐसे में आपको क्या लगता है कौन सा सुपरमार्केट ज़्यादा अच्छे से चलेगा?
इस तरफ सिर्फ वही लोग जाएंगे जो एक्चुअली सुपरमार्केट जाना चाहते थे, राइट? क्योंकि उसके आसपास कुछ भी ऐसा नहीं है। लेकिन इस साइड वो लोग भी जा सकते हैं जो आसपास की दुकानों से कुछ खरीदने आए थे और उन्हें मतलब एकदम से याद आ गया कि यार ये चीज़ भी तो घर पे ख़त्म हो पाई है, चीनी घर पे ख़त्म हो गई है, पत्ती घर पे ख़त्म हो गई है, तो जल्दी जाते हैं यहीं पे सुपरमार्केट भी है, वहाँ से सामान लेके आ जाते हैं। तो यहाँ पे आसपास आए हुए लोग भी कुछ कुछ चीज़ याद कर सकते हैं, या फिर दिल थिंक घर पे बैठे बैठे कि हमें कपड़े भी लेने हैं, हमें ये भी लेना है, वो भी लेना है, it's better कि हम इस साइड जाएं क्योंकि एक ही मार्केट में will get everything. But यहाँ पे स्पेसिफिकली वो लोग आएंगे जिनको एक्चुअली फूड आइटम्स लेने होंगे या ग्रॉसरी आइटम्स लेने होंगे। तो यहाँ का टर्नओवर कम होगा, कस्टमर टर्नओवर कम होगा एज़ कंपेयर टू यहाँ वाले एरिया के। सो, इस तरह से मूव करते हैं सुपरमार्केट्स। और ये थे कुछ characteristics of what supermarkets. I hope आपको क्लियर हुए होंगे। uh, एक बार मैं रिवाइज करा देती हूँ, कुछ नहीं है, बिल्कुल डिपार्टमेंटल स्टोर्स की तरह है कि एक ही रूफ के नीचे you will get variety of products. Maximum आपको फूड आइटम्स देखने को मिलेंगी। बहुत ही कन्वीनियंट होता है किसी के लिए भी कि उसकी शॉपिंग मॉल्स के बीच में एसोसिएटेड, मतलब बीच में ही सिचुएटेड होता है और ये मतलब अलग से कहीं आइसोलेटेड एरियाज में नहीं होता है। सो, ये थे कुछ पॉइंट्स, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स सुपरमार्केट्स के। I hope आपको कोई डाउट नहीं गया होगा इसमें, लेकिन अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप Magnet Brains प्लस पे, magnet brains डॉट कॉम पे जाके ये नोट्स ले सकते हैं। That's our official website जिसका link is given in the description box. इसके अलावा there is one more initiative जिसके बारे में we want to tell you people, that's Magnet Brains Plus. इसमें आपको बहुत ही अलग तरह की असिस्टेंस प्रोवाइडेड होंगी, बहुत ही अलग-अलग तरह की चीज़ें दी जाएंगी as an additional help. YouTube videos तो हैं ही, उसके अलावा एडिशनल हेल्प की तरह से। एंड इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं एडवांटेजेस ऑफ सुपरमार्केट्स के बारे में। Okay, so in my previous video हम लोगों ने कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात की सुपरमार्केट्स के। यहाँ हम शुरू करने जा रहे हैं बात एडवांटेजेस की, मतलब फ़ायदों की। What it says, one roof, low cost. अलग अलग छतों के नीचे आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, एक ही छत के नीचे you will get everything, that too कम पैसे में। So what they are trying to say, supermarkets offer a wide variety of products at low cost under one roof. बहुत सारी वैरायटी देंगे ये आपको, पर एक ही छत के नीचे, मतलब आपको इधर से उधर से उधर से उधर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। These outlets are therefore not only convenient but also economical to the buyers for making their purchases. आप मानिए मुझे चार चीज़ें चाहिए और वो चार चीज़ें अलग-अलग दुकानों पे मिलती हैं। मैं पहले स्कूटी उठाऊंगी, यहाँ जाऊंगी, यहाँ से सामान खरीदूंगी, अलग से पेमेंट करके आऊँगी, आ जाऊंगी। फिर मैं दूसरी जगह जाऊंगी स्कूटी लेके, वहाँ से सामान खरीदूंगी, लेके आऊँगी। फिर मैं तीसरी जगह और ऐसे ही मैं चौथी जगह जाऊंगी। अब आप ये बताइए, जाने में चार जगह मेरे खुद के कितने सारे एफर्ट्स लगे, मैं थक गई।
दूसरा, मेरी स्कूटी का पेट्रोल कितना लगा। और मान लीजिए उस इंसान के पास जो कि पेमेंट काउंटर पे बैठा हुआ था, उस इंसान के पास चेंज नहीं होंगे तो उसने 93 के 100 रुपीज़ पूरे रख लिए होंगे, 7 रुपये वहाँ एक्स्ट्रा चले गए, 3 रुपये दूसरी दुकान पे एक्स्ट्रा चले गए, तो मेरे कितने एक्स्ट्रा रिसोर्सेज खर्च हो रहे हैं। लेकिन अगर एक ही सुपरमार्केट में मैं जाती और ये चारों आइटम्स ले लेती और वहाँ पे पेमेंट करके आती, तो ऐसे सिनेरियो में ना सिर्फ मेरे खुद के एफर्ट्स बचते, मेरा पेट्रोल भी बचता स्कूटी का, और मेरा ये जो इधर उधर फालतू का खर्चा हो रहा था हर शॉप पे एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा, वो भी कहीं ना कहीं बच जाता। तो ये बोलते हैं सुपरमार्केट से कहीं ना कहीं इकोनॉमिकल चीज़ें आती हैं, अ, लोगों के लिए। सेंट्रल लोकेशन, ओके, सो मैंने जैसे बताया ये आइसोलेटेड या फिर अलग से किसी इलाके में नहीं होते, ये हमेशा सेंट्रल लोकेशंस में ही होती हैं। So as a result of it आपको इधर उधर घूमने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना नॉर्मल शॉपिंग करने जाओ तब भी आप सुपरमार्केट से बहुत सारा सामान खरीद के ला सकते हो। The supermarkets are generally located in the heart of the city. Generally कहाँ लोकेटेड होती हैं? सिटी के दिल में। दिल का मतलब होता है, मतलब ये एक फ्रेज है जो कि थोड़ा सा, अ, आयरोनिकली इस्तेमाल किया जाता है कि किसी भी सिटी का हार्ट मतलब उसका मिडल एरिया, उसका बीच का एरिया जहाँ पे सारी चीज़ें ईजिली एक्सेसिबल हैं। As a result, these are easily accessible to large number of people staying in the surrounding localities. ये बोलते हैं बहुत easy पड़ता है surrounding localities के लोगों के लिए कि वो आके आराम से क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। Wide selection. Supermarkets keep a wide variety of goods of different designs, colors, etc., which enables the buyers to make better selection. इनका कहना है कि बहुत सारी आइटम्स रखी जाती हैं, तो स-, मतलब किसी भी कस्टमर के लिए ना बहुत अच्छा चीज़ है क्योंकि उसको बहुत सारी आइटम्स में से अपने अकॉर्डिंग चूज़ करने को मिल जाती है स्टफ, तो इसके लिए उसको क्या मिलता है, चॉइस करने की परमिशन मिलती है। फिर ये बोलता है no bad debts. As generally the sales are made on cash basis, there are no bad debts in the supermarket. मैं बहुत बार बोल चुकी हूँ, बैड डेट्स कब होते हैं? जब इंसान उधारी में सामान देता है। आप उधार दोगे किसी को तभी तो वो बेचारा, मतलब बेचारा क्या, हम बेचारे हैं इस सिनेरियो में, तभी तो वो कहीं पैसे लेके भाग जाएगा या आपको पैसे नहीं पे करेगा तो बैड डेट्स हो जाएँगे, यही होता है ना। लेकिन यहाँ पे आप सारी ट्रांजैक्शन जब कैश में कर रहे हो तो बैड डेट्स का तो सवाल ही नहीं उठता है क्योंकि आप उधारी तो किसी को दे ही नहीं रहे हो। Benefits of being large scale. A supermarket is a large scale retailing store. It enjoys all the benefits of a large scale buying and selling, because of which, uh, its operating costs are lower. ये बोलता है क्योंकि सुपरमार्केट लार्ज स्केल पे परफॉर्म करता है तो as a result of it कहीं ना कहीं इसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट कम आती है, इकोनॉमीज ऑफ स्केल बताया था पहले भी, और ज़्यादा अच्छे से आपको इकोनॉमिक्स में समझ में आएगी कॉन्सेप्ट। सो कहीं ना कहीं लार्ज स्केल पे परफॉर्म करते करते ऑपरेटिंग कॉस्ट कम आती है, जिसकी वजह से इसको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट भी होता है और इंसान को भी बेनिफिट होगा, क्योंकि अगर इसको कम दामों पे चीज़ें मिल रही हैं, इसकी कॉस्ट कम इनकम हो रही, इनकर हो रही है, तो फिर ये लोगों को भी तो सस्ते दामों पे ही चीज़ें देगा ना। तो यहाँ पे लोगों का भी फ़ायदा और इसका खुद का भी फ़ायदा है। सो ये थे कुछ एडवांटेजेस किसके, सुपरमार्केट्स के। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे लिमिटेशंस ऑफ सुपरमार्केट्स। इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं लिमिटेशंस ऑफ सुपरमार्केट के बारे में। Okay, so in my previous video हम लोगों ने इसके एडवांटेजेस के बारे में बात की थी। यहाँ हम बात कर रहे हैं इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में या फिर लिमिटेशंस के बारे में। So what it says, no credit, मतलब ये आपको उधारी पे सामान नहीं देंगे। सी एक्चुअली क्या होता है, बहुत सारे घरों में ना प्लानिंग चलती है कि पूरे मंथ का बजट किस तरह से बनेगा, पूरे मंथ उन्हें कैसे काम चलाना है, कैसे नहीं करना है, और सैलरी आने के बाद बाइफिकेशन होती है। लेकिन समटाइम्स क्या होता है, सैलरी आने में डिले हो जाता है, तब तक आपको क्या करना पड़ता है, टेम्प्रेरी इधर उधर से उधारी पे सामान खरीदना पड़ता है। लेकिन क्योंकि सुपरमार्केट आपको कभी भी उधारी पे सामान नहीं देगा, तो ये ऑप्शन आपके लिए ख़त्म हो जाता है। ठीक है, यहाँ पे किसका नुकसान हुआ, कस्टमर का नुकसान हुआ कि उसको एक ऑप्शन छोड़ना पड़ रहा है जस्ट बिकॉज उसके पास पैसे नहीं है। लेकिन at the same time supermarkets का भी तो नुकसान हुआ, उसके भी तो कुछ कस्टमर चले गए ना, जस्ट बिकॉज वो लोग उस टाइम पे पैसे पे नहीं कर पा रहे थे। सो यहाँ पे दोनों को ही कहीं ना कहीं इस वजह से नुकसान होता है, क्योंकि ये उधारी पे सामान देने में बिलीव नहीं करते, they only believe in cash payments. Second ये बोलता है नो पर्सनल अटेंशन। ओके, आपको कैसा लगे आप कहीं जाएं, सामने आपको पूछने वाला कोई नहीं हो, आप खुद सामान उठा रहे हैं इधर से उधर, आप खुद ही सारी चीज़ें कर रहे हैं, unless and until you will call for somebody nobody is gonna come. So ऐसे सिनेरियो में आपको अटेंशन नहीं मिलती है, और वो लोग जो हमेशा सामने वाले की अटेंशन के बेसिस पे ही कुछ खरीदते थे कि वो बताता था कि ये कैसा है, ये ऐसा है, ये प्रोडक्ट ऐसा है, वैसा है, आप ये लीजिए वो लीजिए, अब उन लोगों को आदत नहीं होती ऐसे खुद कुछ देखने की, और ऐसे में वो रैंडम पिक्स कर लेते हैं, मतलब कुछ भी उठा के ले आते हैं। जैसे आपने देखा होगा ऐसे सुपरमार्केट्स में अगर आप जाते हैं कि कुछ लोग आते हैं वो बिना सोचे समझे, मतलब कुछ लोग तो बहुत एनालाइज करके सामान उठाते हैं, लेकिन कुछ लोग बिना सोचे समझे ये भी उठा लिया, वो भी उठा लिया, ये भी उठा लिया, उठा लिया, बिना फीचर्स देखे, बिना इंग्रेडिएंट्स देखे कुछ भी उठा लेते हैं। तो ऐसे सिनेरियो में वो लोग बाद में जाके क्रिप करते हैं घर में कि यार हमने गलत सामान पिक कर लिया, ये हो गया, वो हो गया, क्योंकि उनको आदत होती है किसकी, अटेंशन की, पर्सनल अटेंशन की। कस्टमर, अ, की शॉपकीपर खुद अटेंशन दे के बता रहा है उनको कि ये सामान है, वैसा सामान है। तो यहाँ पे वो चीज़ आपको नहीं मिलेगी। Third they say mishandling of goods. आपने ऐसा देखा होगा स्टोर्स में बहुत बार ऐसे छोटे-छोटे बच्चे आते हैं, आके इधर-उधर सामान इधर-उधर करने लग जाते हैं, फेंकते हैं, गिराते हैं, तोड़ते हैं, कुछ भी करते हैं।
आप इतने तक उनके पास जाओ, उन्हें रोको, तब तक वो आपका नुकसान कर चुके होते हैं। And at the same time बहुत सारे यंगस्टर्स भी ऐसे होते हैं, तेज़ी में चल रहे हैं, इधर उधर से सामान गिरा रहे हैं, कहीं पे कुछ मार रहे हैं, कहीं कुछ कर रहे हैं, तो ऐसे में बहुत ज़्यादा मिसहैंडलिंग होती है गुड्स के साथ, क्योंकि कस्टमर जो है आपका वो क्या है, थोड़ा सा केयरलेस है, जो कि नॉर्मल शॉप्स में पॉसिबल नहीं है। शॉप में क्या होता है कि सामने काउंटर होता है, पीछे वो इंसान शॉपकीपर बैठा होता है और उसके पीछे उसकी पूरी दुकान होती है, और आप काउंटर के इस तरफ होते हो तो आप इंटरफेयर नहीं करते सामान के साथ। लेकिन क्योंकि यहाँ पे रैक्स में रखा जाता है सामान, as a result of which आप जाओगे तो हर चीज़ आपके अराउंड ही है, तो आप गिराओगे कुछ भी करोगे तो नुकसान तो बेचारे स्टोर वालों का होने वाला है। Then they say high overhead expenses. What they tell you people, बहुत बार ऐसा होता है कि हम सोचते हैं कि बल्क में ख़रीदते हैं तो हमारे को मतलब कॉस्ट इनको कम पड़ी होगी तो हमें सस्ते दामों पे गुड्स मिल जाएंगे, लेकिन ये मिथ हो जाता है क्योंकि इनकी ओवरहेड कॉस्ट इतनी ज़्यादा हो जाती है, इनकी ओवरहेड एक्सपेंडिचर्स इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि ये कस्टमर को कम दामों पे सामान दे ही नहीं पाते। और जब ये कस्टमर को कम दामों पे सामान दे ही नहीं पाएंगे, नॉर्मल रेगुलर रेट्स पे देंगे या उससे भी ज़्यादा रेट्स पे देंगे, तो क्या ही फ़ायदा कस्टमर को यहाँ पे ख़रीदने का। They can purchase from somewhere else, shopkeeper से, अपने बगल वाले ग्रॉसरी आइटम्स बेचने वाले अंकल वगैरह से। फिर ये बोलते हैं ह्यूज कैपिटल रिक्वायरमेंट। ओके, क्योंकि इनको देनी होती है वाइड वैरायटी लोगों को, इनको बड़ा बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बना के देना पड़ता है, इनको पूरे रैक्स बनवाने पड़ते हैं, इनको पूरा सिस्टम जमाना पड़ता है, इनको बहुत सारे लोग अपॉइंट करने पड़ते हैं for systematic organisation of particular place. तो ऐसे सिनेरियो में इनको काफ़ी ज़्यादा कैश की ज़रूरत होती है, काफ़ी ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत होती है, जो कि अरेंज करना अपने आप में बहुत बड़ी बात हो जाती है। सो इन शॉर्ट ये सुपरमार्केट्स बहुत सारी लिमिटेशंस के साथ आते हैं, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे ऐसी हैं जो काफ़ी प्रॉब्लमेटिक बन जाती हैं इन लोगों के लिए। एंड इस Video में हम देखने जा रहे हैं डिफरेंसेस के बारे में डिपार्टमेंटल स्टोर्स और सुपरमार्केट्स के। ओके, सो uh, जब फर्स्ट Video बनाया था मैंने सुपरमार्केट पे, तब I told you people that departmental stores भी ऑलमोस्ट सिमिलर होते हैं, बहुत माइन्यूट डिफरेंसेस होते हैं दोनों के बीच में। तो यहाँ इस Video में प्लस हमारी नेक्स्ट Video में we are going to see कि दोनों के बीच में एग्जैक्टली ऐसे क्या डिफरेंसेस होते हैं जो दोनों को अलग बनाते हैं। <clears throat> आइए जानते हैं। First will be talking about departmental store और फिर हम जाएंगे सुपरमार्केट पे। जो हमने बेसिस सेलेक्ट किया that is first is establishment, second is capital, goods and services offered, sales techniques. So इस Video में हम ये चार पॉइंट्स को रेफर करेंगे और बताएंगे डिफरेंसेस के बारे में, और in next video will be referring for more point of differences.
ओके, फर्स्ट क्या बोलता है डिपार्टमेंटल स्टोर के एस्टेब्लिशमेंट के बारे में। It is more difficult to establish a departmental store than a supermarket. इनका कहना है कि डिपार्टमेंटल स्टोर बनाना थोड़ा ज़्यादा कठिन होता है एज कंपेयर टू सुपरमार्केट्स। मतलब सुपरमार्केट्स में उतना ज़्यादा एफर्ट नहीं लगता जितना डिपार्टमेंटल स्टोर में लगता है। ओके, ऐसा नहीं है कि सुपरमार्केट में एफर्ट्स लगते ही नहीं हैं, वी आर कंपेयरिंग कि सुपरमार्केट में एफर्ट्स लगते हैं लेकिन डिपार्टमेंटल स्टोर से कम एफर्ट्स, ठीक है। और यहाँ लिखा हुआ है it is comparatively easier to establish a supermarket. एक सुपरमार्केट बनाना थोड़ा सा कंपेरेटिवली ईजी होता है as compare to what departmental store. Second, it says capital. Departmental store requires more capital to be invested. Departmental store को ज़्यादा पैसों की आवश्यकता होती है अपना स्टोर एस्टेब्लिश करने में। पहले हमने बोला बनाना भी डिफिकल्ट होता है, अब हम बोल रहे हैं कि भैया पैसे भी ज़्यादा लगेंगे, कैपिटल भी ज़्यादा लगेगा डिपार्टमेंटल स्टोर्स में। ऑन द अदर साइड जब हम सुपरमार्केट्स के बारे में बात करते हैं तो supermarket requires comparatively less amount of capital. मतलब सुपरमार्केट कम पैसों में काम कर लेता है, कम पैसों में इनका चल जाता है। लेकिन कम पैसे मतलब ये नहीं कि बहुत सस्ते अमाउंट में बन जाता है, डिपार्टमेंटल स्टोर के कंपैरिजन में कम पैसे लगते हैं। सो, जैसे यहाँ पे डिपार्टमेंटल स्टोर में बनाना डिफ़िकल्ट होता है और उसमें पैसे भी ज़्यादा लगते हैं, तो उसके कंपैरिजन में सुपरमार्केट में बनाना थोड़ा सा इजी होता है और पैसे भी थोड़े से कम लगते हैं। फिर ये बोलता है goods and services offered. Almost all the goods and services of the regular needs of the consumers from pin to motor car are offered in the departmental store. जब मैं आपको डिपार्टमेंटल स्टोर के बारे में बता रही थी तब मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे छोटी सुई से लेके बड़ा से बड़ा वॉशिंग मशीन ये वो सब बिकता है। सो, यहाँ पे आपको छोटी-छोटी आइटम से लेके बड़ी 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 और बड़ी आइटम्स भी देखने को मिलती हैं और बेची भी जाती हैं। सो डिपार्टमेंटल स्टोर्स में आपको हर एक तरह की आइटम देखने को मिलेगी, पिन से लेके मोटर कार तक कुछ भी बिक सकता है एक डिपार्टमेंट स्टोर में। लेकिन ऑन द अदर साइड जब हम बात करते हैं सुपरमार्केट्स की तो the goods of the grocery and daily use are provided in a supermarket. यहाँ पे ज़्यादा फोकस या तो फूड आइटम पे किया जाता है, फूड आइटम्स बिकती हैं, या फिर ग्रॉसरी आइटम्स बिकती हैं। तो इन दोनों के कंज्यूम मतलब, अ, जो हमारे normal day to day life की कंज्यूमर की डे टू डे लाइफ की जो आइटम्स होती है ना, वो ज़्यादा बिकती हैं यहाँ पे। सो सुपरमार्केट्स यूजुअली थोड़े छोटे छोटे, अ, चीज़ों में डील करता है, छोटे छोटे प्राइजेस वाले, छोटे छोटे आइटम्स, ज़्यादा बल्कि ना हो, उन सब चीज़ों में डील करता है। On the other side departmental stores बड़े बड़ी आइटम्स में भी डील कर सकता है, जैसे इन्होंने मेंशन किया है मोटर कार। मोटर कार मतलब बड़ी कार, नॉट लाइक वो बच्चों के खिलौने वाली कार।
फिर ये बोलते हैं sales techniques. In the departmental store goods are sold by a salesman. इनका कहना है कि डिपार्टमेंटल स्टोर्स में गुड्स जो होते हैं वो सेल्समैन द्वारा बेचे जाते हैं, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि सेल्समैन हर काउंटर पे खड़े होते हैं, but there are plenty number of salesman जो आपकी हेल्प के लिए खड़े होते हैं। अलग-अलग रैक्स में, अलग-अलग जनरल मैनेजर्स के साथ, असिस्टेंट मैनेजर्स के साथ, डिपार्टमेंटल मैनेजर्स के साथ बहुत सारे ऐसे अलग से लोग खड़े होते हैं जो आपकी असिस्टेंस के लिए तैयार होते हैं। बट not like वो सबको पकड़ के ख-, सब कुछ एक्सप्लेन करने लग जाते हैं। उनको जहाँ रिक्वायरमेंट लगती है वो वहाँ आते हैं। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होता। Customer select the goods without any aid from the salesman. Salesman कोई हेल्प नहीं करता है, गिनती के एक दो या फिर नहीं भी होते हैं समटाइम सुपरमार्केट्स में। तो यहाँ पे आप ज़्यादा से ज़्यादा उस पर रिलाई नहीं कर सकते, वेयरएज यहाँ पे सेल्समैन फिर भी आपकी मदद के लिए कहीं ना कहीं होता है। सो, क्या क्या देखा हमने? डिफ़िकल्ट होता है बनाना, डिफ़िकल्ट नहीं होता है बनाना, कैपिटल ज़्यादा चाहिए होती है, कैपिटल इतनी नहीं चाहिए होती है, पिन से लेके मोटर कार तक सब कुछ मिलता है, डेली यूज़ की आइटम्स मिलती हैं छोटे मोटे लेवल की। यहाँ पे सेल्समैन होता है मदद करने के लिए, यहाँ पे सेल्समैन नहीं होता है मदद करने के लिए। तो ये देखिए छोटे छोटे डिफरेंसेस में हमने कितने सारे डिफरेंसेस निकाल दिए हैं ये कैसे डिपार्टमेंटल स्टोर और सुपरमार्केट से एक दूसरे से डिफरेंट होती हैं। एंड इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं डिपार्टमेंटल स्टोर एंड सुपरमार्केट्स के बारे में। ओके, सो हम लोग ऑलरेडी इसके कुछ डिफरेंसेस पढ़ चुके हैं, यहाँ हम फर्दर डिफरेंसेस के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। यहाँ जो हमने डिफरेंस के पॉइंट्स लिए हैं वो है prices of goods, objects, customers, cost of operation. तो first we'll talk about prices of goods. It says prices of goods are generally higher than the market prices in departmental store. इनका कहना है कि जो यहाँ पे जो प्राइजेस होते हैं गुड्स के वो जनरली हायर होते हैं, मतलब जनरली ज़्यादा होते हैं नॉर्मल प्राइजेस के कंपैरिजन में। लेकिन ऑन द अदर साइड जब हम सुपरमार्केट्स की बात करते हैं तो it says prices of the goods in a supermarket are generally lower than the market prices. तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी बचत हो जाती है मार्केट के कंपैरिजन में और आपको प्राइजेस थोड़े से सस्ते दामों पे भी मिल जाते हैं। सो it says what कि यहाँ पे आपको प्राइजेस ज़्यादा पे करने को मिलेंगे, वेयर एज यहाँ पे प्राइजेस आपको थोड़े से कम दामों पे मिलेंगे in comparison to market prices. Second, it says object. The main object of a departmental store is to provide almost all the goods and services under one roof. यहाँ पे इनका मेन ऑब्जेक्ट होता है कि आपको गुड्स प्रोवाइड करें एक रूफ के अंडर ही हर एक तरह का।
सो, यहाँ पे ये बोलते हैं कि आपको हर एक तरह के गुड्स एंड सर्विसेज मिल जाते हैं under one roof. Whereas यहाँ पे द मेन ऑब्जेक्ट जो रहता है इनका वो ये रहता है कि डेली यूज़ की जो भी आइटम्स होती हैं वो आपको रीजनेबल रेट में मिल जाए। सो व्हाट दे से, यहाँ पे दे आस्क यू कि भैया हमारा ऑब्जेक्ट ये है कि आपको हर एक आइटम प्रोवाइड की जाए एक ही रूफ के नीचे, आपको किसी भी आइटम के लिए कहीं और बाहर ना जाना पड़े। वेरएज ये बोलते हैं हमारा ऑब्जेक्ट ये है कि डेली यूज़ वाली जो आइटम्स होती हैं वो कम दामों पे रीजनेबल रेट्स में आपको मिल जाए। उसके बाद it says customers. Customers of a departmental store generally belong to higher and middle income class. ये बोलते हैं यहाँ पे जो लोग आते हैं, जो कस्टमर्स आते हैं, वो यूजुअली या तो बहुत हाई क्लास से आते हैं या मिडिल हायर ग्रुप से आते हैं। सी मिडिल क्लास भी जो होते हैं उसमें भी दो पार्ट्स होते हैं, मिडिल हायर, मिडिल लोअर, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोलते हैं it's for kind of rich people, ठीक है। या तो बहुत रिच ही पीपल आएँगे यहाँ पे, या फिर मिडिल क्लास में भी जो रिच पीपल होते हैं वो आएँगे। Whereas supermarket is for all the classes, यहाँ पे हर एक क्लास का इंसान आ सकता है। इट्स नॉट नेसेसरी आप बहुत ज़्यादा अमीर हो तभी आपका यहाँ पे काम बनेगा, आप अगर इतने ज़्यादा अमीर नहीं भी होंगे तो भी आपका यहाँ पे काम बन जाएगा। फिर ये बोलता है कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन में, cost of operation of departmental store is very high. जो डिपार्टमेंटल स्टोर की कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन होती है, ऑपरेशनल कॉस्ट होती है, वो जनरली बहुत ज़्यादा हाई होती है in comparison to what supermarkets. ये यहाँ बोलते हैं cost of operation of a supermarket is comparatively low, मतलब इससे जब हम कंपेयर करें तो सुपरमार्केट की जो ऑपरेशनल कॉस्ट होती है वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी कम होती है। सो इन शॉर्ट हमने क्या क्या पढ़ा, हमने चार बेसिस पढ़े। One is prices of goods, object, customers, cost of operation. Prices of goods में हमने देखा कि मार्केट प्राइसेस के कंपैरिजन में यहाँ पे प्राइसेस थोड़े से हाई होते हैं, वेयर सुपर मार्केट में प्राइसेस थोड़े से कम होते हैं। ऑब्जेक्ट में हमने देखा कि इनका ऑब्जेक्ट होता है सारे गुड्स मिल जाएँ अंडर वन रूफ, वेयर इनका ऑब्जेक्ट होता है कि आपको डेली यूज की आइटम्स रीजनेबल रेट पे मिल जाए। कस्टमर्स में देख, customers of a departmental store are generally higher group से बिलोंग करते हैं या मिडिल ग्रुप में भी हायर लोगों से बिलोंग करते हैं, हायर क्लास से बिलोंग करते हैं। वेरएज यहाँ पे कोई क्लास बाइफिकेशन नहीं है, एनीबडी कैन कम और everybody can come. But generally यहाँ पे लोअर क्लास वाले लोग जाना पसंद करते हैं क्योंकि सी uh, कहीं ना कहीं हमारे क्राउड में ये चीज़ होती है कि richy people don't like going to places जहाँ पे पुअर लोग जा रहे होते हैं, और सुपर मार्केट्स में यूजुअली पुअर लोग जाते हैं क्योंकि उनको रीजनेबल रेट पे आइटम्स मिलती हैं, तो वहाँ का जेनरी देख के या फिर क्राउड देख के ये लोग वहाँ पे जाना पसंद नहीं करते हैं।
फिर यहाँ बोलते हैं कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन इनकी थोड़ी सी हाई होती है, वेयरएज इनकी थोड़ी सी लो होती है। इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं ओरिजिन टैक्स के बारे में। So it says origin based tax is levied where goods and services are produced, not where they are consumed. ये एक ऐसे तरह का टैक्सेशन है जो उस जगह पे लगता है जहाँ पे गुड्स का प्रोडक्शन होता है इंस्टेड ऑफ उसका consumption, just opposite of destination tax. अभी प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने डेस्टिनेशन टैक्स के बारे में पढ़ा है, जो बोलता है कि जहाँ डेस्टिनेशन होगी उस गुड्स की वहाँ पे उस पर टैक्सेशन लगेगा। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे जहाँ पे गुड्स प्रोड्यूस किए जाते हैं वहाँ पे उसका टैक्सेशन प्रोसेस स्टार्ट होता है और वहीं पे टैक्सेशन लगता है। सेम वे में यहाँ पे भी उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया है, सेम गुजरात एंड राजस्थान का एग्जाम्पल है। If A in Gujarat produces the goods and sells the goods to B in Rajasthan, then in such case the tax should be levied and collected in the state of Gujarat and not in the state of Rajasthan. ये बोलते हैं कि अगर मान लीजिए कभी भी गुड्स का प्रोडक्शन होता है गुजरात में और वो भेजे जाते हैं राजस्थान में बी इंसान को, देन इन दैट सिनेरियो यहाँ पे टैक्सेशन जो लगाया जाएगा वो गुजरात में लगाया जाएगा, ना कि राजस्थान में। आइए प्रीवियस वीडियो की तरह इसमें भी हम एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ गुजरात से गुड्स शुरू हुए, प्रोड्यूस हुए, यहाँ पे क्या हो रहा है, इसका प्रोडक्शन हो रहा है, और ये उन्होंने बेचे कहाँ पे, राजस्थान में। तो राजस्थान इसका क्या हो जाएगा, डेस्टिनेशन हो जाएगा। ये डेस्टिनेशन टैक्सेस जहाँ पे होते हैं उसके लिए ज़रूरी है। लेकिन गुजरात इसका क्या है, गुजरात इसका ओरिजिन है, ठीक है। गुजरात में इसका क्या हो रहा है, ओरिजिन हो रहा है। As a result of which जहाँ पे गुड्स का ओरिजिन होगा वहीं पे अगर आप उस पे टैक्स लगा देंगे तो ये क्या माना जाएगा, ये माना जाएगा आपका origin tax. So basically just अगर आपने डेस्टिनेशन टैक्स समझ लिया तो ये उसका बिल्कुल अपोजिट कॉन्सेप्ट है। डेस्टिनेशन टैक्स में डेस्टिनेशन या फिर कंजम्पशन वाली प्लेस पे टैक्सेशन लगाया जा रहा था, वेयरएज यहाँ पे टैक्स लगाया जा रहा है आपकी प्लेस ऑफ ओरिजिन में, मतलब जहाँ से गुड्स का प्रोडक्शन स्टार्ट होगा, मतलब जहाँ पे गुड्स प्रोड्यूस हुए हैं वहीं पे टैक्सेशन लग जाएगा, आगे की स्टोरी जाएगी ही नहीं। ऐसे में क्या होता है कि एक्चुअली बहुत सारे अलग-अलग टैक्सेस होते हैं हमारी कंट्री में, उसको हमने बाइफर्केट किया हुआ है कुछ डेस्टिनेशन टैक्स में और कुछ ओरिजिन टैक्स में। बट हम इसे यहाँ पे क्यों पढ़ रहे हैं? यहाँ पे पढ़ने का एक सिंपल सा रीज़न है कि जैसे हमने डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स पढ़ा था तो जो कि एक, मतलब आपकी बुक में नहीं गिवन है, बट स्टिल जीएसटी में कहीं ना कहीं उसका रेफरेंस दिया हुआ है, तो हमने वो अलग से पढ़ा। तो ऐसे ही यहाँ पे जीएसटी में डेस्टिनेशन टैक्स और ओरिजिन टैक्स का काफ़ी बार रेफरेंस दिया गया है। तो अगर आपको ये दोनों कॉन्सेप्ट्स पता होंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा कि एग्जैक्टली करना क्या है।
ओके, सो अब फाइनली हम जीएसटी वाला टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं which is a very important topic क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रेंड में भी है, अभी अभी इम्प्लीमेंट हुआ है, काफ़ी सारी चीज़ें उसमें जानने लायक हैं, तो वो सारी चीज़ें हम जानेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो से। So stay tune for that video. और अगर आपको कुछ भी नो मतलब किसी भी प्रॉब्लम टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में वो पूछ सकते हैं। And if you want notes of this chapter तो magnet brains डॉट कॉम पे जाके आप नोट्स ले सकते हैं। That's our official website जिसका link is provided in the description box. इसके अलावा हम आपको एक और इनिशिएटिव के बारे में बताना चाहेंगे जो magnet brains ने स्टार्ट किया है, that is Magnet Brains Plus. That's basically an initiative जिसमें बहुत सारे एडिशनल चीज़ें प्रोवाइड की जा रही हैं स्टूडेंट्स को, सो that उनको ऐसा ना लगे कि हम क्योंकि कोचिंग क्लासेस नहीं जा रहे हैं जस्ट because हम यूट्यूब से पढ़ रहे हैं तो हमारा मतलब हमारे हम किसी किसी चीज़ में लैक कर रहे हैं, वो चीज़ फील नहीं आनी चाहिए। इसलिए उस चीज़ को रिप्लेस करने के लिए हमने आपके लिए एडिशनल मदद या फिर हेल्प या कुछ भी बोल सकते तैयार की है। इस एंड इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कैस्केडिंग इफेक्ट के बारे में। सो, हमने पहले पढ़ा डायरेक्ट टैक्स, फिर पढ़ा इनडायरेक्ट टैक्स, फिर हमने पढ़ा डेस्टिनेशन टैक्स, फिर हमने पढ़ा ओरिजिन टैक्स। सो, ये सारे टैक्सेस के बारे में हम क्यों पढ़ रहे थे? क्योंकि हमें जीएसटी के कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझना था जो कि हमारे सिलेबस का पार्ट है। उसी तरह से हमें ये कैस्केडिंग इफेक्ट टर्म को समझना ज़रूरी है क्योंकि ये भी कहीं ना कहीं जीएसटी का पार्ट है। कैसे क्या वो सारा हम जीएसटी वाले सेक्शन में पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे पहले हम इस वर्ड का मतलब तो जान लें कि कैस्केडिंग इफेक्ट होता क्या है। सी लेमेंस लैंग्वेज में बोला जाए तो cascading effect is nothing just tax पे टैक्स लगना। मतलब एक बार टैक्स लग चुका है, उसी को, उसी पर्टिकुलर प्राइस को इंक्लूड करके उसी के ऊपर दोबारा से टैक्स पे कर रहे हैं। तो कैस्केडिंग इफेक्ट में ये बोलते हैं टैक्स ऑन टैक्स, मतलब बार बार टैक्स के ऊपर टैक्स लगना इज व्हाट कैस्केडिंग इफेक्ट। फिर ये बोलते हैं होता कैसे, ये बोलते हैं हर एक लेवल पे ना जब हम गुड्स पे टैक्स पे करते हैं ना, मतलब ये अलग अलग लेवल्स है जैसे आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, तो एक लेवल पे पहले आप टैक्स पे करेंगे, फिर सेकंड लेवल आएगा यहाँ पे आप टैक्स पे करेंगे, फिर थर्ड लेवल आएगा यहाँ पे आप टैक्स पे करेंगे, तो मतलब हर एक लेवल पे आप टैक्सेस पे कर रहे हैं। अब ऐसे में दिक्कत क्या आती है, जब आप हर लेवल पे टैक्सेस पे कर रहे होते हैं तो यहाँ पे जो आपने टैक्स पे किया है वो कहीं ना कहीं सेम प्रोडक्ट पे यहाँ पे दोबारा से टैक्स पे कर रहे हो, और ना सिर्फ सेम प्रोडक्ट पे टैक्स पे कर रहे हो बल्कि उसके अलावा वो उस पर्टिकुलर प्राइस में जो आपके जिसके ऊपर आप टैक्स कैलकुलेट कर रहे हो उसमें पुराने वाला टैक्स भी इंक्लूडेड है।
कैसे क्या होता है न्यूमेरिकल वे में मैं समझाऊंगी आपको पूरा, लेकिन पहले यहाँ की लाइनें पढ़ लेते हैं। ये बोलते हैं कि हर एक लेवल पे जब आपको टैक्स पे करना पड़े, that to tax के ऊपर टैक्स पे करना पड़े ना, तो उससे प्राइस क्या होता है किसी भी प्रोडक्ट का बढ़ जाता है, इन्फ्लेशनरी इफेक्ट आता है, जिसकी वजह से कस्टमर्स के हाथ में जब वो चीज़ पहुंचती है ना तो वो बहुत ही ज़्यादा महंगी पहुंचती है। और आप बताइए कायदा क्या बोलता है कि एक प्रोडक्ट पे सिर्फ एक ही बार टैक्स लगना चाहिए। आपको एक बार इनकम हुई, क्या आप दस बार टैक्स पे करते हो? नहीं ना, एक बार इनकम होने पे आप एक ही बार टैक्स पे करते हो। लेकिन यहाँ पे आपको एक ही प्रोडक्ट पे दस, पंद्रह, बीस बार टैक्सेस पे करने पड़ते हैं। That to पुराने वाले टैक्स का एग्जेम्पशन भी नहीं मिलता, और पुराने वाले टैक्स को और काउंट कर लेते हैं हम प्राइस में, मतलब जिसके ऊपर हम कैलकुलेट करते हैं हमारा नया टैक्स। तो ऐसे में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। सो, ये बोलते हैं ऐसे में इन्फ्लेशनरी इफेक्ट आता है। लेकिन अब हम एग्जैक्टली समझेंगे कैस्केडिंग इफेक्ट है क्या। इमेजिन कीजिए एक ऐसा सिनेरियो जहां पे एक मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, और उसके बाद बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उसी प्रोडक्ट पे थोड़ा-थोड़ा काम करते हैं और उस प्रोडक्ट की वैल्यू को इंक्रीज करते हैं, ठीक है। तो ऐसा सिचुएशन है, एक बिल्ड कर लीजिए दिमाग में। इसमें क्या हो रहा है, एक इंसान कुकीज बनाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो फर्स्ट इंसान क्या करेगा, पहले रॉ मटेरियल खरीद के आएगा, नो डाउट। तो ये इंसान क्या करता है, रॉ मटेरियल खरीद के आता है, आटा, सूजी, चॉकलेट, शुगर जो भी उसको लगती है। अब आप मुझे एक बात बताइए, जब ये सामान खरीद के आ रहा है, क्या ये उन पे टैक्स नहीं पे कर रहा होगा? कर रहा होगा ना। तो जब आप रॉ मटेरियल्स खरीद के आते हो तो ऑलरेडी आप उस पर कुछ टैक्स पे करके आते हो। चलो ठीक है, एक टैक्स तो वो हो गया, ठीक है। अब आप लेके आए उसे अपने यहाँ पे, आपने उसे गूंधा, सब कुछ किया और कुकीज में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब जब आप इसे बेचने जाएंगे फिर टैक्स पे करना पड़ेगा, तो एक और बार टैक्स लग गया। अब उसके बाद जो थर्ड लेवल पे इंसान बैठा हुआ है वो क्या करेगा, उस पे पैकेजिंग वाला काम करेगा, तो वो आगे बेचेगा तो उससे भी टैक्स लगेगा। तो ऐसा देख रहे हो, हर एक लेवल पे आपको टैक्स पे करना पड़ रहा है, हर एक लेवल पे आपका क्या लग रहा है, टैक्स लग रहा है। अब एग्जाम्पल में देखिए, ये बोलता है कि दस रुपए के इसने रॉ मटेरियल्स खरीदे और उस पर थोड़ा सा वैल्यू एडिशन किया, जिसकी वजह से टैक्स आ रहा था दो रुपए, ठीक है। तो ये ब्लू में जितना भी लिखा हुआ है वो टैक्स है और ये टोटल प्राइस है प्रोडक्ट का। और दस रुपए मतलब इतने इसने कितने में खरीदा, इस दस रुपए में कहीं ना कहीं टैक्स इंक्लूडेड है, जैसे मैंने पहले ही बता दिया आपको, ये शुगर, आटा, ये जो सब चीजें लेके आए इसमें दस रुपए में ये ऑलरेडी टैक्स पे करके आया हुआ है। तो दस में टैक्स ऑलरेडी इंक्लूडेड है, उसके बाद दो रुपए मतलब उसके ऊपर काम कर रहा है तो दो रुपए उसका टैक्स बन रहा है, ठीक है। तो ऐसे में प्रोडक्ट की कीमत बन जाती है बारह रुपए, मतलब कुकीज कितने की मिल रही है, बारह रुपए की। अब इसने आगे वाले को बेचा उसने भी कुछ वैल्यू एडिशन किया। अब जब मैं किसी प्रोडक्ट पे कुछ काम करूँगी तो मैं अपने लिए प्रॉफिट भी तो ऐड करूँगी, बिल्कुल करूँगी। जब मैं कोई काम कर रही हूँ किसी चीज़ पे तो मैं उसके ऊपर अपना प्रॉफिट भी तो लगाऊँगी। तो इस इंसान ने एक रुपये अपना प्रॉफिट लगाया, बारह रुपए में इसने गुड्स खरीदे थे और दो रुपए इसको फिर से टैक्स पे करना पड़ रहा है। ये पिंक में जो लिखा हुआ है ये इसका वैल्यू एडिशन का प्रॉफिट है। तो बारह रुपए का प्रोडक्ट आया, दो रुपए टैक्स पे किए और एक रुपए का इसका आ, वो है वैल्यू एडिशन, मतलब इसका खुद का प्रॉफिट है। तो ऐसे में प्रोडक्ट का कॉस्ट क्या हो गया, पंद्रह रुपए। अब पंद्रह रुपए का इसने खरीदा तो ये टैक्स किस पे काउंट करेगा, पंद्रह प्लस इसका जो प्रॉफिट मार्जिन होगा that is एक रुपया, उसके ऊपर कैलकुलेट करेगा। मान लो फिर वो आ जाता है दो रुपए, तो टोटल प्रोडक्ट का प्राइस क्या हो गया, अट्ठारह रुपए। अब अट्ठारह रुपए में प्रोडक्ट मिलेगा इस इंसान को। अब आप मुझे एक चीज बताइए, यहाँ पे पूरे सिनेरियो में did you see कि इस दस में टैक्स ऑलरेडी इंक्लूडेड था? ऐसा नहीं था कि दस रुपए सिर्फ कीमत थी उस उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की और टैक्सेशन अलग से है। दस में ऑलरेडी इंक्लूडेड था टैक्स। उसके बाद बारह में ये जो फिगर है बारह, इसमें भी टैक्स इंक्लूडेड था और उसके ऊपर आप टैक्स कैलकुलेट कर रहे हो। तो आप एक ऐसे प्रोडक्ट के प्राइस के ऊपर टैक्स कैलकुलेट करो जिसमें ऑलरेडी टैक्सेशन का पार्ट है। दस रुपए का वो प्रोडक्ट नहीं है सिर्फ, दस रुपए का उसमें वो भी है, टैक्सेशन भी है। फिर से आठ रुपए का प्रोडक्ट है तो दो रुपए टैक्सेशन भी है उसमें, तो टोटल दस रुपए प्रोडक्ट प्लस टैक्सेशन दोनों को मिला के बना हुआ है, जिसके कारण यहाँ पे आप बार बार टैक्स के ऊपर टैक्स, टैक्स के ऊपर टैक्स और टैक्स के ऊपर टैक्स पे किए जा रहे हो। ऐसे में आपका ये गलत बैठता है हिसाब किताब, क्योंकि इससे आता है कैस्केडिंग इफेक्ट। जब हम टैक्स के ऊपर टैक्स पे करते रहते हैं ना तो उसे बोलते हैं कैस्केडिंग इफेक्ट। अब क्वेश्चन उठता है मैम हमें क्यों पढ़ना है, हम क्यों पढ़ रहे हैं? तो हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि जीएसटी ने इस प्रॉब्लम को हटा दिया था। जीएसटी ने एक ऐसा इनिशिएटिव लाया आईटीसी करके, इनपुट टैक्स क्रेडिट करके। ऐसा नहीं बोलूँगी कि जीएसटी से फर्स्ट टाइम ये कॉन्सेप्ट एग्जिस्टेंस में आई, पहले वैट भी हुआ करता था उसमें भी आईटीसी था, लेकिन जीएसटी से सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस में ये पर्टिकुलर चीज़ आ गई, ये रेवोल्यूशन आ गया कि अब आपको बार बार टैक्स पे टैक्स पे नहीं करना। ये जो टैक्सेशन ऑलरेडी पेड है इसका क्रेडिट आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ये जो टैक्सेशन यहाँ पे पे हो रही है उसका क्रेडिट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो हर पुराने टैक्स का क्रेडिट मतलब एग्जेम्पशन आपको मिल जाएगा अगले लेवल पे। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं जीएसटी के बारे में। So finally we are starting this topic, क्योंकि बहुत टाइम से हम इसके बारे में बात कर रहे थे लेकिन हमने इस टॉपिक को एज सच पढ़ा नहीं था।
सो, देखते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। ये बोलते हैं the government of India following the credo of one nation one tax. क्या मेन मोटिव था? एक देश में एक ही तरह का टैक्स होना चाहिए, बहुत सारे टैक्सेस नहीं होने चाहिए क्योंकि वो कंफ्यूजन पैदा करते हैं। अब क्या होता है, मैं आपको एक बहुत सिंपल सा लॉजिक बताती हूँ। एक इंसान है, बिजनेस कर रहा है, ठीक है। अब उसको पता चलता है थोड़े दिन बाद इसका रिटर्न भरना है, थोड़े दिन बाद इस टैक्सेशन का भरना है, थोड़े दिन बाद इसका एडवांस टैक्स पे करना है, थोड़े दिन बाद इसका रिटर्न भरना है। तो ऐसे में इंसान हमेशा रिटर्न ही भरता रह जाएगा, बिजनेस कब करेगा? या फिर उस इंसान को इन सारे टैक्सेस की नॉलेज होना पड़ेगी, उसके बाद ही वो बिजनेस कर पाएगा। तो इतने में तो इंसान सोचेगा यार बेटर है मैं सैलरीड एम्प्लॉय बन जाऊँ, मैं तो जॉब ही कर लूँ, ठीक है। ये मेंटालिटी डेवलप हो रही थी। तो उन्होंने सोचा क्यों ना हम सारे टैक्सेशन को हटा के, क्योंकि हर किसी की डेट अलग-अलग टाइम पे आती रहती है, हर किसी के रिटर्न्स बढ़ते रहते हैं, इसका टेंशन उसका टेंशन, इंसान बिजनेस ही नहीं कर पाता इस चक्कर में। तो इन्होंने बोला सारी चीज़ें सॉर्ट करते हैं, सिंपल बनाते हैं सबके लिए। पढ़ने वाले बच्चों को भी प्रॉब्लम होती है इतने टैक्सेशन पढ़ने में, और बिजनेस करने वाले लोगों को भी बहुत तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं। तो इसलिए हम क्या करते हैं, सारे के सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस ना एक ही में डाल के उसको एक कंसोलिडेट टैक्स बना देते हैं। और बिल्कुल सेम इन्होंने ऐसा किया जीएसटी को लेके। 17 से 18 इनडायरेक्ट टैक्सेस थे जिनको इन्होंने रिप्लेस किया किसके साथ, जीएसटी के साथ। पहले वो सब टैक्सेस लगते थे, अब उन्होंने सबका नाम हटा के एक कंबाइंड टैक्स बना दिया जिसको हम बोलते हैं goods and service tax. Okay, ये क्या बोलता है? And wanting a unified market in order to ensure the smooth flow of goods across the country, implement this GST. ये बोलते थे बहुत बार ना इधर एरिया से उधर एरिया तक गुड्स ले जाने में ना बहुत तरह की दिक्कतें होती थी, तो वो भी कहीं ना कहीं सॉर्ट हो गई हैं जीएसटी के आने से। उनका फ्लो भी थोड़ा सा स्मूथ हो गया है जीएसटी के आने से। फिर ये बोलते हैं the move also aims to make life easier for manufacturers, producers, investors और कंज्यूमर्स। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि इनका मेन इंटेंशन था कि मैन्युफैक्चरर्स, बिजनेसमैन, इन्वेस्टर्स, कंज्यूमर सबको ही ना बहुत सारे टैक्सेशन की ऑब्लिगेशन से ना थोड़ा सा रिलैक्सेशन देते हैं, हटा देते हैं उनके सर से ये फालतू का भारी भरकम बोझ और उनको सिंपल लाइफ देते हैं जीएसटी के रूप में। Most revolutionising tax reform in the Indian taxation history. ये बोलते हैं भैया टैक्सेस बहुत बार आए थे, रिफॉर्म्स भी बहुत बार आए, लेकिन इतने बड़े लेवल का रिफॉर्म फर्स्ट टाइम आया है इंडियन हिस्ट्री में। मतलब ऐसा मानिए कि छोटे-मोटे चेंजेस हम टैक्सेस में करते रहते थे, लेकिन इतना मेजर चेंज कि 17 टैक्सेस को हटा के एक बना दिया और सबको मतलब एकदम से चेंज कर दिया, ये फर्स्ट टाइम आया हमारे इंडियन हिस्ट्री में। इतना बड़ा स्टेप फर्स्ट टाइम लिया गया है। क्योंकि पता है क्या है दिक्कत, ये है कि इंडियंस ना क्या थोड़ा सा डायनामिक नहीं है, फ्लेक्सिबल नहीं है, उनको ना चेंजेस अडेप्ट करने में बहुत टाइम लगता है और उनका जनरल रिएक्शन होता है प्रोटेस्ट करो।
कोई भी चेंज आया है से नो और प्रोटेस्ट करो विदाउट इवन अंडरस्टैंडिंग कि उस चेंज से उनका कितना भला हो सकता है। सो, Indians के अंदर काफ़ी हद तक ये चीज़ रहती थी, तो इससे पहले कोई भी सरकार इतना मेजर स्टेप ले नहीं पाई थी, लेकिन फाइनली ये पर्टिकुलर नई सरकार ने आके ये पर्टिकुलर स्टेप लिया। अब ऐसा नहीं है कि जीएसटी के बारे में मुद्दा मतलब चर्चा ही फर्स्ट टाइम हुई, जीएसटी बहुत पुराना मुद्दा है, बहुत सालों से इसके बारे में चर्चा हो रही है, लेकिन इसका इम्प्लीमेंटेशन अब हुआ है। Okay, next, next it says GST is a destination based single tax on the supply of goods and services from the manufacturer to consumer and he replaced multiple indirect taxes levied by the central and the state government. अब समझ में आया मैंने आपको इनडायरेक्ट टैक्सेस पहले क्यों अलग से पढ़ाया था, क्योंकि जीएसटी ने टोटल 17 इनडायरेक्ट टैक्स को हटाया और जीएसटी लेके आए। और यहाँ पे मतलब बहुत सारे, मतलब ऐसा नहीं है कि सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस सेंट्रल लेवल के थे, बहुत सारे स्टेट लेवल के भी इनडायरेक्ट टैक्सेस थे जिनको हटा के इसने कंबाइंड एक टैक्स लेके आया जिसको हम बोलते हैं व्हाट, जीएसटी। तो आप ये देखिए कि काइंड ऑफ हमारे लिए बहुत अच्छा स्टेप हुआ है ये। कैसे? क्योंकि इतने सारे, बीइंग अ स्टूडेंट ऑल्सो आप सोच सकते हैं, इतने सारे टैक्सेस पढ़ने पड़ते थे पेपर में, इतने सारे टैक्सेस से क्वेश्चन आते थे, और अब क्या है, सिर्फ जीएसटी से आता है, सिर्फ एक टैक्स पढ़ो और आप पास हो जाएँगे। सो काइंड ऑफ हम स्टूडेंट्स के लिए, मतलब आप स्टूडेंट्स के लिए, हम तो नहीं, आप स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है जीएसटी। इस वीडियो में हम जीएसटी के बारे में और कुछ बातें पढ़ने जा रहे हैं। Okay, so in my previous video हम लोगों ने जीएसटी टॉपिक स्टार्ट किया जिसमें मैंने आपको बहुत बेसिक इन्फॉर्मेशन दी उसके बारे में, and with that I said इसके बारे में और बहुत कुछ पढ़ना है हमें। सो, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम वो सारी चीज़ें पढ़ेंगे कि हम जीएसटी से क्या-क्या एक्सपेक्ट करते हैं और हमारी वो क्या इंटेंशंस रही थी जिसकी वजह से हमने जीएसटी को एग्जिस्टेंस में लाया है। So first we'll be starting with the first point. It says GST is expected, मतलब, uh, we are not saying कि अभी से उसने ये सब चीज़ें करनी शुरू कर दी है, लेकिन हमारी एक्सपेक्टेशन है जीएसटी से कि ये सब चीज़ें वो करेगी। GST is expected to impre-, uh, improve the ease of doing business and tax compliances. जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि एक बिजनेसमैन अभी वैट का रिटर्न पे कर रहा होता था, भर रहा होता था, और उधर से सर्विस टैक्स की टेंशन आ जाती थी, उधर से सर्विस टैक्स का रिटर्न भरता तो उधर से कोई और ना इनकम टैक्स की कोई आ जाती थी दिक्कत। तो ऐसे में बिजनेसमैन हमेशा टैक्सेशन और उसके कंप्लाइंसेस में ही इधर उधर घूमता रहता था, कभी सीए के पास जा रहा है, कभी सीएस के पास जा रहा है, कभी वैट ऑडिटर के पास जा रहा है, तो सारा टाइम उसका इन्हीं सब चीज़ों में चला जाता था। अब आप एक बात बताइए, आप बिजनेसमैन बने हैं बिजनेस करने के लिए या ये सारे कंप्लाइंसेस के लिए?
बिजनेस करने के लिए ना, बट इन सब कंप्लाइंसेस के चक्कर में आपको बिजनेस करने का मौका ही नहीं मिल पा रहा। आज ये कर रहे हैं तो कल वो कर रहे हैं, परसों वो करेंगे, तो ऐसे में आप बिजनेस कब करेंगे? यही क्वेश्चन सामने आता था हमेशा। तो इन्होंने बोला टैक्स कंप्लाइंसेस को सिंप्लीफाई करते हैं। वैसे भी तो हम अपने देश में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की कॉन्सेप्ट को प्रमोट कर रहे हैं, वैसे भी तो we want हमारे यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग बिजनेस में घुसे। तो हमने बोला कि यार एक काम करते हैं, एवरीबडी शुड, मतलब हर किसी को प्रमोट करते हैं कि बिजनेस की तरफ जाओ, इसलिए हम बिजनेस को थोड़ा सा ईजी बना देते हैं करना, ताकि लोगों को ज़्यादा वो ना लगे, दिक्कत ना लगे कि यार इतने मुश्किल काम, इतना रिस्की काम कौन करेगा, ऐसा फील नहीं होना चाहिए। So as a result of which हमने सोचा चीज़ों को चेंज करते हैं। तो टैक्स कंप्लाइंसेस को थोड़ा सा सिंप्लीफाई किया है और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस लाने की कोशिश करी है। Reduce the tax burden by eliminating tax on tax. Tax on tax क्या होता है? I hope आपको वो वर्ड याद है। याद है तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में हमें लिख के बताइए। एंड अगर आपको नहीं याद तो मेरी नेक्स्ट वीडियो में आप इनिशियल, अ, वो देख सकते हैं, उसमें आपको आंसर मिल जाएगा। अभी अभी जस्ट हमने पढ़ी है ये कॉन्सेप्ट एक दो वीडियो पहले ही। सो टैक्स ऑन टैक्स की प्रॉब्लम को भी इसने कहीं ना कहीं एलिमिनेट किया है। जब मैं वो वीडियो आपको बता रही थी, उस वीडियो में आपको बता रही थी उस पर्टिकुलर टर्म के बारे में, सो मैंने बोला था कि जीएसटी हम इसीलिए इतना ज़्यादा प्रेस करें जीएसटी को कि कहीं ना कहीं इसने टैक्स ऑन टैक्स वाली प्रॉब्लम को सॉर्ट किया है, हटाया है। फिर ये बोलता है इम्प्रूव टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन। अब देखिए, पहले दस चीज़ें होती थी टैक्सेशन वाले एडमिनिस्ट्रेशन वाले लोगों के पास भी, अब एक ही चीज़ है, एक ही चीज़ को मैनेज करना है। अब आपको दस चीज़ों के लॉज याद करने की ज़रूरत नहीं है, दस चीज़ों के प्रोसीजर याद करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे एक प्रोसीजर याद करो और सारा काम चल जाएगा। तो इससे टैक्सेशन का एडमिनिस्ट्रेशन भी तो कितना सिंप्लीफाई हुआ है। फिर ये बोलते हैं मिटिगेट टैक्स इवेजन। अब देखिए, पहले क्या होता था, दस टैक्सेस होते थे, कहीं ना कहीं हम इवेजन के बारे में सोच ही लेते थे, लेकिन जीएसटी ने बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी ले आई है, क्योंकि जीएसटी ना हर एक चीज़ को ना वेरीफाई करती है, ऑडिट करती है। एज इन लाइक इधर की चीज़ इनवॉइसेस को इधर के इनवॉइसेस से मैच करेगी, तो कोई भी इंसान झूठ बोलेगा तो फट से पकड़ा जाएगा। तो झूठ बोलना मतलब क्या, टैक्स इवेट करने की कोशिश करना, टैक्स इवेट करना मतलब टैक्स बचाने की कोशिश करना इलीगल मीन्स है। सो वो चीज़ अब पॉसिबल नहीं हो पाएगी क्योंकि जीएसटी कहीं ना कहीं ट्रांसपेरेंसी ला रहा है। Broaden the organised segment of the economy. अब इसकी वजह से क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारी ऑर्गेनाइज सेक्टर का पार्ट बनेंगे, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा को हम इंक्लूड करने की कोशिश कर रहे हैं इस पर्टिकुलर फेज में। बूस्ट टैक्स रेवेन्यूज, अब इतना सिंप्लीफाइड हो जाएगा, लोगों को चिकनी चिक नहीं रहेगी, लोगों को कोई दिक्कत नहीं रहेगी, तो वो भी खुश रहेंगे, वो भी टाइमली टैक्सेस पूरा करेंगे, भेजेंगे गवर्नमेंट को, तो इससे हमारे टैक्स रेवेन्यूज कहीं ना कहीं इंक्रीज भी हो जाएंगे।
The GST has replaced 17 indirect taxes. GST ने क्या किया? पिछले 17 इनडायरेक्ट टैक्सेस को हटा दिया है, जिसमें से हमारे आठ हैं सेंट्रल वाले और नौ है स्टेट लेवल वाले। मतलब स्टेट और सेंट्रल दोनों के टैक्सेस को हटाया है। बहुत बच्चों को ऐसी गलतफहमी होती है कि सिर्फ सेंट्रल वाले टैक्सेस को हटाया, नहीं बच्चा, central as well as state दोनों को ही हटाया है काफ़ी हद तक। फिर ये बोलते हैं ट्वेंटी थ्री सेसेस भी इंक्लूडेड हैं। Now what's the question? Cess क्या होता है is the question. Okay, cess क्या होता है बेसिकली? जैसे टैक्सेशन का जो पैसा कलेक्ट होता है वो किसी भी पर्पस के लिए इस्तेमाल होता है। फिर से मैं बोलती हूँ, टैक्सेशन से पैसा इकट्ठा हुआ, जीएसटी से हुआ या उससे पहले जितने भी टैक्सेशन होते थे उसका पैसा इस्तेमाल हो जाता था कभी सड़कें बनाने में, कभी हॉस्पिटल बनाने में, कभी गवर्नमेंट स्कूल्स बनाने में। बट यहाँ पे सेस का पैसा उसी चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है जिसके लिए वो इंट्रोड्यूस किया जाता है। फर्स्ट टाइम मैं बोलूँ वाटर कंजर्वेशन सेस, तो इससे जो पैसा आएगा ना, इस सेस की वजह से जो पैसा हम कलेक्ट कर रहे हैं ना, ये सिर्फ और सिर्फ वाटर को कंजर्व करने के लिए इस्तेमाल होगा। सेकेंडरी हायर एजुकेशन सेस, तो इसका पैसा सिर्फ और सिर्फ सेकेंडरी हायर एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए होगा। तो सेस मतलब स्पेसिफिक रीज़न की वजह से जब आप पैसे कलेक्ट करते हैं लोगों से, टैक्सेशन कलेक्ट करते हैं, taxation won't be the right word, जब भी कोई ऐसा कलेक्शन करते हैं लोगों से एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए, उसे हम बोलते हैं सेस। तो 23 सेसेस भी इंक्लूडेड हैं और इन्होंने मल्टीपल रिटर्न्स जो फाइलिंग की प्रॉब्लम हमें जाती थी हमेशा कि भैया कौन कौन से रिटर्न भरें, हम क्या क्या करें, आधा टाइम तो हम सीए के ऑफिस में बैठे रहते हैं, कुछ आता नहीं है हमें, बिजनेस में काम नहीं हो पा रहा हमारा, ये जो हमारी दिक्कतें थी ना, ये जो हमारे एक्सक्यूजेस थे, उन सबको हटा दिया। उन्होंने बोला शांत रहो, खुश रहो, मल्टीपल टैक्सेशन रिटर्न्स की प्रॉब्लम ही हमने सॉर्ट कर दी, एक ही हमने ला दिया अब टैक्सेशन सिस्टम। दो इसमें भी रजिस्ट्रेशन मतलब बहुत बार ऐसे अलग अलग रिटर्न्स जाते रहते हैं, but that's a different thing. यहाँ पे एक ही चीज़ के जा रहे हैं, वहाँ पे दस चीज़ों के जाते थे, पंद्रह चीज़ों के जाते थे, तो वो दिक्कत भी कहीं ना कहीं ख़त्म करी, थोड़ा बहुत हो चुकी है, थोड़ा बहुत और होगी, क्योंकि अगेन वर्ड क्या है, एक्सपेक्टेड, मतलब हम ये एक्सपेक्ट करते हैं जीएसटी से। एंड इस वीडियो में हम उन सब टैक्सेस के बारे में पढ़ने वाले हैं जो जीएसटी के आने से रिप्लेस हो चुके हैं। सो, हम बहुत टाइम से आपको बता रहे हैं कि there were 17 taxes, indirect taxes actually, जिनको हटा के जीएसटी बना है। तो अब हम इस वीडियो में जानेंगे वो बेचारे पुअर 17 कौन कौन से टैक्सेस थे जिनको हटा के हमने जीएसटी बना दिया। ओके, एक गलतफहमी जो शायद आपके दिमाग में आ सकती है वो ये है कि वो सारे टैक्सेस हट चुके हैं, तो वो ऐसा नहीं है। वो सारे टैक्सेस आज भी एग्जिस्टेंस में हैं, उनका बस नाम चेंज हो गया है।
सो, जिन जिन चीज़ों पे वो लगा करते थे आज उन चीज़ों पे जीएसटी लगेगा, पर वो टैक्सेस कहीं नहीं गए हैं। ऐसा मानिए चिंटू का नाम चेंज करके आपने राहुल रख दिया है, लेकिन है तो वो इंसान एग्जिस्टेंस में, मर तो नहीं गया, चला तो नहीं गया, वैनिश तो नहीं हो गया। तो बिल्कुल ऐसा ही कुछ है कि ये सारे टैक्सेस आज भी एग्जिस्टेंस में हैं, बस इनका नाम बदल गया है। सो ये बोलते हैं कुछ सेंट्रल टैक्सेस हैं और कुछ स्टेट टैक्सेस हैं जिनको हटा के हमने जीएसटी बनाया। सो पहले हम सेंट्रल टैक्सेस के बारे में पढ़ेंगे और देखेंगे ये सब चीज़ किस किस चीज़ पे लगते हैं। Okay, first is central excise duty. Excise duty लगती है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स में। जब भी कोई इंसान मैन्युफैक्चरिंग करता है तो उसको एक्साइज ड्यूटी के नाम पे कुछ ड्यूटी पे करने पड़ते हैं, कुछ पैसे पे करने पड़ते हैं गवर्नमेंट को। सो, पहले ये सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी के नाम से जाना जाता था और आजकल किस नाम से जाना जा रहा है? जीएसटी के नाम से। ओके, that reminds me, मैंने आपसे लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पूछा था कि टैक्स ऑन टैक्स को क्या बोलते हैं, तो टैक्स ऑन टैक्स को कैस्केडिंग इफेक्ट बोलते हैं। तो I hope आपने कमेंट सेक्शन में मुझे बता दिया था आपका सही आंसर, अगर आपको नहीं आता था तो आप अब जान चुके हैं। Okay, second is additional duties of excise. ये बोलते हैं एक्साइज के साथ कुछ कनेक्टेड ड्यूटीज भी होती थी, उनको भी हमने रिप्लेस कर दिया और जीएसटी ला दिया। फिर ये बोलते हैं excise duty levied under medicinal and toilet preparation act. ये एक अलग से एक्ट था जिसके अंदर कुछ अलग वैरायटी की वो थी, तो उसको भी हटा दिया गया है। ज़्यादा डिटेल में इसलिए नहीं जा रहे हैं क्योंकि इट्स मतलब ऑफ नो यूज़ एक्चुअली, बस आपके समझने के लिए ये पर्टिकुलर वीडियो बनाया जा रहा है कि कौन कौन से एग्जैक्ट टैक्सेस थे, अदरवाइज कोई आपसे ये सब चीज़ें नहीं पूछने वाला है आज की डेट में। They'll be asking you GST का इंपॉर्टेंस बताइए, ये बताइए, वो बताइए, लेकिन आपके जनरल नॉलेज के लिए आपको पता होना चाहिए कौन कौन से टैक्सेस एक्चुअली रिमूव किए गए थे। इससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि ऐसे कुछ टैक्सेस हुआ भी करते थे। Okay, additional duties of customs, CVD and SAD. Okay, custom is जब हम बाहर से कुछ कुछ इंपोर्ट करते हैं या फिर यहाँ से कुछ कुछ एक्सपोर्ट करते हैं तो दूसरे देश में जाने और आने से पहले क्या लगता है, एक ड्यूटी लगती है उसके ऊपर, उसको हम बोलते हैं कस्टम ड्यूटी। तो वो भी काफ़ी हद तक एडिशनल ड्यूटीज़ ऑफ कस्टम्स को रिमूव कर दिया गया है और जीएसटी ला दिया गया है उसकी जगह। सर्विस टैक्स, ये तो हर कोई जानता है, जब भी हम किसी रेस्टोरेंट जाया करते थे, खाना खाते थे मज़े से, बाद में उसमें टैक्स पे करके आते थे, तो वो कौन सा टैक्स हुआ करता था? सर्विस टैक्स, जो कि सर्विस प्रोवाइड करने पे लगता है। सर चार्जेस एंड सेसेस, मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ सेसेस के बारे में अपनी लास्ट वीडियो में। सो ये बोलते हैं बहुत ही तरह के सर चार्जेस और टैक्स, अ, सेसेस होने हुआ करते थे, जिनको रिमूव करके अब हमने क्या बना दिया, जीएसटी बना दिया।
अब हम आ जाते हैं स्टेट टैक्सेस में। स्टेट टैक्सेस में फर्स्ट है वैट, वैल्यू एडिशन टैक्स, जिसका पुराना नाम हुआ करता था सेल्स टैक्स, जो कि गुड्स पे लगते थे। गुड्स की जब भी ट्रांजैक्शन होती थी, एक इंसान से दूसरे इंसान को बेचा जाता था, तो वैट या सेल्स टैक्स लगता था, और वही हटा के हमने जीएसटी में कन्वर्ट कर दिया है। Central sales tax, this was अलग सा एक sales tax inter transaction, inter state transaction हुआ करती थी, उस पर लगता था, तो वो भी हट चुका है। फिर है परचेज टैक्स, ये भी एक अलग तरीके का परचेजिंग पे टैक्स लगता था, वो भी हट चुका है। फिर ये बोलते हैं एंटरटेनमेंट टैक्स। मूवी देखने गए हैं कभी थिएटर में या म्यूजियम्स में गए हैं, वहाँ पे क्या होता है, जब आप एंट्री लेते हैं और टिकट बुक कराते हैं तो टिकट में आपको एक टैक्स पे करना पड़ता है और उसको हम बोलते हैं एंटरटेनमेंट टैक्स। मतलब क्योंकि you are getting entertained because of that we'll be charging you taxation, और वो होगा ये, ये भी हटा दिया है, जीएसटी आ गया। लग्जरी टैक्स, कभी महँगी गाड़ी खरीदी है बीएमडब्ल्यू या फिर कोई बड़ी बड़ी, मुझे नाम भी नहीं पता एग्जैक्टली, तो वो सारी गाड़ियाँ या फिर वो सारे लैविश आइटम्स जो महँगी कंसिडर की जाती हैं, जो लग्जरी आइटम्स में आती हैं, उन सब चीज़ों पे एक टैक्स लगता था जिसको हम बोलते हैं लग्जरी टैक्स। फिर आता है एंट्री टैक्स, इसको ऑक्ट्रॉय भी बोला जाता है, मतलब एक प्लेस से दूसरी प्लेस पे जब भी कुछ आने होते हैं, अ, बीच में कुछ ना कुछ इंटरवल रहता है, जैसे टोल टैक्सेस रहते हैं वैसे ही ऑक्ट्रॉय रहता है। Taxes on lotteries, betting and gambling. जब हम कोई भी गैम्बलिंग करते हैं तो उसकी वजह से अगर हम कुछ भी रकम जीतते हैं उसका एक हिस्सा गवर्नमेंट हमसे ले लेती है टैक्सेशन के रूप में, तो वो भी अब जीएसटी के नाम से ही जाना जाएगा। और अगेन इससे रिलेटेड भी कुछ सरचार्जेस और सेसेस होते हैं जो कि कंबाइन होके क्या बन गए हैं। यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं ये दोनों चीज़ें कंबाइन हो गई हैं, इन्होंने हाथ मिला लिया एंड then उन्होंने फॉर्म किया है हमारा GST, goods and services tax. And इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं जीएसटी के कॉन्सेप्ट के बारे में थोड़ा और इंटरेस्टिंग और अलग points. Okay, so what it says, GST comprises of central GST and state GST. जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया कि इसने बहुत सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस को अपने अंदर सबस्यूम कर लिया था और उन इनडायरेक्ट टैक्सेस में कुछ सेंट्रल टैक्सेस थे तो कुछ स्टेट टैक्सेस थे। By central tax we mean वो टैक्सेस जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इम्पोज किए होते हैं और उसका कलेक्शन भी वही करते हैं। और स्टेट टैक्सेस की जब बात होती है तो उनका इम्पोजिशन किसने किया हुआ है, स्टेट गवर्नमेंट्स ने किया हुआ है। तो ये बोलते हैं क्योंकि दोनों ही इंक्लूडेड थे तो मतलब ऐसा मानो कुछ मेजर पोर्शन उसमें, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट ले जाती थी, कुछ स्टेट गवर्नमेंट ले जाती थी। अब क्योंकि आपने दोनों को कंबाइन कर दिया है तो ऐसे में बाइफर्केशन कैसे होगा? सेंट्रल गवर्नमेंट कितना हिस्सा ले जाएगी, स्टेट गवर्नमेंट कितना ले जाएगी, उसको बोलेंगे कैसे, क्या नाम दिया जाएगा, तो उन सब चीज़ों पे बहुत सारे सवाल उठे। तो उन्होंने बोला एक हिस्सा रखते हैं हम सेंट्रल जीएसटी करके, सीजीएसटी बोलते हैं उसको, और दूसरा हिस्सा होता है हमारा state GST, that is SGST.
और अगर कभी मान लीजिए एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रांजैक्शन हो रही है तो उसको हम बोलेंगे इंटर जीएसटी, आईजीएसटी। तो ये तीनों वर्ड्स आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलेंगे। यहाँ ये बोलते हैं GST comprises of central GST and state GST, subsuming levies previously charged by central and state governments respectively. क्योंकि पुराने टैक्सेस स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा इम्पोज किए जाते थे, तो दोनों को कंबाइन करके हमने ये बना दिया है। फिर ये बोलते हैं GST, CGST and SGST is charged at each stage of value addition and the supplier offsets the levy of inputs in the previous stages. ये बोलते हैं ये भी बिल्कुल वैसे ही है कि हर एक स्टेज में आपसे टैक्स कलेक्ट किया जाएगा, लेकिन पिछले स्टेज में आप जो टैक्स पे करके आए हो इस स्टेज में उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल जाएगा, मतलब आईटीसी मिल जाएगा। कहने का मतलब है ये है, ये इंसान है, इसने दस रुपए टैक्स पे किया, ठीक है। अब ये नेक्स्ट इंसान इससे ये सामान खरीद रहा है और इसकी टैक्स लाइबिलिटी आ रही है बीस रुपए की, और इसने कितना पे किया था टैक्स, और सेम प्रोडक्ट की बात हो रही है, तो ये दस रुपए जो इसने पे किए हुए हैं ना, ये यहाँ पे डिडक्ट हो जाएँगे और अब इस इंसान को सिर्फ कितना रुपए पे करना पड़ेगा, दस रुपए टैक्सेशन पे करना पड़ेगा, क्योंकि दस रुपए का टैक्सेशन ऑलरेडी आप प्रीवियस पड़ाव में पे करके आ चुके हो, तो दोबारा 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 अगर पे करोगे तो वो तो कैस्केडिंग इफेक्ट हो जाएगा, वही हमें नहीं चाहिए, क्योंकि उसी को तो रिमूव करना था, तभी तो हमने जीएसटी लाया। तो इन्होंने बोला कि ये ट्वेंटी माइनस टेन हो जाएगा जो पुराने लेवल पे आप पे कर चुके हो, और finally you will have to pay only ten rupees taxation. The last dealer in the supply chain passes on the added GST to the consumer, making a making GST a destination based consumption tax. Okay, what it says कि ये ओरिजिन टैक्स नहीं है, ये वो टैक्स नहीं है जहाँ से प्रोडक्शन होता है वहीं पे लग जाता है, ये डेस्टिनेशन टैक्स है, मतलब लास्ट कंज्यूमर जब पहुँचता है वहाँ पे लगता है, कंजम्पशन वाली प्लेस पे लगने वाला टैक्स है ये, ये ओरिजिन वाला नहीं है। So it's called a destination tax. The provision of availing ITC, that is input tax credit, at each stage of value chain helps in avoiding the cascading effect. देखिए जो बात मैंने बोली वो यहाँ पे लिखी आ गई। क्या बोला था मैंने कि आईटीसी मिलने से क्या फायदा होता है कि कैस्केडिंग इफेक्ट खत्म हो जाता है, क्योंकि कैस्केडिंग इफेक्ट क्या बोलता है, टैक्स पे टैक्स लगना, टैक्स पे टैक्स लगना। बट आपको पिछले लेवल के टैक्स का अब रिलैक्सेशन भी तो मिल रहा है। इस लेवल पे आप कितना पे कर रहे हो, सिर्फ दस रुपए कर रहे हो ना, जबकि एक्चुअली आपकी लाइबिलिटी कितनी आई थी, बीस आई थी। अगर आप बीस पे करते थे ना, वो होता कैस्केडिंग इफेक्ट, क्योंकि ऑलरेडी पे करके आए हो फिर दोबारा से कर रहे हो, तो ये हो गया कैस्केडिंग इफेक्ट। लेकिन यहाँ पे आप ऐसा नहीं कर रहे हो, बीस में से आपने माइनस किया पुराने वाले लेवल का टैक्स और यहाँ पे सिर्फ आप दस रुपए पे कर रहे हो, सो ये कहीं ना कहीं आपके कैस्केडिंग इफेक्ट को डिक्रीज या फिर ख़त्म करने का काम कर रही है।
सो GST में बेसिकली यहाँ पे हमने क्या क्या पढ़ा है? यहाँ हमने पढ़ा है कि सेंट्रल जीएसटी होता है, स्टेट जीएसटी होता है। क्यों होता है ये दोनों? क्योंकि सेंट्रल के कुछ टैक्सेस को रिमूव करके और स्टेट के कुछ टैक्सेस को रिमूव करके हमने एक कंबाइंड जीएसटी बनाया है। उसके बाद ये बोलता है कि भैया आप बताइए ये डेस्टिनेशन टैक्स है, मतलब ये ओरिजिन बेस्ड नहीं है, मतलब ये कहाँ पे चार्ज किया जाएगा? वो कंजम्पशन वाले प्लेस पे जहाँ पे एक्चुअली प्लेस, जहाँ पे एक्चुअली गुड्स भेजे जा रहे हैं। और जितनी बार भी जितने लेवल्स पे टैक्सेशन लिया है ना, लास्ट में जाके उसका आईटीसी ज़रूर मिल जाएगा, उसका क्रेडिट ज़रूर मिल जाएगा और इससे प्राइजेस क्या हो जाएंगे गुड्स के, सस्ते हो जाएंगे। हमने पढ़ा था ना कैस्केडिंग इफेक्ट में कि कैस्केडिंग इफेक्ट में क्या होता है, गुड्स के प्राइजेस बढ़ जाते हैं, इन्फ्लेशनरी प्राइजेस हो जाते हैं, राइट? पढ़ा था कि नहीं? अब यहाँ पे ये बोलते हैं क्योंकि जीएसटी का मोटिव यही था कि हमें कैस्केडिंग इफेक्ट को हटाना था, तो as a result of its tax पे टैक्स जो जा रहा था वो तो हमने हटा दिया, जिसकी वजह से prices of the goods will decrease and as a result of its consumer भी हैप्पी, आप भी हैप्पी और गवर्नमेंट भी हैप्पी, क्योंकि उनको रेवेन्यू मिल रहे हैं, आपके पास कंज्यूमर्स आ रहे हैं और कंज्यूमर को सस्ते दामों पे सामान मिल रहा है। तो इस तरह से ये तीनों चीज़ें हेल्प करती है हमारी कहीं ना कहीं। एंड इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कि किस तरह से जीएसटी कंज्यूमर्स को इन्फ्लुएंस करने वाला है। ओके, हमने स्टार्टिंग में ही बात करी कि जीएसटी से हमारी एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, जिसमें हमने पढ़ा कि मैन्युफैक्चरर, कंज्यूमर, इन्वेस्टर सबके लिए एक फ़ायदेमंद डील होने वाली है। लेकिन यहाँ हम स्पेसिफिकली बात करेंगे कि कैसे citizens will get empowered because of GST. So यहाँ पे कुछ पॉइंट्स में बातें बोली गई हैं। फर्स्ट ये बोलता है reduction in overall tax burden. ये बोलता है भैया जो टैक्स भर भर के हमें पे करना पड़ता था, कहीं ना कहीं वो थोड़ा कम हो गया है। झोली भर के टैक्स ना पे करके हम मुट्ठी भर टैक्स पे करते हैं अब गवर्नमेंट को, तो इससे अच्छा और क्या हो सकता है। जो प्राइस, जो कैस्केडिंग इफेक्ट की वजह से आपको बीस बीस तीस तीस रुपए में चीज़ें मिलती थी, आजकल दस पंद्रह में मिलेंगी। किसके मतलब अच्छी बात है ऑब्वियसली। तो यहाँ पे आपका ओवरऑल टैक्स बर्डन जो है वो कम हो गया है। नो हिडन टैक्सेस, ये बोलते हैं यार पहले क्या होता था, हम कहीं जाते थे, कोई भी इंसान ना किसी भी नेचर का टैक्स उठा के हमारे ऊपर लगा देता था, मतलब हमें पता ही नहीं होता था और हम भी पे करके आ जाते थे। अब यहाँ पे हमें एटलीस्ट ये तो पता है कि इनडायरेक्ट टैक्स मतलब जीएसटी, उसके अलावा कोई किसी भी नेचर का और टैक्स नहीं लगा सकता। तो यहाँ पे अब आपके साथ जो लूटमार हुआ करती थी पहले, वो ख़त्म हो गई है कहीं ना कहीं। फिर it says development of a harmonized national market for goods and services. ये बोलते हैं पहले क्या होता था, इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन होने में इतनी चिक-चिक होती थी, लोगों के इतने मसले हो जाते थे, लेकिन यहाँ पे जीएसटी ने उसे भी कम कर दिया है। क्योंकि देखिए पहले हुआ करता था वैट, जो कि स्टेट टैक्स काइंड ऑफ माना जाता था, हर स्टेट में आ, अलग रूल्स चलते थे उसके। अब एमपी से गुड्स ले जाने हैं राजस्थान, वहाँ पे कुछ अलग सिनेरियो है, यहाँ पे कुछ अलग सिनेरियो है। तो ऐसे में बहुत चिक-चिक होती थी कि यार कैसे करेंगे मैनेज। मतलब आपको ना सिर्फ अपने स्टेट के रूल्स पता होने चाहिए, आपको अपने उन स्टेट्स के भी रूल्स पता होने चाहिए जिनके साथ आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो। तो बहुत ही ज़्यादा हेडेक देने वाली चीज़ हुआ करती थी। लेकिन क्योंकि अब जीएसटी आ गया है, चीज़ें यूनिफॉर्म हो गई हैं, as a result of which यहाँ पे आपको इंटर स्टेट सर्विसेज देने में ज़्यादा तामझाम नहीं फील होता है। फिर ये बोलते हैं higher disposable income in hand, education and essential needs. ये बोलते हैं डिस्पोजेबल इनकम होती है मतलब जो फाइनली आपके हाथ में बचती है सारे एक्सपेंडिचर्स पूरा करने के बाद, जिनको आप उड़ा सकते हो काइंड ऑफ, ठीक है। तो ये बोलते हैं अब क्योंकि आपका टैक्सेशन बर्डन कम हो गया है, क्योंकि हर चीज़ आपको सस्ते मिलने लग गई है, तो अब आपके पास जेब खर्ची बच जाएगी। पहले दस हज़ार रुपये में आप एक एक हज़ार रुपये बचा पाते थे, अब आप तीन से चार हज़ार रुपये बचा लेंगे, तो आपकी हायर डिस्पोजेबल इनकम निकल के आएगी कहीं ना कहीं वहाँ से। फिर ये बोलते हैं customers to have wider choice. ये बोलते हैं आप कस्टमर्स के पास वाइडर चॉइस है। क्यों? इसको एक इनडायरेक्ट वे में ऐसे भी ले सकते हैं कि देखिए, पहले बेचारे कस्टमर के हाथ में बचती थी चार रुपये, तीन रुपये, उसमें क्या खरीदोगे? उसमें डेयरी मिल्क तो नहीं आएगी, उसमें तो वो टॉफ़ी ही आएगी ना। बट अब तुम्हारे पास दस दस रुपये बचने लगे हैं, तो तुम पाँच सात रुपए की डेयरी मिल्क भी तो खरीद सकते हो। तुम्हारी चॉइस थोड़ी सी वाइडर हो गई है, इस पर्सपेक्टिव से लिया जा सकता है इस पॉइंट को। फिर ये बोलते हैं इंक्रीज इकोनॉमिक एक्टिविटी। ये बोलते हैं चीज़ें सस्ती होने लगी हैं, पैसे बचने लगे हैं, लोगों के हाथ में डिस्पोजेबल इनकम बढ़ गई है। As a result of which हर एक इंसान अब इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ करना स्टार्ट कर देगा, बेचना, खरीदना, ये करना, वो करना, buying, selling, everything. More employment opportunities. एक तो भैया जीएसटी में लगा लो, जीएसटी की वजह से कितने सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल गई होगी। उसके बाद आपने मैन्युफैक्चरिंग सिंप्लीफाई कर दिया है, तो और ज़्यादा मैन्युफैक्चरर्स आएंगे, और ज़्यादा एंटरप्राइजेस खुलेंगी, और ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ेंगी। तो ऐसे हम क्या कर रहे हैं, सिटीजन्स का भला कर रहे हैं थ्रू what, GST. सो हमने क्या क्या देखा यहाँ पे, हमने ये देखा कि जीएसटी की वजह से ओवरऑल इकोनॉमी में बहुत सारे चेंजेस आ रहे हैं और कुछ चेंजेस और भी आने वाले हैं फ्यूचर डेज में, क्योंकि जिस तरह से चीज़ें चल रही हैं। एक्चुअली जब जीएसटी आया था तो इंडियन क्राउड ने उसे पॉजिटिविटी के साथ नहीं लिया था, बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट हुए थे, बहुत ज़्यादा नाम डिस्कशन डिबेट्स हुई थी इस चीज़ पे, और उसके बाद फाइनली हमें समझ में आया कि भैया अपनी तो चलनी नहीं है, गवर्नमेंट ने लगा दिया तो अपन को फॉलो करना पड़ेगा। तो फिर हमने इसको पढ़ना स्टार्ट कर दिया, रिसर्च करना स्टार्ट कर दिया, और आहिस्ता आहिस्ता हमें लगा यार कहीं ना कहीं हमारे फ़ायदे की ये डील है ये। तो फिर वही सब चीज़ें हैं कि आहिस्ता आहिस्ता वी आर रियलाइजिंग कि किस तरह से, मतलब किस किस तरह से इससे हमें बेनिफिट मिलने वाला है। बट क्योंकि अभी जीएसटी अपने इनिशियल फेज में ही है, तो as a result of it चीज़ों को एग्जीक्यूट होने में या चीज़ों को नज़र आने में टाइम लगेगा। So you will have to give this time to government, तभी आपको समझ में आएगा कि ये अच्छा इनिशिएटिव था या नहीं था।
And इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं कुछ फैक्ट्स के बारे में जीएसटी के। ओके, सो अभी तक हमने जीएसटी का इंट्रो देखा, अभी तक हमने ये पढ़ा कि जीएसटी कैसे आई, उसका मतलब उसने कौन-कौन से टैक्सेस को अपने अंदर सबस्यूम किया। उसके अलावा हमने पढ़ा कि कैसे ये सिटीजन्स को एम्पावर करने वाली है। अब हम कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं जीएसटी के। Okay, what it says, GST aims to subsume a plethora of taxes into one single tax across the country. ये बोलते हैं बहुत सारे टैक्सेस को कंबाइन करके एक टैक्स बना के हम दे रहे हैं हमारी कंट्री में लोगों को across the country and make goods uniformly priced across the India. ये बोलते हैं देखिए पहले अलग-अलग तरह के टैक्सेस हुआ करते थे, जो कुछ स्टेट के हुआ करते थे, कुछ सेंट्रल के। सेंट्रल वाले तो पूरे इंडिया में एक जैसे होते थे, लेकिन स्टेट वाले तो वेरी करते थे ना स्टेट टू स्टेट। तो किसी स्टेट में वो चीज़ सस्ती होती थी, किसी स्टेट में वो चीज़ महँगी होती थी। बट क्योंकि अब जीएसटी आ गया है तो चीज़ें यूनिफॉर्म हो गई हैं। अब जो इस स्टेट में जितने रुपए का मिलेगा वही दूसरे स्टेट में उतने रुपए का मिलेगा। तो इन्होंने कहा कि हमने सारे टैक्सेस को रिमूव करके, इनडायरेक्ट नेचर के maximum taxes I should say को रिमूव करके एक टैक्स बना दिया है, जिससे आपको फ़ायदा ये होगा कि आपको हर एक प्राइस गुड्स का सेम मिलेगा हर एक लोकेलिटी में, हर एक एरिया में, हर एक स्टेट में, जो कि पहले नहीं हुआ करता था। फिर ये बोलता है with the implementation of GST luxury goods have become costlier while items of mass consumption have become cheaper. ये बोलते हैं हाउ स्वीट. इन्होंने क्या किया, जो लग्जरियस आइटम थी ना, जो वैसे ही अपन अफोर्ड नहीं कर सकते थे, जो वैसे ही अपन ले नहीं पाते थे, उन सबको महँगा बना दिया। मतलब आप अगर कभी उम्मीद रखते भी मैं बीएमडब्ल्यू में घूमूँगा, तो वो सपना जो था वो आपका जीएसटी ने तोड़ दिया, ठीक है। लेकिन ये बोलते हैं मास कंजम्पशन में जो ऑलरेडी आप खरीद पा रहे थे और आपका इस्तेमाल भी होता है डेली बेसिस पे, उन सबको इन्होंने हटा के क्या कर दिया है, और सस्ता बना दिया है। So what they are trying to say is कि पहले जो चीज़ें महँगी हुआ करती थी उनको हमने और महँगा कर दिया है, और जो चीज़ें पहले ही थोड़े सही दामों पे हुआ करती थी हमने उन्हें और सस्ता बनाने की कोशिश की है। सो, सस्ती चीज़ें इस्तेमाल करो, बड़ी-बड़ी चीज़ों के सपने देखना छोड़ दो, काइंड ऑफ ये बोलना चाह रहे हैं। बट ऑब्वियसली आपका पर्सनल चॉइस है, अगर आपको मर्सिडीज़ या बीएमडब्ल्यू ही चाहिए तो वही चाहिए भैया, क्या दिक्कत है। GST is not taxation at source. ये बोलते हैं ये ओरिजिन वाला टैक्सेशन नहीं है कि भैया जहाँ पे प्रोडक्शन होएगी वहीं पे इस्तेमाल हो रहा है, ये ऐसा टैक्स नहीं है। ये किस नेचर का टैक्स है, ये उस नेचर का है कि ये डेस्टिनेशन पे ही पे होता है, जहाँ पे इसकी डेस्टिनी लिखी हुई है, जहाँ पे इसका कंजम्पशन होने वाला है, वहाँ पे जाके इस पर्टिकुलर टैक्स को पे किया जाता है, जिसको हम बोलते हैं डेस्टिनेशन टैक्स।
फिर इनका कहना है Indian GST will have a mechanism of matching of invoices. Okay, एक चीज़ ये बहुत अच्छी करते हैं क्योंकि इनको ट्रांसपेरेंसी लानी थी, इनको करप्ट प्रैक्टिसेस को डिक्रीज करना था, इनको जो ये बीच में झोलमाल होते हैं, टैक्स इवेजन होते हैं, उन सब चीज़ों को ख़त्म करना था। तो what they did कि इन्होंने इनवॉइसेस को ना मैच करना स्टार्ट कर दिया। अब देखिए, दुकानदार आपको इनवॉइस देता है, आप वो इनवॉइस कहीं लगाते हैं, तो अब यहाँ पे दुकानदार वाला इनवॉइस और आपके वाला इनवॉइस मैच किया जाएगा और जो झोलमाल किया होगा किसी भी पार्टी ने, या तो शॉपकीपर ने या आपने, वो एकदम से सामने आ जाएगा, जिसकी वजह से ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज होगी, जिसकी वजह से करप्ट प्रैक्टिसेस कहीं ना कहीं डिक्रीज होगी। फिर ये बोलता है the goods and services tax network is a self regulating mechanism which not only checks tax, uh, tax fraud and tax evasion but also brings in more and more businesses into the formal economy. ये बोलते हैं भैया ना तो हम सिर्फ फ्रॉड को कम करने की कोशिश कर रहे हैं, ना तो हम सिर्फ टैक्स इवेजन को कम करने की कोशिश कर रहे हैं, but at the same time हम ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेसेस को फॉर्मल इकोनॉमी का पार्ट बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि अभी तक किसका पार्ट थी, अनऑर्गेनाइज सेक्टर का पार्ट थी, जिसको हम काउंट ही नहीं करते थे अपनी इकोनॉमी में। वो चीज़ हटा के हम अब क्या कर रहे हैं, हमारी फॉर्मल इकोनॉमी में इन सारे बिजनेसेस को, छोटे-मोटे बिजनेसेस को सबस्यूम कराने की कोशिश कर रहे हैं। एंड इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं एक ऐसे मेजर के बारे में जो जीएसटी में, जब जीएसटी इंट्रोड्यूस किया था तो उस टाइम पे खास ध्यान रखा गया था इस चीज़ का। So what it says, anti profiteering measure, ये बोलता है it's a measure that is one of the key features of the recently implemented GST law. ये बोलता है अभी जो जीएसटी नया नया आया है ना, उसका one of the key features है हमारा ये एक पर्टिकुलर मेजर। अब इसमें है क्या ऐसा जो हम इतना की फीचर की फीचर कर रहे हैं? ये बोलता है these features prevent entities from making excessive profits. इनका बहुत सिंपल वे में कहना है कि जब हमने जीएसटी इंट्रोड्यूस किया था ना, तो हमने एक मोटिव ध्यान में रखा था कि हमारे कस्टमर्स तक सस्ते दामों पे गुड्स पहुँच जाने चाहिए। हमारा मोटिव क्या था कि सस्ते दामों पे कम प्राइजेस में गुड्स पहुँच जाने चाहिए कस्टमर्स तक, ठीक है। लेकिन जीएसटी आया, लोगों को समझ में आया कम कॉस्ट में काम चल रहा है, उन्होंने अपना प्रॉफिट मार्जिन ऐड करना शुरू कर दिया, या फिर हमें उम्मीद थी कि वो ऐसा कर सकते हैं, तो उस चीज़ को डिक्रीज करने के लिए हमने पहले से ही ये मेजर तैयार कर लिया था कि भैया हमें चाहिए कि एंटिटीज बिना मतलब का प्रॉफिट चार्ज ना करें किसी भी प्रोडक्ट पे और सस्ते दामों पे कोशिश करें गुड्स पहुंचाने की कस्टमर्स तक। Since the GST along with the input tax credit is eventually expected to bring down prices, GST और आईटीसी दोनों की कॉन्सेप्ट से हम चाहते थे कि प्राइसेस क्या हो, गुड्स के नीचे आए, कम हो।
National Anti-Profiteering Authority is to be set up to ensure that the benefit accrued to the entities due to reduction in cost is passed on to the consumer. ये बोलते हैं भैया इस चीज़ के लिए हमने एक अलग से अथॉरिटी भी बना दी है, मतलब ये चीज़ इंश्योर करने के लिए कि कोई भी बिजनेसमैन ऐसा काम ना करे कि गुड्स जो कस्टमर्स तक पहुँच रहे हैं वो महँगे दामों पे पहुँचे, तो उसके लिए हमने एक अथॉरिटी बना दी है जो चेक करती है, मॉनिटर करती है, सुपरवाइज करती है। Okay, also entities that hike rates inordinately citing GST as the reason will be checked by this body. ये बोलते हैं देखिए अब कस्टमर ना दो तरह के होते हैं, एक तो बहुत नॉलेजेबल कस्टमर होते हैं जिनको सारी बात की नॉलेज होती है, और एक ऐसे कस्टमर होते हैं जिनके पास ज़्यादा नॉलेज नहीं होती, जो बस चीज़ें जो हो रही होती हैं आसपास उसके साथ चलते रहते हैं। अब नॉलेजेबल कस्टमर तो कोई भी आइटम खरीदेगा तो हमेशा चेक करेगा कि कितना टैक्सेशन लगाया है, क्या लगाया है, क्या नहीं किया, क्या किया है। लेकिन जो नॉलेजेबल नहीं होते, जो इन सब चीज़ों के ध्यान नहीं देते, जो इग्नोरेंट होते हैं, निगलेक्ट करते हैं इन सब चीज़ों को, वो नहीं देखते कि भैया कितना जीएसटी लगा है, वो तो बस प्राइस पे करके आ जाते हैं। तो ये बॉडी जो, ये अथॉरिटी जो हमने बनाई है, ये चेक करेगी कि जीएसटी के नाम पे कोई भी एंटिटी ज़्यादा प्रॉफिट चार्ज ना करे। मतलब मान लीजिए दस रुपए किसी भी चीज़ का प्राइस बन रहा था, ठीक है, अब आप उसके ऊपर पाँच रुपए छः रुपए जीएसटी लगा के दिखा रहे हो कि भैया ये सोलह सत्रह रुपए की आइटम है, तो ऐसी चीज़ ना हो। अगर जीएसटी दो रुपए लग रहा है तो दो रुपए ही लो उनसे, बारह का प्राइस दिखाओ। ये चीज़ इंश्योर करना इस पर्टिकुलर अथॉरिटी का काम है। सो, इनका मेन मोटिव जीएसटी लाने का यही था कि गुड्स सस्ते दामों पे कस्टमर तक पहुंचे। तो आज ये आपसे सिर्फ इतना एक्सपेक्ट करते हैं कि जो गुड्स बनाए गए हैं मैन्युफैक्चरर द्वारा, वो उस पर ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाने का या प्रॉफिट कमाने का काम ना शुरू करें और जितने का बनता है काइंड ऑफ उतना ही पे करें। जीएसटी के नाम पे लोगों को गुमराह ना करें, ये चीज़ इंश्योर करना इस पर्टिकुलर अथॉरिटी का काम है और इस मेजर में भी हम यही सब चाहते हैं। सो बेसिकली हम क्या चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि प्राइजेस कम रहें ताकि कस्टमर संतुष्ट रहें, लेकिन आप अगर जीएसटी के नाम पे उन्हें पागल बनाते रहेंगे तो ये अथॉरिटी आपको पिनल प्रोविजन के साथ पनिश करेगी। एंड इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं की फीचर्स ऑफ जीएसटी के बारे में। मैम और कितना पढ़ेंगे जीएसटी को, तो बेटा अभी बहुत पढ़ेंगे जीएसटी के बारे में। जीएसटी एक ऐसी चीज़ है जो चार पांच वीडियोस में कवर नहीं हो सकती। अभी मैं जो आपको दे रही हूँ ना, जो बता रही हूँ ना, सिर्फ इंट्रोडक्शन है ये भी। इसके बाद जीएसटी में इतना वास्ट स्कोप है, इतना वास्ट स्कोप है कि आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। आप खुद सोचिए, सत्रह टैक्सेस को हटा के कहीं अगर एक टैक्स आया है तो वो कितना इंपॉर्टेंट होगा।
बोलते हैं ना बहुत सारे बुरे लोग मरते हैं तो एक चुड़ैल पैदा होती है, तो मतलब वो चुड़ैल कितनी पावरफुल होती है, वो बहुत सारे बुरे लोग की पावर कंबाइन होकर उस चुड़ैल में आती है। तो बिल्कुल इसको नेगेटिव में नहीं बोलना, जीएसटी को चुड़ैल नहीं बोलना है, नो। पर ये क्या है, ये बहुत सारे टैक्सेस को रिप्लेस करके आई हुई है। As a result of it ये बहुत पावरफुल और बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत वास्ट चीज़ है। सो अभी बहुत कुछ पढ़ेंगे इसके बारे में। ये बोलते हैं the territorial spread of GST is whole in the eye. ये बोलते हैं भैया ये पूरी कंट्री के ऊपर एप्लीकेबल होती है, चाहे उसमें जम्मू एंड कश्मीर को भी क्यों ना ले लो। अब हम जम्मू एंड कश्मीर को इतना अलग क्यों ट्रीट करते हैं, उसके रीजंस तो बहुत सारे हैं, पॉलिटी में आपने पढ़े भी होंगे। लेकिन सिंपल सी बात ये बोलती है कि पहले बहुत सारे टैक्सेशन में हम जम्मू एंड कश्मीर को रिलैक्सेशन दे देते थे, वो चीज़ अभी हमने नहीं दी है। अब जीएसटी एप्लीकेबल होगा तो जम्मू एंड कश्मीर पे भी होगा, ठीक है। Second, they say GST is applicable on supply of the goods or services as against the present concept of tax on the manufacture or sale of the goods on the provision of services. So what they say कि जीएसटी जब लगता है वो किस पे लगता है, सप्लाई पे लगता है, गुड्स और सर्विसेज की जब भी सप्लाई होती है उस चीज़ पे लगता है। और ये किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है, ये डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है। ये तो हमने बहुत बार पढ़ लिया, अब तो आपको रट गया होगा कि GST is a destination tax, GST is a destination based tax, क्योंकि ये ओरिजिन पे नहीं लगता, ये कहाँ लगता है, डेस्टिनेशन पे लगता है। फिर ये बोलता है import of goods and services is treated as inter state supplies and would be subject to IGST in addition to the applicable custom duties. ये बोलते हैं जब हम गुड्स बाहर से मंगवाते हैं उस सिनेरियो में हम उसे ट्रीट करते हैं इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन। तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था जब सेंट्रल की बात हो तो सेंट्रल जीएसटी, जब स्टेट की बात हो तो स्टेट जीएसटी, लेकिन जब एक स्टेट से दूसरे स्टेट की बात है या सेंट्रल से स्टेट की बात है तो वो क्या होती है, आईजीएसटी, इंटर स्टेट जीएसटी। तो ये बोलते हैं इम्पोर्ट ऑफ गुड्स को भी हम वही ट्रीट करते हैं, उसको भी हम उसी से लिंक करते हैं। फिर they say CGST, SGST and IGST are levied at rates mutually agreed by the center and the states. ये बोलते हैं देखिए यार, पुराने जो टैक्सेस थे कुछ सेंटर से बिलोंग करते थे, कुछ स्टेट से बिलोंग करते थे, बट क्योंकि अब जीएसटी दोनों से ही बिलोंग करता है, दोनों को ही मिला के बना हुआ है, तो दोनों को हर एक पॉइंट पे अग्री करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं अगर बोलूँ मैं स्टेट हूँ, कोई और सेंट्रल है, मैं बोलूँ मुझे पाँच परसेंट चाहिए, वो बोले छः परसेंट चाहिए, क्या म्यूचुअल अग्रीमेंट हो पाएगी? क्या हम ऐसे में टैक्स इंट्रोड्यूस कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में ये बोलते हैं कि आपको म्यूचुअली अग्री करना पड़ेगा, सेंट्रल और स्टेट को म्यूचुअली अग्री करना पड़ेगा। और उन्होंने ऐसा किया भी जब they decided कि प्राइजेस इतने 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 होने चाहिए, रेट्स इतने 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 होने चाहिए टैक्सेशन के, तो उन्होंने म्यूचुअली अग्री किया उस चीज़ से, उसके बाद ही उसे इंट्रोड्यूस किया।
There are four tax slabs, namely 5%, 12%, 18%, 28%. ये बोलते हैं चार स्लैब्स स्लैब्स हैं हमारे, रेट्स हैं चार टैक्सेशन के। किसी गुड्स पे पाँच परसेंट लगता है, किसी गुड्स पे बारह परसेंट लगता है, किसी पे अठारह लगता है, और सबसे महँगी लग्जरी आइटम्स जो मैंने आपको बताई थी जो और महँगी हो गई हैं, वो क्यों हो गई हैं? क्योंकि उस पर अट्ठाईस परसेंट लगता है। तो जो लग्जरियस आइटम्स थी वो और महँगी हो जाएँगी, कितने परसेंट? अट्ठाईस परसेंट। सो ये टैक्सेशन भी उसका पार्ट बन जाएगा। फिर ये बोलते हैं exports and supplies to SEZ. SEZ is what? Special economic zones. I hope आपको इसकी कॉन्सेप्ट पता होगी, नहीं पता तो मैं इंट्रो में आपको बता देती हूँ। स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स वो जोन्स होती हैं जहाँ पे जितने भी गुड्स प्रोड्यूस होते हैं वो एक्सपोर्ट पर्पस के लिए इस्तेमाल होते हैं, वो कंट्री में डोमेस्टिक इस्तेमाल में नहीं आते हैं। सो, इनको बेसिकली एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए ही बनाया गया था और उनके यहाँ पे जितनी भी सप्लाईज होती हैं वो ज़ीरो रेटेड होती हैं, मतलब वो ज़ीरो परसेंट पे कंसिडर की जाती हैं। There are various modes of payment of the tax available to the taxpayer including internet banking. ये बोलते हैं भैया लास्ट में तुम्हें पेमेंट करनी है ना बीइंग अ टैक्स पेयर, किसी भी वे से करो, हमें मतलब नहीं है, हमें सिर्फ पैसे से मतलब है। तुम पेटीएम कर रहे हो तो पेटीएम कर दो, आरटीजीएस कर रहे हो तो आरटीजीएस कर दो, पेटीएम नहीं, वो भावनाओं में निकल गया। लेकिन इन्होंने बस इतना बोला है कि इंटरनेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं, डेबिट क्रेडिट कार्ड से भी कर सकते हैं, एनईएफटी से भी कर सकते हैं और आरटीजीएस से भी कर सकते हैं। एंड इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं जीएसटी काउंसिल के कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। ओके, जीएसटी काउंसिल कैसे बनता है, कैसे पेश किया जाता है, कैसे वो डिसीजन मेकिंग करता है, वो सब तो सेकेंडरी बात है, लेकिन उसके अंदर आता कौन कौन है पहले वो भी तो डिसाइड करना है। अब आपका क्वेश्चन होगा मैम ये तो समझ में आ रहा है, ठीक है कि डिसाइड करना है, ये करना है, लेकिन जीएसटी काउंसिल है क्या, क्यों है एग्जिस्टेंस में, क्या करेगा क्या नहीं करेगा, हम क्यों पढ़ रहे हैं इसकी कॉन्स्टिट्यूशन? तो इन सारे क्वेश्चंस का आपको आंसर मिलेगा हमारी फ्यूचर वीडियोस में। फिलहाल आप ऐसा समझ लीजिए जो करता धरता होता है, जो सारी चीज़ें डिसाइड करता है जीएसटी के रिगार्डिंग, वो है हमारा जीएसटी काउंसिल और उसका कॉन्स्टिट्यूशन बिल्कुल इसी वे में होता है, उसमें कौन कौन आता है कौन नहीं आता है वो सारा यहाँ लिखा हुआ है। सो एक बार पढ़ लेते हैं इसे। ये बोलते हैं इसका जो चेयरपर्सन है, मतलब जो हेड है, वो कौन होगा हमारा? फाइनेंस मिनिस्टर। अब क्वेश्चन आएगा ma'am finance minister of centre और स्टेट, तो बेटा ज़्यादा बड़ा कौन है? ज़्यादा बड़ा है सेंटर वाला, तो finance minister of central government. So basically finance minister हमारे यहाँ का क्या बनेंगे? जीएसटी काउंसिल के कर्ता धर्ता मतलब चेयरपर्सन बनेंगे।
ये बोलते हैं उनके नीचे वाइस चेयरपर्सन कौन बनेगा मैम? तो vice chairperson is to be chosen amongst the ministers of state government. ये बोलते हैं चेयरपर्सन तो हमने सेंट्रल बना दिया, अब स्टेट वाले चुप थोड़ी ना बैठेंगे, वो बोलेंगे भैया हमारे वाले बंदे को भी तो कोई पोजीशन दो हाई लेवल की। तो वाइस चेयरपर्सन हमने किसको बना दिया? स्टेट के फाइनेंस मिनिस्टर्स में से किसी एक को। फिर ये बोलते हैं मेंबर्स कौन-कौन बनेंगे, मतलब क्योंकि ये काउंसिल बन रही है ना, चेयरपर्सन वाइस चेयरपर्सन तो समझ में आ गया, लेकिन मेंबर्स कौन-कौन से रहेंगे? तो मेंबर्स बेटा यहाँ पे बनेंगे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का, जो हमारे सेंट्रल फाइनेंस के मिनिस्ट्री के बंदे हैं वो, और जितने भी स्टेट के हमारे टैक्सेशन या फाइनेंस मिनिस्टर्स हैं वो सारे मिलके हमारे जीएसटी काउंसिल का पार्ट बनेंगे। अब क्यों? क्योंकि ये बात हो रही है टैक्सेशन के बारे में। टैक्सेशन मतलब फाइनेंस, फाइनेंस मतलब ये मिनिस्टर संभालते हैं ये सारे पोर्टफोलियोज, तो भैया इन्हीं को तो बिठाएंगे, जिसके पास नॉलेज होगी वही तो जाके बैठेगा। टेक्सटाइल मिनिस्टर को तो नहीं बिठा सकते ना यहाँ पे, जिसके पास फाइनेंस की नॉलेज होगी उसी को बिठाना पड़ेगा, तो उन मेंबर्स को बिठा दिया हमने। Quorum is 50% of the total members. Ma'am quorum क्या होता है? तो बेटा कोरम मतलब उस मीटिंग को जो, जो ये हेल्ड हो रही है उसमें कितने लोग मिनिमम आने चाहिए to start that meeting is quorum. मान लीजिए 100 बच्चों की क्लास है, सिर्फ 2 बच्चे आए हैं उस दिन, बाकी सबने जीडी मारी है, तो क्या टीचर पढ़ाता है इस क्लास को? नहीं। लेकिन 60 बच्चे आए हों, 40 नहीं आए हों, तो टीचर पढ़ाता है कि नहीं पढ़ाता? पढ़ाता है ना। तो कोरम मतलब मिनिमम इतने लोग तो चाहिए ही चाहिए आपको मीटिंग स्टार्ट करने के लिए। अगर उतने लोग नहीं आते हैं तो मीटिंग स्टार्ट नहीं होती, मीटिंग पोस्टपोन हो जाती है यूजुअली। तो ये बोलते हैं 50% मेंबर्स का कोरम बनता है यहाँ पे। States have 2/3 weightage and state has one, uh, center has 1/3 weightage. ये बोलते हैं स्टेट वालों की कितनी हिम्मत बनती है बोलने की? 2/3, और सेंटर की कितनी बनती है? 1/3। Decision is taken by 75 majority. ये बोलते हैं भैया यहाँ पे सिंपल मेजॉरिटी से डिसीजन नहीं लिया जाता, सिंपल मेजॉरिटी मतलब 51%, यहाँ पे चलती है special majority, that is 75% majority चलती है। फिर ये बोलते हैं the council shall make recommendations on everything related to GST including rules and rates etcetera. ये बोलते हैं, मैंने आपको बताया था करता धरता जीएसटी के बारे में सारी डिसीजन मेकिंग पावर किसकी होनी चाहिए, वो होती है जीएसटी काउंसिल की। तो ये बोलते हैं ये सारे मेंबर्स जो बैठ रहे हैं जीएसटी काउंसिल फॉर्म कर रहे हैं, मीटिंग्स हेल्ड कर रहे हैं, वो सब क्या कर रहे हैं, वो रूल्स एंड रेगुलेशंस बना रहे हैं, वो करता धरता है, वो सारी चीज़ों में अपना रिकमेंडेशन दे रहे हैं। सो ये थे कुछ पॉइंट्स किसके बारे में, जीएसटी काउंसिल के बारे में। I hope आपको समझ में आए होंगे। इनकेस अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप magnet brains डॉट कॉम पे जाके नोट्स भी ले सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको एक और इनिशिएटिव के बारे में बताना चाहती हूँ Magnet Brains का, that is Magnet Brains plus.
ये एक नई चीज़ है जो कि Magnet Brains ने स्टार्ट की है। इसमें तीन लेवल्स हैं, गोल्ड, सिल्वर एंड डायमंड। इसमें हर लेवल में अलग-अलग असिस्टेंस प्रोवाइडेड है आपको। आप अपने रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग कोई भी लेवल चूज़ कर सकते हैं। फ़ायदा ये होगा कि आप घर बैठे-बैठे ही पूरी सी क्लासेस तो आपने पूरी ले ली हैं यूट्यूब वीडियो से, लेकिन जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं जो कहीं ना कहीं आपने मिस की हैं सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई के चक्कर में। एंड इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं क्रेडिट नोट के बारे में। ओके, सो क्या है ये? एक्चुअली हम कुछ टर्म्स के बारे में पढ़ रहे हैं जो कि ट्रांजैक्शंस में कई बार इस्तेमाल होते हैं और इनके बारे में जानना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इससे क्वेश्चंस आते हैं एमसीक्यू पैटर्न के या फिर शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं। छः सात टर्म्स पढ़ेंगे हम ऐसी एक एक करके। फर्स्ट हम स्टार्ट कर रहे हैं क्रेडिट नोट से। ये बोलता है it's a monetary instrument issued by the seller. मतलब कौन इशू कर रहा है? जो गुड्स बेचता है वो इंसान इशू कर रहा है। That allows a buyer to purchase any item और सर्विस ऑन अ फ्यूचर डेट। जो कि बायर को जो सामान खरीदता है उसको ये एक ऑप्शन देता है कि फ्यूचर डेट पे आप कभी आना और कोई भी सामान हमसे परचेज कर लेना। सो, मतलब ये क्या है कि एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कि सेलर द्वारा इशू किया जाता है, किसके लिए? बायर के लिए। क्यों किया जाता है? ताकि बायर को ये ऑप्शन मिले कि फ्यूचर डेट पे कभी भी आप आके यहाँ से ये सब चीज़ें कलेक्ट कर लेना। Okay, second it says it is issued by a seller as a goodwill gesture for the sales return. ये एक्चुअली सेल्स रिटर्न के टाइम पे इस्तेमाल होता है। सेल्स रिटर्न जब भी होती हैं तो सेलर अपनी तरफ से एक गुडविल जेस्चर देता है कि भैया कोई बात नहीं, तुम्हें हमारा गुड ये वाला पसंद नहीं आया, इट्स ओके, आपने जो पैसे इस गुड्स के लिए भरे थे वो हमारे पास एज इट इज रखे हुए हैं, फ्यूचर डेट में आप कभी भी आके वो चीज़ हमसे खरीद सकते हैं। This note is a proof that seller owes the amount mentioned in the credit note to the buyer. ये एक तरीके का प्रूफ होता है कि भैया तुमने सेल्स के टाइम पे हमें पैसे दिए थे जो कि हम तुम्हें अभी रिटर्न नहीं कर रहे हैं, बट फ्यूचर डेट में कभी भी आप हमारे पास आके इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखिए डायग्राम के थ्रू कि क्या हुआ यहाँ पे। एक इंसान था जिसको हम क्या बोल रहे हैं, सेलर, ठीक है, और एक ये दूसरा इंसान है जो कि कौन है, बायर है। बहुत बार ऐसा होता है हम बायर बन के किसी शॉप पे जाते हैं, फर्स्ट से ये कुर्ता परचेज करके आया, मतलब सेलर से एक कुर्ता परचेज किया बायर ने, तो इसने क्या किया, एक कुर्ता दिया इसे, लेकिन जब ये घर पे गया और इन रिटर्न ये इसको क्या देगा, पैसे देगा। फॉर से मैं बोलती हूँ एक हजार रुपए दिया, ठीक है। तो अब जब ये घर पे आया तो इसको पता चला कि वो कुर्ता उसे फिट नहीं हो रहा, ठीक है, और इसने कंफर्म किया सेलर से कि क्या इसका एक लार्जर वर्जन है, मतलब लार्जर साइज है। तो सेलर ने बोला नहीं नहीं, स्टॉक आउट हो चुका है, तो आपको अब कुछ नहीं मिल पाएगा, जो है उसी से काम चलाइए। तो इसने बोला उससे तो काम नहीं चल पाएगा क्योंकि वो छोटा है। तो इसने क्या किया, इसने रिटर्न कर दिया वो कुर्ता। इसने वो कुर्ता क्या किया, रिटर्न कर दिया।
तो अब ऐसे में हजार रुपए तो इसने पे किए हुए हैं और कुर्ता भी नहीं रखा, तो कायदे से इसके हजार रुपए आज भी सेलर के पास पड़े हुए हैं, बिल्कुल पड़े हुए हैं। तो सेलर उसे क्या करेगा, एक क्रेडिट नोट लिख के दे देगा, एक क्रेडिट नोट का इंस्ट्रूमेंट बना के दे देगा, जो कि एक प्रूफ होंगे कि बायर के हजार रुपए सेलर के पास जमा है, जो कि वो फ्यूचर डेट पे आके इस्तेमाल कर सकता है। सो फ्यूचर डेट पे आके उसका इस्तेमाल हो सकता है, ये काइंड ऑफ एक प्रूफ होता है क्रेडिट नोट, ठीक है, कि भैया हजार रुपए सेलर के पास जमा है, फ्यूचर डेट पे आके आप कभी भी ले सकते हैं। आप ऐसा मानिए आपके एरिया की कोई ग्रोसरी शॉप है जहां से आप कोई सामान खरीद के आए, ठीक है। अब आप खरीदा है, सौ रुपए दे के आए, फिर से आप इडली का पैकेट लेके आए, घर लेके आए, मम्मी ने बोला ये तो वो इडली है ही नहीं जो मुझे चाहिए, तो, तो ये वापस करके आ। मम्मी ने रिटर्न करवा दी, आप रिटर्न करने गए वहां पे, सेलर ने बोला कि मेरे पास वो वाली इडली तो नहीं है जो तुम्हारी मॉम बता रही है, लेकिन मैं ये वापस ले लेता हूँ, ठीक है। उसने गुड्स भी वापस ले लिए, पैसे भी अभी उसी के ही पास हैं। अब वो आपको पैसे नहीं दे रहा है, लेकिन वो आपको क्या बोलता है कि अगले अगले बार आपको जो भी आइटम चाहिए होगी आप ले जाना, तो वो पैसे उसमें एडजस्ट हो जाएंगे। तो ये क्रेडिट नोट वो आपको लिख के देगा कि तुम्हारे सौ रुपए मेरे पास जमा है, जो कि तुम फ्यूचर डेट पे कभी भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं डेबिट नोट के बारे में। Okay, so in my previous video हम लोगों ने एक टर्म के बारे में पढ़ा, that was credit note. अब यहाँ हम एक अलग टर्म के बारे में पढ़ने वाले हैं जो कि काइंड ऑफ रिलेटेड है बट जस्ट अपोजिट है, काइंड ऑफ हम बोल सकते हैं क्रेडिट नोट के। सो, इसमें क्या दिया हुआ है, it says it's a form of letter issued by the seller to advise the amount owned by the buyer. ये बोलता है अगेन ये नोट भी सेलर ही भेजता है, लेकिन काइंड ऑफ ये एक तरह का प्रूफ होता है कि भैया बायर ने कुछ सामान लिया है जिसका पैसा देना बकाया है। तो ऐसे में वो क्या करेगा कि डेबिट नोट बना के भेजेगा। हमने क्रेडिट नोट में क्या पढ़ा था? क्रेडिट नोट में हमने पढ़ा था कि सेलर बायर को एक नोट देता है कि बायर तुम्हारे इतने पैसे मेरे पास अभी जमा है, जो कि मैं तुम्हें फ्यूचर डेट पे ये ऑप्शन देता हूँ कि मेरे यहाँ से आके आप कोई भी सामान खरीद सकते हो उतने अमाउंट का। तो debit note is just opposite of that. ये भी सेलर द्वारा ही भेजा जाता है बायर को, लेकिन इसलिए नहीं कि तुम्हारा कुछ पैसा मेरे पास बकाया है, वो इसलिए भेजा जाता है कि तुम्हारे को कुछ पैसे मुझे देने हैं, तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कुछ पैसे मुझे देने की। तो बिल्कुल सेम चीज के लिए हम ये पर्टिकुलर नोट बनाते हैं। ये बोलते हैं कि इनवॉइस जो होता है वो एक तरह का डेबिट नोट ही होता है। इनवॉइस क्या होता है? कुछ भी नहीं, बिल जो हम नॉर्मली लेके आते हैं शॉपिंग के बाद। सो ये बोलते हैं इनवॉइस भी काइंड ऑफ क्या होता है, एक तरह का डेबिट नोट होता है।
मैं एक प्रोफेशनल हूँ, मैंने किसी को प्रोफेशनल सर्विसेज दी, अब मैंने सर्विसेज दे दी, ऐसे टाइम पे मैं उसको क्या करूँगी, मैं उसको एक इनवॉइस बना के भेजूँगी कि भैया ये ये सर्विस मैंने आपको प्रोवाइड की है, इसके रिटर्न में आपको मुझे पैसे देने हैं। तो ये सेलर किसको भेज रहा है, बायर को भेज रहा है कि बायर तुमने मुझसे ये ये सर्विस ले लिया, ये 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 प्रोडक्ट्स ले लिए हैं, गुड्स ले लिए हैं और इसके बदले में आपको मुझे जाके पेमेंट करनी है। तो बिल्कुल इसी कॉन्सेप्ट के साथ बनाया जाता है। Sometimes the seller issues a debit note when he has charged less price from the buyer than the actual price. ये बोलते हैं बायर को देने थे हजार रुपए, ठीक है, सेलर को बायर से लेने थे कितने रुपए, हजार रुपए, लेकिन सेलर ने गलती से उससे नौ सौ रुपए ले लिए, तो बचे कितने अभी सेलर के, सौ रुपए। अब सौ रुपए के लिए वो क्या करेगा, उसको डेबिट नोट इशू करेगा। दोबारा से एक बार अच्छे से डायग्राम बना के समझा देती हूँ मैं आपको। यहाँ पे भी सिमिलर चीजें हो रही हैं, एक सेलर है, एक बायर है, एक कौन है, एक सेलर है, एक बायर है। सेलर ने कुछ गुड्स भेजे किसको, बायर को, जो कि थे दो हजार रुपए के। सेलर ने कुछ गुड्स बेचे बायर को जो कि दो हजार रुपए के थे। बायर ने इन रिटर्न इसे एक हजार रुपया ही दिया। टोटल गुड्स कितने के थे, दो हजार के। बायर को कितने देने चाहिए थे, दो हजार रुपए, लेकिन उसने दिए कितने, सिर्फ एक हजार रुपए। तो बकाया अभी बचा कितना, एक हजार। अब एक हजार और लेना है ना सेलर को बायर से, तो ऐसे में सेलर डेबिट नोट इशू करेगा किसको, बायर को, कि बायर तुम्हारे एक हजार रुपए अभी भी देने रहते हैं, मतलब काइंड ऑफ उधारी, ठीक है, इतना उधार तुम्हारा चल रहा है, आके मुझे पेमेंट कर जाना। और अगेन फिर वो क्या बोल देते हैं कि इनवॉइस भी एक ही तरह का डेबिट नोट ही है, तो इनवॉइस को भी हम डेबिट नोट मान सकते हैं, क्योंकि उसमें भी तो हम क्या डिमांड कर रहे होते हैं, पैसे ही तो डिमांड कर रहे होते हैं सामने वाली पार्टी से कि भैया तुम्हारे इतने इतने पैसे तुम्हें हमें देने हैं, आके दे जाना। तो बिल्कुल कुछ ऐसी ही चीज़ है। That's it. मतलब समझ लो डेबिट नोट क्रेडिट नोट बहुत बार साथ में इस्तेमाल होता है, और मैं इस पर इतना ज़्यादा फोकस इसीलिए कर रही हूँ क्योंकि स्टूडेंट्स ना हमेशा इसी चीज़ में कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्रेडिट नोट कब दिया जाता है और डेबिट नोट कब दिया जाता है। Even I have seen some people जिनको बहुत ज़्यादा नॉलेज होती है वो भी इसमें कंफ्यूज माने जाते हैं, पाए जाते हैं। सो, आपको ये कंफ्यूजन नहीं रहनी चाहिए। डेबिट नोट को हमेशा इनवॉइस की तरह ट्रीट करना। डेबिट नोट का नाम आए ना तो उसके साथ इनवॉइस जोड़ देना, तो आपको सच में समझ में आ जाएगा कि भैया ये वो चीज़ है जो हमें बायर से लेनी है इंस्टेड ऑफ उसको देनी है। वेयर एज क्रेडिट नोट क्या, किसी को क्रेडिट देना, ऐसे मानो जब हम कोई, कोई हमारे फोटो क्लिक करते हैं तो उसको क्या देते हैं, क्रेडिट देते हैं ना। तो मतलब किसी को क्रेडिट देना मतलब सामने वाले को मौका देना कि भैया थोड़े दिन बाद आके हमारे यहाँ से कुछ कुछ परचेज कर लेना, क्योंकि तुम्हारे पैसे हम ऑलरेडी हमारे पास जमा है। तो ऐसे याद रखिएगा दोनों कॉन्सेप्ट्स को एक दूसरे चीज़ से रिलेट करते हुए। आई uh, होप आपको ये समझ में आया। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, और अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप magnet brains डॉट कॉम पर जाके नोट्स भी ले सकते हैं। दैट्स आवर ऑफिशियल वेबसाइट जिसका link is provided in the description box.
इसके अलावा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Magnet Brains प्लस करके एक इनिशिएटिव है, उसके बारे में पता चलेगा। इसमें बेसिकली तीन लेवल्स हैं, गोल्ड, सिल्वर एंड डायमंड। तीनों में ही अलग-अलग तरह की असिस्टेंस प्रोवाइडेड है हर एक स्टूडेंट को। आपको जो लेवल पे जो चीज़ समझ में आती है कि हाँ ये मेरे लिए सबसे अच्छी है, वो लेवल आप ऑप्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में हम और कुछ मेन डॉक्यूमेंट्स के बारे में पढ़ने जा रहे हैं जो Internal Trade में कहीं ना कहीं इस्तेमाल होते हैं। लाइक like, अभी तक हमने पढ़ा डेबिट नोट के बारे में, क्रेडिट नोट के बारे में, लेकिन सिर्फ वही नहीं है ना, और भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जिनका Internal Trade में नाम आता है, जिनके बारे में बात होती है। तो यहाँ पे हम उनके बारे में पढ़ने वाले हैं। दो ऐसी कॉन्सेप्ट्स हैं, one is lorry receipt and another one is railway receipt. कहीं ना कहीं ना नाम पे ही जाना आप, सारी चीज़ें नाम में ही छुपी हैं। जैसे यहाँ लिखा हुआ है lorry receipt, when the goods are sent by roadways, मतलब जब हम सेलर से बायर तक गुड्स कैसे भिजवाते हैं, रोडवेज का इस्तेमाल करके, सड़क के सहारे। सो, उस टाइम पे जो रिसिप्ट इशू होती है उसको हम बोलते हैं lorry receipt. Then this receipt is issued by the transporter. ये बोलते हैं किसके द्वारा इशू किया जाता है, ट्रांसपोर्टर द्वारा इशू किया जाता है। ओके, ये चीज़ याद रखने वाली होती है कि जैसे डेबिट नोट क्रेडिट नोट भी होता है, किसके द्वारा इशू किया जाता है, ऐसा क्वेश्चन भी एमसीक्यू में पूछा जा सकता है, तो वहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड याद रखना है कि भैया ये इशू किया जाता है किसके द्वारा, ट्रांसपोर्टर द्वारा, ठीक है। And it is treated as a document of title. ये बोलता है कि जब भी हम अपने गुड्स को रोडवेज के सहारे भिजवा रहे होते हैं, उस टाइम पे जो रिसिप्ट लगती है, उस टाइम पे जो डॉक्यूमेंट रखता है जो कि ट्रांसपोर्टर इशू करता है, that is what lorry receipt. और इससे मिलता जुलता ही कॉन्सेप्ट हमारा दूसरा, दैट इज रेलवे रिसिप्ट। ये क्या बोलता है, this document is an evidence of the contract between buyer and seller. This document contains detailed description of goods, quantity, price, total value, etc. in terms of payment. Okay, what it says, first of all तो नाम पे जाओ, क्या लिखा हुआ है, railway receipt. Lorry receipt roadways से रिलेटेड है, रेलवे रिसिप्ट किससे रिलेटेड होगा? काफी क्वेश्चन डिफिकल्ट है ये, लेकिन I am sure आपको इसका आंसर आ गया होगा। किससे रिलेटेड होगा? रेलवे से रिलेटेड होगा। सो, ये बोलते हैं जब हम अपने गुड्स को भिजवा रहे होते हैं रेल के सहारे, मुझे कोई गुड्स हैं जो मुझे बायर तक भिजवाने हैं और मैं उसमें रास्ते में रेलवेज का सहारा लेती हूँ, ठीक है, मैं रेलवेज के थ्रू अपने गुड्स भिजवा रही हूँ सामने वाली पार्टी को, तो उस सिनेरियो में ये पर्टिकुलर रिसिप्ट इशू की जाती है। ऐसा मानिए दोनों ही रिसिप्ट में, ना सिर्फ रेलवे रिसिप्ट में, दोनों ही रिसिप्ट में पूरी पूरी जानकारी दी जाती है कि कौन-कौन से गुड्स भेजे जा रहे हैं, किस किस क्वांटिटी में भेजे जा रहे हैं। एक्चुअली क्या होता है ना, ये डॉक्यूमेंट्स ना हम बहुत इजीली प्रिपेयर करते हैं, लेकिन उतने ही ज़्यादा क्रूशल होते हैं ये this documents. कैसे? मान लीजिए आप गुड्स भिजवा रहे थे, ठीक है, आपने यहाँ से दस पीसेस भिजवाए लेकिन सामने वाली पार्टी को सिर्फ पांच मिले। ऐसे सिनेरियो में आप कैसे प्रूव करेंगे कि आपने दस भिजवाए हैं? तो उसके लिए आपके पास कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट होना चाहिए एज एन एविडेंस। तो ऐसे समय में एविडेंस के रूप में ये सब रिसिप्ट्स ही काम आती हैं जिसमें लिखा होता है कि भैया हम इतना सामान भिजवा रहे हैं, और वो पूरा चेक करके भिजवाया जाता है, not like किसी ने बोल दिया और हमने रिसिप्ट में वही अमाउंट या वही फिगर डाल दिया। पूरा बताया जाता है from the very first day कि भैया ये ये अमाउंट है, दिखाया जाता है, ये ये हम चढ़ा रहे हैं, इसकी लोडिंग करा रहे हैं, ये रेलवेज के थ्रू भिजवा रहे हैं, ये लॉरी के थ्रू भिजवा रहे हैं। तो ये पूरा होता है वेरिफिकेशन उसका। उसके बाद उसे भेजा जाता है ट्रक में या किसी भी चीज़ में, रेलवे में, और उसके बाद अगर सामने वाला कभी भी क्वेश्चन करता है तो आप इसको दिखा के उन्हें बता सकते हैं कि भैया देख लो, हमने बहुत अच्छे तरीके से भिजवाया और इतना भिजवाया है, हमारे पास प्रूफ है रिटर्न उसका। तो इसमें सारा quantity, price, total value etcetera, terms of payment, सारी चीज़ें मेंशन होती है। ये कोई ऐसी हल्की फुल्की रिसिप्ट नहीं होती है। सो, क्या पढ़ा हमने दो, दोनों में? लॉरी रिसिप्ट में वो बोलते हैं जब हम रेलवे रेलवे सॉरी रोडवेज का इस्तेमाल करके सामान भिजवा रहे हैं तो ये रिसिप्ट इशू की जाती है। और रेलवे रिसिप्ट में वो बोलते हैं जब हम रेलवेज का इस्तेमाल करके भिजवाते हैं कुछ तो ये इशू की जाती है। रोडवेज में ये बोलते हैं कि भैया ट्रांसपोर्टर द्वारा इशू की जाएगी। यहाँ पे उन्होंने ये नहीं स्टेट किया ये किसके द्वारा इशू की जाएगी, बट समवॉट इन्होंने ये बता दिया कि भैया इसमें ये ये सारी चीज़ें आती हैं, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए तभी हम इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा तवज्जो देंगे। सो, ये थे दो डॉक्यूमेंट्स जिनके बारे में हमने पढ़ा। इसके अलावा दो डॉक्यूमेंट्स और पढ़ने हैं हमें, टोटल हमारे सिक्स डॉक्यूमेंट्स हैं जिनके बारे में हमें पढ़ना है। So stay tuned for those last two documents. And if you want notes of this chapter तो magnet brains डॉट कॉम पे जाके आप नोट्स ले सकते हैं। That's our official website जिसका link you will get in the description box. इसके अलावा अगर आपको किसी भी तरह का डाउट है, कुछ भी है, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के हमें बता सकते हैं। एंड इस वीडियो में हम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ओके, सो अभी तक हमने कुछ डॉक्यूमेंट्स के बारे में पढ़ा है, that doesn't mean वो इंपॉर्टेंट नहीं थे, लेकिन ये सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि ये तो हर एक ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व होते ही हैं। लॉरी रिसिप्ट, रेलवे रिसिप्ट या फिर डेबिट नोट, क्रेडिट नोट, ज़रूरी नहीं है सब ट्रांजैक्शन में इंक्लूडेड हो, लेकिन जब बात आती है ट्रांजैक्शंस की, नॉर्मली इनवॉइसेस की, तो यहाँ पे इनवॉइस का जिक्र तो हर एक ट्रांजैक्शन में होता ही है। एंड प्रोफॉर्मा इनवॉइस, क्योंकि अगर आपको इनवॉइस जानना है तो प्रोफॉर्मा इनवॉइस भी बहुत कनेक्टेड कॉन्सेप्ट है, उसके बारे में भी जान लेना थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो, हम यहाँ पे इन दोनों के बारे में जानेंगे। पहले हम बात करेंगे इनवॉइस के बारे में, क्योंकि ये कहीं ना कहीं हमें पता है किस चीज़ से रिलेट करता है।
कभी किसी रेस्टोरेंट में गए हैं, खाना खाया है, उसके बाद एक वाइट पेपर आया आपके पास, उसमें डायरी जैसी चीज़ में क्लोज होके, I am sure आया होगा, वो दिए बिना कोई भी खाना नहीं खा पाता। उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं bill. So invoice is nothing just the bill. जब आप किसी से सर्विसेज लेते हैं या जब आप किसी से गुड्स परचेज करते हैं तो उसके बाद उस चीज़ की पेमेंट आपको करनी पड़ती है। और ये एक डॉक्यूमेंट होता है जिसमें ये लिखा होता है कि आपने क्या-क्या चीज़ खरीदी है, कितने कितने प्राइस पे खरीदी है, कितनी कितनी क्वांटिटी में खरीदी है और कितनी आपको वैल्यू पे करनी है उसकी। तो ये सारी डिटेलिंग इस पर्टिकुलर पेपर पे होती है, इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट पे होती है, जिसको हम किसका नाम देते हैं, जिसको हम इनवॉइस का नाम देते हैं, या फिर in normal language, layman's language हम बिल का नाम देते हैं। वैसे एक्चुअली बिल और इनवॉइस भी थोड़ा सा माइन्यूट सा डिफरेंस होता है दोनों में, लेकिन अभी आप क्योंकि इतने ज़्यादा इंटेंस लेवल में नहीं पढ़े तो आप दोनों को सेम कंसिडर कर सकते हैं। This document is an evidence of the contract between the buyer and the seller. This document contains detailed description of goods, quantity, price, total value, etc., terms of payment. ये बोलते हैं हमारा कमर्शियल इनवॉइस बेसिकली क्या है। कमर्शियल इनवॉइस कुछ नहीं है, एक डॉक्यूमेंट है जो हमने प्रिपेयर किया, ठीक है। अब प्रिपेयर कर लिया, इसमें हम लिखेंगे क्या क्या, मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, लेकिन यहाँ के अकॉर्डिंग इसमें हम लिखते हैं कि हमारे से सामने वाले इंसान ने क्या क्या प्रोडक्ट्स खरीदे हैं, उन प्रोडक्ट्स का प्राइस क्या है, उन प्रोडक्ट्स की क्वांटिटी क्या है और उन प्रोडक्ट्स की वैल्यू कितनी है जो आपको हमें पे करनी है। और लास्ट में जाके उसको सम टोटल करके उसमें टैक्सेस इन्वॉल्व करके वो आपको इशू कर दिया जाता है। तो एक बायर है, एक सेलर है, बायर सेलर से कुछ खरीद रहा है और सेलर इन रिटर्न उसे इनवॉइस पे कर रहा, इनवॉइस दे रहा है, जिसके बाद ये बायर क्या करेगा, पेमेंट करेगा। तो this is nothing just commercial invoice. अब मैम ये तो समझ में आ गया क्योंकि it was very simple, it was very easy, bill ही तो है और क्या है। लेकिन ये प्रोफॉर्मा इनवॉइस क्या है, ये बोलते हैं it is a confirm purchase order containing the terms and condition on which buyer and seller agrees on the product detail and cost. A sale quote is prepared in the form of proforma invoice. This is sent in advance of the commercial invoice. Okay, क्या हुआ अभी? गुड्स खरीदे नहीं है आपने और मैंने डिसाइड कर लिया है कि इसको इतने दाम पे खरीदेंगे। सबसे पहले क्या होता है, मेरे को अगर कुछ गुड्स खरीदना है मैं अलग-अलग जगह से कोटेशन लेती हूँ, ठीक है। कोटेशन में आप कोई भी प्राइस उसमें कोट कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद मुझे लगता है आपके साथ, मतलब आउट ऑफ एवरीबडी मुझे आपके साथ डील करना है, लेकिन आपने जो कोटेशन में प्राइसेस बताई है I am not agreeing to those prices, ठीक है। तो मैंने आपको बोला थोड़ा सा ऑल्टर करते हैं, हमने नेगोशिएशन किया, हमने थोड़ी सी ऑल्ट्रेशन करी और आप और मैं एक म्यूचुअल प्राइस पे अग्री हो गए, ठीक है। मैंने आपको बता दिया मुझे इतनी पेटी इस चीज़ की चाहिए इतने टाइम के अंदर अंदर।
आप क्या करेंगे, अभी आपने मुझे सेल नहीं किया है या फिर अभी हमारी ट्रांजैक्शन कंप्लीट नहीं हुई है, आप मुझे एक पूरा डॉक्यूमेंट बना के दे देंगे जिसमें आप लिखेंगे कि आपको इतना इतना चाहिए मुझसे ये प्रोडक्ट, आपको इतने इतने प्राइसेस पे चाहिए, आपको इतनी इतनी क्वांटिटी में चाहिए, उसका इतना इतना वैल्यू बनेगा, ठीक है। तो अभी चीज़ें हुई नहीं है, क्योंकि अगर हो जाती और उसके बाद ये डॉक्यूमेंट प्रिपेयर होता तो ये इनवॉइस कहलाया जाता। अभी चीज़ें बस हमारे बीच में नेगोशिएट हुई हैं, हमने अग्री किया है कि हम इतना इतना खरीदेंगे, तुम इतना इतना बेचोगे, इस इस दाम पे बेचोगे, तो पूरी डिसीजन आ चुकी है, सब कुछ फिक्स हो चुका है। इसके बाद उसे सिर्फ एग्जीक्यूट करना है और फाइनल आपको इनवॉइस मिल जाएगा। तो इन बिटवीन, इन बिटवीन जो इनवॉइस का काम करता है वो होता है हमारा प्रोफॉर्मा इनवॉइस। मतलब इनवॉइस से पहले आने वाला एक डॉक्यूमेंट जो आपको पूरी खबर दे देता है कि भैया इतना इतना अपना बनेगा हिसाब किताब, अपना बजट अपन को उसी के अकॉर्डिंग देखना पड़ेगा। तो उस समय क्या बोलते हैं, प्रोफॉर्मा इनवॉइस। सो एक इंसान था, दूसरे इंसान के साथ ट्रांजैक्शन करने वाला है, दोनों ने प्राइस अग्री किए, इसने एक पूरा लिस्ट बना के दे दिया कि तुझे ये ये चीजें चाहिए, इस इस प्राइस पे चाहिए, इसको हम बोल देंगे प्रोफॉर्मा इनवॉइस। अब ये बोलेगा ठीक है डन, दे दे, भेज दे सामान, ये सेल कर देगा, सामान डिलीवर कर देगा और उसके बाद इसे भिजवाएगा क्या, इनवॉइस। सो इनवॉइस से पहले आने वाली चीज को हम क्या बोलते हैं, प्रोफॉर्मा इनवॉइस बोलते हैं। I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। ये दो डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमेशा ज़रूरी नहीं है प्रोफॉर्मा इनवॉइस ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व हो ही, समटाइम्स सिर्फ इनवॉइस से भी काम चल जाता है, प्रोफॉर्मा इनवॉइस नहीं बनाया जाता। बहुत इंटेंस नेचर की जहाँ पे या बहुत बड़ी बड़ी ट्रांजैक्शन जहाँ पे होती है वहाँ पे प्रोफॉर्मा इनवॉइस बनता है, उसके लिए ज़रूरी है, बट आपको मतलब सबका पता होना चाहिए टू बी। सो, आ, ये दो लास्ट कॉन्सेप्ट्स थी जो हमने पढ़ी। इसके बाद हम पढ़ेंगे जो अलग-अलग हमारे इंडस्ट्री के एसोसिएशंस हैं, कॉमर्स से रिलेटेड एसोसिएशंस हैं, उनका क्या रोल है और वो क्या-क्या करते हैं पूरे, अ, इकोनॉमी के लिए। So for those you will have to wait and, uh, for this video that's it I guess. And इस वीडियो से हम शुरू करने जा रहे हैं इंडस्ट्री से रिलेटेड जो एसोसिएशंस हैं उनका किस-किस काम में रोल रहता है। ओके, सो अभी तक हमने जीएसटी देखा इस चैप्टर में, हमने इस चैप्टर में बहुत सारे Internal Trade की चीज़ें देखी, हमने इस चैप्टर में बहुत अलग-अलग टर्म की टर्म्स पढ़ी, डेबिट नोट, क्रेडिट नोट, ये सब चीज़ें देखी। अब फाइनली हम इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक पे हैं जिसमें बेसिकली हम बात करने वाले हैं वो रोल्स के बारे में, वो काम के बारे में जो कि हमारी इंडस्ट्री एसोसिएशन या कॉमर्स से रिलेटेड जो एसोसिएशंस हैं वो जो जो काम करती हैं उन सब चीज़ों के बारे में।
सो फर्स्ट वीडियो हम बना रहे हैं inter state movement of goods पे कि कॉमर्स की जो एसोसिएशन है उनका क्या रोल रहता है जब हमें inter state movement of goods को डिस्कस करना होता है या फिर उस चीज़ में उनका क्या महत्व रहता है। सो, ये बोलते हैं chambers of commerce and industry. Okay, ये नाम आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि ये एसोसिएशन का नाम है और काफ़ी फेमस नाम है। जब भी कमर्शियल एक्टिविटी से रिलेटेड किसी भी एसोसिएशन के बारे में बात होती है तो वो इसी का नाम लिया जाता है उस टाइम पे। तो ये बोलते हैं the chambers of commerce and industry help in many many activities concerning interstate movement of goods which include registration of vehicles, surface transport policies, construction of highways and roads. ये बोलते हैं कि जब बात आती है कि हमें एक स्टेट से दूसरे स्टेट में गुड्स पहुंचाने हैं, ठीक है, तो उस टाइम पे किन किन मुद्दों पे ये एसोसिएशन बात करती है। ये बोलते हैं बहुत सारे मुद्दों पे बात करती है। लेकिन उससे पहले एक क्वेश्चन अराइज होता है, what's the difference between intra state and inter state? Okay, intra का मतलब होता है जब किसी स्टेट के अंदर अंदर वो चीज चल रही हो, मतलब ये एमपी का स्टेट है, ये भोपाल से गुड्स इंदौर जा रहे हैं, तो ये क्या है, ये है इंट्रा स्टेट, मतलब एक स्टेट के अंदर अंदर जो चीजें चल रही हैं। ऑन द अदर साइड अब यहाँ पे है एमपी, यहाँ पे है यूपी। अगर एमपी से कुछ सामान हम यूपी भिजवा रहे हैं, यूपी से कुछ सामान हम एमपी भिजवा रहे हैं, तो इस नेचर की ट्रांजैक्शन को हम बोलते हैं इंटर स्टेट। और इंटर स्टेट क्या हो रहा है, गुड्स का ट्रांजैक्शन हो रहा है, मूवमेंट हो रही है, तो इसको बोलते हैं हम inter state movement of goods. तो ऐसे में एसोसिएशन का क्या रोल रहता है, ये बोलते हैं एसोसिएशन बात करती है व्हीकल्स की रजिस्ट्रेशन के बारे में, अलग-अलग व्हीकल्स इस्तेमाल होती हैं ट्रांसपोर्टेशन में, तो उनकी रजिस्ट्रेशन कैसे रहेगी, क्या रहेगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, उन सब चीज़ों के बारे में डिस्कशन होगा। सरफेस ट्रांसपोर्ट पॉलिसीज़ के बारे में, मतलब जो पॉलिसीज, मतलब जो भी पॉलिसीज़ बनती हैं उनके बारे में डिस्कशन होगा, जो रूल्स बनते हैं उनके बारे में डिस्कशन होगा। हाईवेज और रोडवेज की कंस्ट्रक्शन के बारे में भी डिस्कशन करती हैं। अब ये क्वेश्चन आएगा, मैम ये कोई डेवलपमेंट वाली चीज़ थोड़ी ना है कि ये इन सब चीज़ों के बारे में बात कर रही है। लास्ट वाली चीज़ के बारे में इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि अच्छी सड़कें होंगी तो गुड्स का मूवमेंट भी तो स्मूथ होगा। आप यहाँ से ट्रक भिजवा रहे हैं, यूपी में सड़कें इतनी इतनी सी हैं जिसकी वजह से गुड्स इधर उधर हमेशा क्या हो जाते हैं, गिर जाते हैं, ट्रक उलट पलट जाता है, बहुत नुकसान हो जाता है। तो वो सब चीज़ें भी तो कहीं ना कहीं कमर्शियल एक्टिविटीज़ को डिस्ट्रॉय करती हैं ना। आप देखते हैं बहुत बार हाईवेज पे ट्रक पलटे होते हैं, अब उससे क्या होता है, नुकसान होता है, कमर्शियल एक्टिविटी में हमारा एक वो लगता है, झटका लगता है। तो उन सब चीज़ों को कर्ब करने के लिए भी ये पॉलिसीज़ बनाती हैं, बोलती हैं भैया अच्छी सड़कें बनाओ ताकि स्मूथ मूवमेंट हो हमारे गुड्स का।
फिर ये बोलते हैं for example the construction of golden quadrilateral corridor announced by the Prime Minister of India in one of the annual general meetings of the Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. Short में इसको हम बुलाते हैं FICCI। ये नाम ज़रूर याद रखिएगा because it's very important. As I said, जब भी कमर्शियल एक्टिविटीज़ की बात होती है तो एक एसोसिएशन जिसका नाम सबसे पहले लिया जाता है वो यही है। Will facilitate internal trade. ये बोलते हैं कि चाहिए भैया हमने क्या किया, एक स्पेशल हाईवे बनवाया है, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल बोलते हैं इसको, कॉरिडोर है ये बेसिकली। बहुत सारी कॉरिडोर्स हैं अगर आपने ज्योग्राफी में पढ़ा हो तो। तो उसमें गोल्डन वाले की वजह से हमारा काफ़ी हद तक जो इंटर स्टेट मूवमेंट होता था ना गुड्स का, वो काफ़ी हद तक स्मूथ हो गया है, काफ़ी हद तक अच्छा हो गया है, जिसकी वजह से बहुत फ़ायदे मिलते हैं हमें। एक तो देखिए फ़ायदे क्या-क्या होंगे, अब इधर उधर एक्सीडेंट नहीं होता, ठीक है, जिसकी वजह से आपके गुड्स सही सलामत हा-, हालत में सामने वाले तक पहुंच जाते हैं। सेकंड, रोड्स अच्छी होती हैं तो स्पीड भी आप मेंटेन कर सकते हो। जब आप स्पीड मेंटेन करोगे तो गुड्स जल्दी भी तो पहुंचेंगे सामने वाली पार्टी को, बिल्कुल ऐसा है ना। थर्ड, जिन लोगों के साथ पहले आप ट्रेड नहीं करते थे जस्ट because वो फार लोकेटेड, अ, लोकेशंस पे हुआ करते थे, उन सब के साथ भी अब आपने ट्रांजैक्शन करना शुरू कर दिया क्योंकि अब बहुत ईजी हो गया है गुड्स पहुंचाना उनकी प्लेस तक। तो इंटर स्टेट मूवमेंट में चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने बहुत कुछ सोचा है, बहुत कुछ प्लान किया है और उनकी हर एक प्लानिंग सिर्फ इसीलिए होती है कि भैया गुड्स अच्छे से सामने वाली पार्टी तक पहुंच जाने चाहिए, चाहे वो सामने वाली पार्टी दूसरी स्टेट में ही लोकेटेड क्यों ना हो। एंड इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं इंडस्ट्री एसोसिएशन के एक और रोल के बारे में, Internal Trade की जब बात होती है तो। हम ऑलरेडी एक रोल के बारे में पढ़ चुके हैं, that was inter state movement को स्मूथ बनाता है गुड्स की, राइट। तो यहाँ हम पढ़ रहे हैं ऑक्ट्रॉय और अदर लोकल लेवाइज के बारे में। ये बोलता है octroi and local taxes are important, important sources of revenue of the local government. ये बोलते हैं ऑक्ट्रॉय और जितने ही लोकल टैक्सेस होते हैं ना, ये काइंड ऑफ ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि मेन जो रेवेन्यू जनरेशन होता है ना लोकल एरियाज़ का, लोकल गवर्नमेंट्स का, वो इन्हीं से आता है। अब आपका क्वेश्चन होगा मैम what is octroi, आप पढ़ा तो रहे हो, आपने तो बताया नहीं, तो मैं बता देती हूँ। ये एक प्लेस है, एक टेरिटरी है, ये दूसरी टेरिटरी है, ठीक है। गुड्स यहाँ से आए, फर्स्ट से मैं बोलती हूँ गाड़ी में गुड्स आए, ट्रक में आए, ठीक है, I hope ये ट्रक जैसा लग रहा है, ठीक है। गुड्स आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, इस पॉइंट पे पहुंचे जहाँ पे इसकी सीमा खत्म हो रही है, इसकी सीमा स्टार्ट हो रही है, मतलब लिमिट स्टार्ट हो रही है, ठीक है। तो इसकी लिमिट स्टार्ट हो रही है, इसकी खत्म हो रही है, इसकी खत्म हो रही है, इसकी स्टार्ट हो रही है। तो जब ये यहाँ पे पहुंचेगा तो यहाँ पे ये बीच में खड़ा होगा एक इंसान जो इसको बोलेगा भैया ऑक्ट्रॉय निकालना, तो ये बोलेगा ऑक्ट्रॉय मतलब ये बोलेगा आप क्योंकि इस सीमा में आ रहे हैं इस पर्टिकुलर रोड का इस्तेमाल करते हुए, तो आपको एक ड्यूटी या फिर एक टैक्स हमें पे करना पड़ेगा जिसका नाम हमने रखा हुआ है ऑक्ट्रॉय। सो जब आप एक रीजन से दूसरे रीजन में कुछ सामान ला रहे होते हैं तो रास्ते में ऐसे पैनल्स बने होते हैं जो आपसे इस नेचर का टैक्स मांगते हैं जिसको हम बोलते हैं ऑक्ट्रॉय। ठीक है, तो ये यहाँ पे एंट्री पे मिलेगा। इसके अलावा what they से, दे से कि भैया जैसे टोल टैक्स लिया जाता है, टोल टैक्स तो I guess आपने सुना होगा, हम सब जब भी एक प्लेस से दूसरी प्लेस पे जा रहे होते हैं तो रोड्स में बहुत बार टोल टैक्सेस के ऐसे वो लगे होते हैं पूरे पैनल, और वो हमसे पैसे लेते हैं जस्ट because हमें गाड़ी आगे लेके जानी है। तो बिल्कुल कुछ ऐसा ही है गुड्स के मामले में, क्या कैरियर वाली गाड़ियाँ लेके आ रहे होते हैं, उसमें ये, अ, रोकते हैं, उनसे टैक्स कलेक्ट करते हैं और उसको ये बोलते हैं ऑक्ट्रॉय। अब ये बोलते हैं ऑक्ट्रॉय कलेक्ट करना क्यों इंपॉर्टेंट होता है। अब एक बात बताओ, किसी को भी गवर्नमेंट चलानी है तो उसके हाथ में पैसे होने चाहिए। बिना पैसे क्या कोई, कोई इंसान गवर्नमेंट चला सकता है? नहीं चला सकता। तो ऐसे सिनेरियो में when you need money to run that particular government या फिर पूरे एरिया की देखरेख करनी है, ऐसे सिनेरियो में आपको पैसे की ज़रूरत है और पैसे जनरेट कहाँ से होंगे? इस टैक्स से होंगे। तो ये बोलते हैं ऑक्ट्रॉय बहुत बड़ा साधन होता है रेवेन्यू जनरेट करने का लोकल गवर्नमेंट्स के लिए। फिर ये बोलते हैं these are collected on goods and from people entering the state और द म्यूनिसिपल लिमिट्स। ये बोलते हैं ये उन लोगों से कलेक्ट किए जाते हैं जो कि आपकी म्यूनिसिपल लिमिट्स में या फिर आपके स्टेट में एंट्री ले रहे होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया ना, ये एक रीजन था, दूसरा रीजन था, बीच में आपसे ले लिया, बिल्कुल वही चीज़ लिखी हुई है। The chambers of commerce try to ensure that their imposition is not at the cost of smooth transportation and local trade. ये बोलते हैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स काफ़ी हद तक डिसाइड करते हैं कि ऑक्ट्रॉय कितना होना चाहिए, लेकिन एक चीज़ वो हमेशा ध्यान में रखते हैं, क्योंकि मतलब क्योंकि ऑक्ट्रॉय क्या है, एक एडिशनल बर्डन है ना, जो सामान लेके जा रहा है उसके लिए तो एक हैवी बर्डन हो गई, उसके लिए तो एडिशनल एक्सपेंडिचर हो गया। तो ये हमेशा ध्यान रखते हैं कि ये इनकी कॉस्ट पे नहीं होना चाहिए कि उनका नुकसान हो जाए, भाई चाहे, चाहे हमारी गवर्नमेंट का भला क्यों ना हो रहा हो। तो ये हमेशा ऐसा फिगर चूज करते हैं जो ना उनको ज़्यादा लगे, भला एट द सेम टाइम आपका भी काम चल जाए, आपके पास पैसे आ भी जाएं लेकिन सामने वाले को भी प्रॉब्लमेटिक ना लगे। मतलब ये इतना ही अमाउंट फिक्स करते हैं उस पर्टिकुलर चीज़ का। सो, इस वीडियो में हमने क्या पढ़ा, हमने ये पढ़ा कि इंडस्ट्री एसोसिएशन का आ, क्या मेन मोटिव रहता है ऑक्ट्रॉय लगाने का, that is revenue generate करना होता है, और उसमें चैम्बर ऑफ कॉमर्स का एग्जैक्ट रोल क्या होता है, ये हेल्प करते हैं डिसाइड करने में बहुत सारे अलग-अलग फैक्टर्स को कंसिडर करके। और इनको सामने यही चीज़ आती है कि भैया ये किसी और की कॉस्ट के, मतलब किसी और के एक्सपेंडिचर नहीं बढ़ाना चाहिए, ये हमेशा सबकी हेल्प के लिए ही आना चाहिए और किसी को एडिशनल बर्डन भी नहीं लगनी चाहिए इस पर्टिकुलर चीज़ से। ओके, सो इसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे थर्ड रोल के बारे में। किसके रोल के बारे में? जो हमारा कॉमर्स का इंडस्ट्री कॉमर्स का या इंडस्ट्री का एसोसिएशन रहता है या चैम्बर रहता है, उसके रोल के बारे में हम पढ़ाई कर रहे हैं। दो पॉइंट्स हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, थर्ड पॉइंट हम डिस्कस करने जा रहे हैं। अब ये पॉइंट मैं आपको बोलना चाह रही हूँ थोड़ा सा आउटडेटेड है, आज इसका कोई रेलेवेंस नहीं है, बट हम फिर भी पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि पुरानी चीज़ें भी तो हमें पता होनी चाहिए ना। हम हिस्ट्री क्यों पढ़ते हैं? क्या हिस्ट्री दोबारा आने वाली है? बट हिस्ट्री में जो सिचुएशन थी वो तो दोबारा अराइज हो सकती है ना, इसलिए हम हिस्ट्री में हिस्ट्री पढ़ते हैं ताकि पास्ट में जो हमने गलतियां की हैं हम वो फ्यूचर में ना करें। तो ये भी कुछ ऐसा ही है, इसमें जो भी लिखा हुआ है वो सारा हिस्ट्री बन चुका है हमारे लिए, क्योंकि इसके रिगार्डिंग अब नए प्रोविजन आ चुके हैं। बट हमें हिस्ट्री पता होनी चाहिए ताकि हम फ्यूचर में कोई भी चीज़ आती है तो उसमें कोई गलती ना करें। पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपको न्यू सिनेरियो भी बताऊंगी जो आज के लेवल में एग्जिस्ट करता है। What they say, harmonization of sales tax structure and value added tax. ये बोलते हैं सेल्स टैक्स, जब भी गुड्स बेचे जाते हैं तो सेल्स टैक्स लगता है, ठीक है। तो ये बोलते हैं सेल्स टैक्स क्या होता है, गवर्नमेंट द्वारा बनाया गया एक, गवर्नमेंट द्वारा लगाया गया एक टैक्स है, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट द्वारा। अब क्योंकि ये स्टेट गवर्नमेंट वाला है तो हर एक स्टेट में इसकी वैल्यू अलग हो सकती है। एक स्टेट में ये दस रुपये हो सकता है, दूसरे स्टेट में ये बीस रुपये भी हो सकता है। एमपी गवर्नमेंट को ज़्यादा पैसा चाहिए था उसने बीस रुपये लगा दिया, यूपी गवर्नमेंट को इतना पैसा नहीं चाहिए उसने सिर्फ दस रुपये लगाया, बिल्कुल ऐसा हो सकता है। तो ये बोलते हैं, ऐसे में ना बहुत बार ऐसी दिक्कत आती है कि एक प्रोडक्ट यूपी में सस्ता मिल रहा होता है, एमपी में महंगा मिल रहा होता है वही सेम प्रोडक्ट। अब ऐसे में क्या होगा, लोग भागेंगे भैया एमपी में, मतलब एमपी वाले सारे भागेंगे कि यूपी से जाके खरीद के लाते हैं, या फिर कुछ भी ऐसा हो सकता है। सो ये बोलते हैं कि कॉमर्शियल, मतलब जो हमारा कॉमर्स का इंडस्ट्री या कॉमर्स या इंडस्ट्री का एसोसिएशन है, हमेशा इसका ना एक रोल रहता है कि ये चाहता है हार्मोनाइजेशन हो, मतलब जितने भी एरिया के सेल्स टैक्स है ना उनको कहीं ना कहीं हार्मोनाइज करें हम, उनको कहीं ना कहीं हम सिमिलर प्लेटफॉर्म पे लेके आएँ। So what they are trying to say is कि इनका कहना है कि जितने भी स्टेट्स में अलग-अलग वैल्यूज़ लग रही हैं, अलग-अलग रेट लग रहे हैं, उनको रिमूव करके एक रेट ला देना चाहिए, या फिर उनके बीच में ऐसा हो रहा है कि पॉइंट फाइव, पॉइंट टेन का वो होना चाहिए डिफरेंस, इतना वास्ट डिफरेंस नहीं होना चाहिए कि लोगों को ऐसा लगे यहाँ पे तो लूट मची हुई है, वहाँ पे सस्ते दामों पे मिल रहा है। तो इनका हमेशा से यही रहता था कि हार्मोनाइजेशन लाओ, सारे एरियाज में वो चीज़ क्या करो, सिमिलर uh, करो। The chambers of commerce and industry play an important role in interacting with the government to harmonise the sales tax structure in different states. The sales tax is an important part of state revenue. जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, स्टेट द्वारा इम्पोज किया हुआ एक टैक्स है, तो इससे जो पैसा आएगा वो किसके पास जाएगा, स्टेट गवर्नमेंट के पास ही जाएगा, नहीं स्टेट वाले तो रेवेन्यू कंसिडर किया जाएगा।
A rational structure of the sales tax and its uniform rates across the states are important for promoting a balance in trade. ये बोलते हैं कि भैया हर एक स्टेट में अगर सिमिलर रेट्स चलेंगे तो वो बैलेंस ऑफ ट्रेड कहीं ना कहीं मेंटेन करेंगे, जो कि नॉर्मल सिनेरियो में नहीं हो पाएगा अगर यहाँ पे अलग और वहाँ पे अलग, बहुत ही ड्रास्टिकली अलग रेट्स होंगे तो। फिर ये बोलते हैं as per the new policy of the government the value added tax is being levied in the place of the sales tax to remove the cascading effect of the sales tax. Okay, cascading effect याद है आपको? नहीं याद है तो वो वीडियो देखिए, रिवाइज कीजिए, क्योंकि मैंने इसके लिए स्पेशल एक अलग से वीडियो बनाई थी। कैस्केडिंग इफेक्ट का मतलब होता है टैक्स पे टैक्स लगना। सो, ये बोलते हैं कि सेल्स टैक्स को हटा के गवर्नमेंट ने वैट ला दिया है, क्योंकि वैट कैस्केडिंग इफेक्ट को खत्म करता है। ठीक है, गुड, अच्छा किया। लेकिन मैं आपको सबसे लेटेस्ट वाली न्यूज़ दूं तो वैट भी हट चुका है। ये बुक में थोड़ा सा पुराना दिया हुआ है। सो, पहले सेल्स टैक्स हुआ करता था, जो कि कब लगता था, जब प्रोडक्ट्स इधर से उधर हो रहे होते थे, बिक रहे होते थे, खरीद रहे होते थे, उस टाइम पे जो टैक्स लगता था उसको सेल्स टैक्स बोलते थे। उसमें प्रॉब्लम आती थी कि टैक्स पे टैक्स लगता रहता था, जिसकी वजह से बहुत ही महँगा पड़ता था सामान। गवर्नमेंट ने रियलाइज किया तो गवर्नमेंट ने क्या इंट्रोड्यूस किया, वैल्यू एडिट, एडेड टैक्स, मतलब वैल्यू एडिशन वाला टैक्स, जो कि हम बोलते हैं वैट। ठीक है, अब गवर्नमेंट ने वैट को भी हटा दिया है और क्या इंट्रोड्यूस किया है, GST, goods and services tax. I hope आपने इसके बारे में सुना होगा, नहीं भी सुना तो अभी तो हमने वीडियोस पढ़ी हैं, वीडियोस में सब कुछ तो देखा है, जीएसटी क्या है, कैसे बना, किस किस चीज़ को कंबाइन करके पढ़ा। तो जब हम पढ़ रहे थे जो जो टैक्सेस इसने सबस्यूम किया उसमें हमने पढ़ा तो था वैट भी इंक्लूडेड है। सो, अब लेटेस्ट में जीएसटी चल रहा है, वैट हट चुका है, सेल्स टैक्स हट चुका है, सारी चीज़ें हट चुकी हैं, अब सिर्फ सिर्फ और सिर्फ जीएसटी एग्जिस्टेंस में है। So what they are trying to say is कि हमेशा से इसका इच्छा रहता था कि सारे स्टेट्स में जो हमारा सेल्स टैक्स है वो सेम रेट पे चले, सिमिलर रेट पे चले, और हमने उसको रिमूव करके वैट ले आया था, और वैट को रिमूव करके आजकल हमने क्या ले आया है, जीएसटी ले आया है, जो काफ़ी हद तक इनकी मंशा को पूरा करेगा। तो इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं fourth role of industry association के बारे में। ओके, तीन रोल हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, अब यहाँ से हम शुरू करने जा रहे हैं हमारा फिफ्थ रोल, नहीं सॉरी फोर्थ रोल। ठीक है, तो ये क्या बोलता है, marketing of agro products and related issues. Okay, कौन से प्रोडक्ट्स की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, agro products, agricultural products. Okay, एक बात आपको सिंपल से बता दूँ कि जब भी फार्मर्स एग्रीकल्चर से कुछ भी डिराइव करते हैं उनको उसके कभी भी अच्छे दाम नहीं मिलते, क्योंकि कहीं ना कहीं वो मार्केटिंग में लैक करते हैं। और ये बहुत बड़ा कंसर्न है, हर कोई इसके बारे में सोचता है, हर कोई इसके बारे में कुछ करना चाहता है। And same is the case with हमारी इंडस्ट्री एसोसिएशन, ये भी कुछ करना चाहती थी एग्रो प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग से रिलेटेड।
ठीक है, तो what they suggested, they suggested the association of agriculturist and other federation play an important role in the marketing of the agro products. ये बोलते हैं क्योंकि वो खुद अपनी प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग प्रॉपरली नहीं कर पाते। खुद कौन? फार्मर्स, जो कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड है ना, वही लोग तो, तो वो लोग क्या होते हैं, वो अपनी प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग नहीं कर पाते। इसलिए आपने कभी भी सुना होगा ना, आपने ये सुना होगा कि फार्मर्स बहुत कम दाम पे बेच के जाते हैं चीज़ें, वो तो जो मिडिल मैन होते हैं ना वो कमाते हैं एक्चुअली। आपको जो ये महंगे महंगे प्रोडक्ट्स मिलते हैं ना जो एग्रीकल्चर से आते हैं, वो एक्चुअली इतने महंगे नहीं होते जब वो फार्मर्स के हैंड से निकलते हैं, तब वो बहुत सस्ते होते हैं। लेकिन ये जो मिडिल मैन बीच में बैठे होते हैं ना, जो आपके तक आने तक जो रास्ते में आपको मिलते हैं, जो प्रोडक्ट्स को हैंडल कर रहे होते हैं, वो सारे लोग बहुत खाते हैं बीच में, जिसकी वजह से फाइनल प्रोडक्ट आपके पास बहुत ही महंगे लेवल पे आता है। तो ऐसा मानिए जिन्होंने वो उगाया, जिन्होंने इतनी मेहनत से उसे वो किया, बड़ा किया, उन लोगों को उतना फ़ायदा मिलता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि वो लैक करते हैं मार्केटिंग स्किल्स में। तो इन्होंने बोला ये फेडरेशन काफ़ी हद तक उस चीज़ को सपोर्ट करते हैं और बोलते हैं भैया हम आपके लिए मार्केटिंग करेंगे, हम आपकी मार्केटिंग में हेल्प करेंगे ना। अ, सिर्फ वो, streamlining of local subsidies and marketing policies of the organisations selling agro products are some of the areas where Chamber of Commerce and Industry can really intervene and interact with the concerned agencies. ये बोलते हैं कि भैया जब बात आती है मार्केटिंग स्किल्स की, मार्केटिंग पॉलिसीज़ की, तो ये लोग काफ़ी आगे पहुंचते हैं कि भैया हाँ हम बताते हैं आपको क्या करना है। काफ़ी इंटरवेंशन रहता है इनका। काफ़ी बार ये फार्मिंग कोऑपरेटिव सोसाइटी से भी बात करते हैं कि आपको ये चीज़ करनी चाहिए, इससे आपको दाम मिलेंगे अच्छे प्रोडक्ट के, आपको ये चीज़ नहीं करनी चाहिए, this thing is not right. ये आपको बताते हैं कि आपको कौन सी मार्केटिंग स्किल्स परस्यू करनी चाहिए जिसकी वजह से आप अपने प्रोडक्ट्स का अच्छा अमाउंट फेच कर सकते हैं। So in short what they are trying to say is कि एग्रो प्रोडक्ट्स की जब बात होती है तो यह, ये बात भी होती है कि वो कहीं ना कहीं मार्केटिंग स्किल्स में लैक करते हैं। तो यहाँ पे हमारे इंडस्ट्री एसोसिएशन का रोल ये रहता है कि ये इंटरवीन करे, बीच में जाए और उनको समझाए तुम्हारे लिए ये अच्छा है, ये अच्छा नहीं है, ऐसी चीज़ें होनी चाहिए, ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। ये काफ़ी बार हमारे फार्मिंग कोऑपरेटिव से भी मिलते हैं और उनको भी बहुत अलग-अलग तरह के आइडियाज़ देते हैं in order to, uh, market their product, in order to like fetch good prices of that particular product. तो ऐसे काफ़ी इनका मेजर रोल रहता है इस चीज़ में। आई होप आपको ये पॉइंट भी समझ आया होगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए, और अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप magnet brains डॉट कॉम से जाके नोट्स भी ले लीजिए। That's our, uh, uh, you know like official website जिसका link is provided in the description box.
इसके अलावा मैं आपको बताना चाहती हूँ एक और इनिशिएटिव के बारे में, that is Magnet Brains Plus initiative. इस इनिशिएटिव में तीन लेवल्स हैं, डायमंड, सिल्वर एंड गोल्ड। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं weights and measures and prevention of duplication brands के बारे में। ओके, सो आजकल डुप्लीकेशन ऑफ ब्रांड्स काफ़ी ज़्यादा you know like trend में है। हम इसे बोलते हैं फर्स्ट कॉपी, सेकंड कॉपी। हम इनको डुप्लीकेट नहीं बोलते, we have stopped calling them duplicates. अब हम इनको कॉपीज के नाम से जानते हैं कि दिस इज़ अ ब्रांड की first copy, this is a brand की सेकंड कॉपी। बट बात वही है कि वो डुप्लीकेट प्रोडक्ट है सिंपल लैंग्वेज में, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं, बहुत बार ऐसा होता है, कभी ऐसा हुआ है आप गए हो सब्जी मंडी, आपने बोला हो कि भैया मुझे एक किलो आलू दे दीजिए, और वो वहाँ पे एक किलो का वेट एंड मेजर ना रख के क्या रखता है, पत्थर रख देता है और बोलता है इस पत्थर का वेट ना एक केजी ही है, तो you can be निश्चिंत कि आपके साथ कुछ धोखाधड़ी नहीं हो सकती हो रही। या फिर समटाइम्स वो क्या करते हैं, जो वेट रखते हैं ना वो अंदर से ना कुछ आइटम उसमें मिक्स होता है जिसकी वजह से वो हल्का बन जाता है या कुछ ऐसा हो जाता है जिसकी वजह से कभी ना कभी आपको प्रोडक्ट कम मिलता है, मतलब जितना आपने मांगा उससे कम मिल रहा है लेकिन आप पेमेंट पूरे ही कर रहे हो। तो ऐसे बहुत सारी दिक्कतें होती हैं और इस इंडस्ट्री कॉमर्स को, एसोसिएशन को भी पता है कि ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। So what they say, laws relating to weights and measures, ये बोलते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल तो ना लॉज बनाओ इनके रिगार्डिंग कि जो भी ऐसा काम करेगा उसको पनिशमेंट मिलेगा, अब करना मत तुम ऐसा, वरना बहुत भारी पनिशमेंट आपको वो करनी पड़ेगी। एंड आपकी नॉलेज के लिए मैं आपको ये भी बता दूं, वेट्स एंड मेजर्स से रिलेटेड ऑलरेडी बहुत सारे लॉज एग्जिस्टेंस में हैं। इट जस्ट उनका एनफोर्समेंट इतना ज़्यादा स्ट्रिक्ट नहीं है जिसके कारण अभी भी इंडिया में बहुत सारी जगह ऐसी वेट्स एंड मेजर्स की प्रॉब्लम आती है। बट ये बोलते हैं laws relating to weights and measures and protection of brands are necessary to protect the interest of the consumer as well as of the traders. ये बोलते हैं बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि ट्रेडर्स की एज वेल एज कंज्यूमर्स की इंटरेस्ट की प्रोटेक्शन हो, और उसके लिए सबसे ज़्यादा चीज़ जो इम्पॉर्टेंट है वो है कि सही मात्रा में वेट्स एंड मेजर्स का इस्तेमाल किया जाए, गलत नहीं किया जाए। क्योंकि देखो अब हमने हल्की चीज़ को भारी बना दिया या भारी चीज़ को हल्की बना दिया अपना जादू दिखा के, जादू मतलब जुगाड़ या whatever you want to call it, और उसकी वजह से कंज्यूमर को एक किलो की बजाय बजाय कितना दे रहे हैं हम, 700 ग्राम। तो कहीं ना कहीं कंज्यूमर के साथ गलत हुआ ना, ये हुआ कि नहीं हुआ। और इसी जगह आप मान लीजिए आप एक किलो का उसे पत्थर मान के उसको वो कर रहे थे, लेकिन एक्चुअली वो 2 किलो का पत्थर था और आपको पता ही नहीं था, और आप 2 किलो मेजर कर करके कस्टमर्स में बांट रहे थे। किसके साथ गलती हुई? ट्रेडर्स के साथ हुई ना, ट्रेडर का नुकसान हुआ ना। तो ये बोलते हैं वेट्स एंड मेजर्स गलत होने की वजह से बहुत बार ट्रेडर्स और कंज्यूमर्स दोनों का ही नुकसान होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये इंश्योर करो कि इससे रिलेटेड बहुत ही अच्छे, बहुत ही इफेक्टिव लॉज बने हों। अगर वो बने होंगे तभी फायदा होगा हमारा।
These need to be enforced strictly. ये बोलते हैं ना सिर्फ लॉ बनाओ लेकिन उसको अच्छे से फॉलो भी करो, एग्जीक्यूशन का भी ध्यान रखो, स्ट्रिक्टली एनफोर्स करो उन सब चीज़ों को, ताकि कोई भी उस चीज़ का मजाक बना के आगे पीछे ना हो पाए, राइट। फिर ये बोलते हैं chambers of commerce and industry interact with the government to formulate such laws and take action against those who violate rules and regulation. ये बोलते हैं भैया देखो, लॉ बनाना तो अपना डिपार्टमेंट है नहीं, अपना मतलब एसोसिएशन का, ये सिर्फ क्या दे सकते हैं, लॉ से रिलेटेड सजेशन दे सकते हैं। तो ये क्या करते हैं, पूरा ड्राफ्ट तैयार करके दे देते हैं किसको, हमारी गवर्नमेंट को, क्योंकि लॉ बनाना तो उनका काम है, और उनको रिक्वेस्ट करते हैं कि भैया इन सब चीज़ों की रिक्वायरमेंट है कंट्री में, तो आप प्लीज़ इन्हें एनफोर्स कर दीजिए या उनको लॉ बना के आप लोगों में बांट दीजिए। सो, ये अपनी तरफ से सजेशन देते हैं गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट उस चीज़ को लॉ बनाती है और लॉ बनने के बाद वो हमारे ऊपर एनफोर्स हो जाते हैं, जिसकी वजह से वेट्स एंड मेजर या फिर डुप्लीकेशन की प्रॉब्लम नहीं आती है। बहुत बार ऐसा होता है ना, सही प्रोडक्ट का फर्स्ट कॉपी बना के बेच दिया, that's also bad thing. And इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं रोल ऑफ इंडस्ट्री एसोसिएशन के एक और पॉइंट के बारे में। अब तो I don't remember हम कौन सा पॉइंट पढ़ रहे हैं, क्योंकि हम बहुत सारे पॉइंट्स पढ़ चुके हैं। अब फाइनली हम जिस पॉइंट के बारे में बात करने जा रहे हैं that is excise duty. Okay, सबसे पहले मैं आपको समझा दूं कि एक्साइज ड्यूटी होता क्या है, उसके बाद हम इस सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। जब मैन्युफैक्चरिंग होती है, मैन्युफैक्चर होके गुड्स बेचे जाते हैं, तो बेचने पे तो उसको सेल्स टैक्स फेस करना पड़ता है, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग पे भी तो कोई टैक्स पे करेंगे आप, तो मैन्युफैक्चरिंग पे लगने वाला वो टैक्स हमारा होता है एक्साइज ड्यूटी। अब एक पॉइंट भी है जहाँ पे मैं आपको और क्लियरली बताऊंगी कैसे एसोसिएटेड हैं चीज़ें। Central excise is the chief source of government revenue. ये बोलते हैं भैया सेंट्रल गवर्नमेंट को जब भी रेवेन्यू बढ़ाना घटाना होता है वो एक्साइज ड्यूटी के साथ छेड़छाड़ कर-, करता है, क्योंकि मेजर सोर्स ऑफ इनकम ना इसका यही है। जो इनडायरेक्ट टैक्सेस ये इंट्रोड्यूस करते हैं, डायरेक्ट टैक्सेस ये इंट्रोड्यूस करते हैं, उसमें काइंड ऑफ एक मेजर सोर्स जो इनका रेवेन्यू का आता है वो एक्साइज ड्यूटी से ही आता है। ये बोलते हैं the excise policy plays an important role in pricing mechanism. अरे ये क्या बोल दिया, इसका मतलब क्या हुआ, मैं बताती हूँ। मैंने आपको बताया ये लगता है कहाँ, मैन्युफैक्चरिंग पे, ठीक है। मैंने दस रुपए के रॉ मटेरियल्स खरीदे थे, मैंने उस पर दो रुपए का काम किया है, चार रुपए अपना प्रॉफिट मार्जिन ऐड कर लिया है, प्रोडक्ट बन गया कितने रुपए का, सोलह रुपए का। गवर्नमेंट ने बोला दो रुपए हमारे एक्साइज ड्यूटी के भी जोड़ लो बच्चा, क्योंकि वो भी आपको पे करना है। तो ये हो गई हमारे एक्साइज ड्यूटी के दो रुपए। टोटल कितना बना हमारा, अठारह रुपए। टोटल कितना बना, अठारह रुपए। सो अठारह रुपए बन गए।
अगर एक्साइज ड्यूटी नहीं होती तो वो प्रोडक्ट कितने का बिकता? कितने का बिकता? What a silly question, obviously सोलह रुपए का बिकता। लेकिन क्योंकि दो रुपए एक्साइज ड्यूटी पे करना पड़ रहा है तो अब वो प्रोडक्ट कितने का बिकेगा? अट्ठारह रुपए का। तो ये बोलते हैं एक्साइज पॉलिसी का बहुत ज़्यादा रोल होता है प्राइसिंग मैकेनिज्म में, क्योंकि जितना भारी एक्साइज ड्यूटी उतना भारी आपके प्रोडक्ट का प्राइस। जितना भी आप वो एक्साइज, अब देखो मैं प्रोड्यूस कर रही हूँ आइटम्स, ठीक है, एक्साइज ड्यूटी मुझे पे करना है, क्या मैं उसे अपनी जेब से पे करूँगी? बेटर वे क्या रहेगा, मैं उसे कॉस्ट में ऐड कर दूंगी और कस्टमर को चिपका दूंगी, यही रहेगा ना भैया, मैं क्यों अपने हाथ से पे करूँ इतनी सारी एक्साइज ड्यूटी? तो ये भी तो क्वेश्चन उठता है उसके दिमाग में, मैन्युफैक्चरर के दिमाग में। सो what they से कि भैया एक्साइज ड्यूटी को हम कॉस्ट में ऐड कर देंगे और कॉस्ट में ऐड करेंगे तो आपके प्रोडक्ट का प्राइस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। So as a result of which what they said कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है प्राइसिंग मैकेनिज्म सेट करने के लिए। The trade associations need to interact with the government to ensure streamlining of excise duties. ये बोलते हैं बहुत बार ट्रेड एसोसिएशंस को इंटरवीन करना पड़ता है, सजेशंस देने पड़ते हैं, बताना पड़ता है कि ये चीज़ कैसी है, ये चीज़ सही हो रही है, नहीं हो रही है, क्या चीज़ें चेंज करनी चाहिए, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। ये सारी चीज़ों के बारे में ज्ञानबाजी देने का काम करती है हमारी इंडस्ट्री की ये एसोसिएशन। लेकिन एक और चीज़ बता दूं, एक्साइज ड्यूटी भी काफ़ी हद तक हमारी जीएसटी से इन्फ्लुएंस हुई है। सो ये जो पुराना वाला दिया हुआ है मैटर, वो मतलब जो ये मैटर दिया हुआ काइंड ऑफ थोड़ा सा पुराना है, इसमें अपडेशन और है, लेकिन क्योंकि आपकी बुक में मेंशन नहीं है तो जितना आपकी बुक में मेंशन है उतना ही अपने पेपर में लिख के आइएगा, एक्स्ट्रा लिखने का कोई मतलब नहीं बनता एट दिस स्टेज। लेकिन आपकी जनरल नॉलेज के लिए हम आपको एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट्स भी बता देते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया है। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए, और अगर आपको नोट्स चाहिए तो magnet brains डॉट कॉम पे जाके आप नोट्स भी ले सकते हैं। दैट्स आवर ऑफिशियल वेबसाइट जिसका link is provided in the description box. With that मैं आपको एक और इनिशिएटिव के बारे में बताना चाह रही हूँ Magnet Brains का, that is Magnet Brains plus. See, वैसे तो आपको इसके बारे में सारी जानकारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल ही जाएगी, लेकिन आपकी नॉलेज के लिए बता दूं, इसमें तीन लेवल्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और डायमंड। तीनों लेवल्स में अलग-अलग चीज़ें हैं, अलग-अलग फैसिलिटीज़ है फॉर स्टूडेंट्स। अगर आपको लगता है कि आपके लिए डायमंड सही है तो वो ऑप्ट कर लीजिए, सिल्वर सही है तो वो ऑप्ट कर लीजिए, गोल्ड सही है तो वो ऑप्ट कर लीजिए अपनी रिक्वायरमेंट के बेसिस पे। इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि आपके जो फ्रेंड्स यूट्यूब से नहीं पढ़ रहे हैं, हमारी वीडियो से नहीं पढ़ रहे हैं और बाकायदा कोचिंग क्लासेस जाके पढ़ रहे हैं और आपके ऊपर काफ़ी ज्ञानबाजी छोड़ते हैं कि भैया हमने तो ये किया, हमने ये सैम्पल पेपर सॉल्व किया, हमने ये किया वो किया, अब वो ऐसा नहीं कर पाएंगे क्योंकि घर बैठे-बैठे हम आपको ये फैसिलिटी दे रहे हैं कि आप उनके साथ अच्छे वे में कम्पीट कर पाओ। एंड इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं रोल ऑफ इंडस्ट्री एसोसिएशन के बारे में। ओके, सो हम बेसिकली पढ़ रहे थे कि जितने भी इंडस्ट्री या कॉमर्स के एसोसिएशंस होते हैं उनके क्या-क्या मेजर रोल्स होते हैं। सो, हमने काफ़ी सारे रोल्स पढ़ लिए हैं, हमारे यहाँ दो लास्ट बचे हुए थे, that is promoting sound infrastructure. ये थोड़ा सा हटके है कॉमर्शियल एक्टिविटीज से, बट समवॉट कनेक्टेड है। कैसे? देखिए, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा तो कमर्शियल एक्टिविटी भी तो अच्छी होंगी। अच्छी रोड है, अच्छे ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स हैं, अच्छी हर चीज़ है, तो ये कहीं ना कहीं हमारी कमर्शियल एक्टिविटीज़ को स्मूथ नहीं बताएंगी, बनाएंगी। यहाँ से वहाँ सामान ले जाना है, ऊबड़ खाबड़ रास्ता होगा, सामान गिर सकता है, ख़राब हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन अगर अच्छा रोड होगा तो हमारा सामान प्रोटेक्टेड वे में, सिक्योर्ड वे में सामने वाली पार्टी तक पहुँच जाएगा। तो काफ़ी रोल रहता है इंफ्रास्ट्रक्चर का जब हम बात करते हैं कमर्शियल एक्टिविटीज़ की उसमें। तो what they say, a sound infrastructure like road, port, port, electricity, railways etcetera play a catalytic role in promoting trade. ये बोलते हैं अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर होना, हर कोई इंप्रेस होकर आपके साथ ट्रेड करना चाहता है। फर्स्ट से हमारे हाथ से बहुत सारे ट्रेड प्रपोजल्स इसलिए निकल जाते थे क्योंकि इंडिया में अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं हुआ करता था, अच्छी रोड्स नहीं होती थी, सड़कें ये वो सब कुछ अच्छा नहीं हुआ करता था। बट अगर हम इनको माने कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, अगर ये अच्छी हैं तो कहीं ना कहीं हमारा ट्रेड भी अच्छा हो सकता है और हमें ज़्यादा प्रपोजल्स भी मिल सकते हैं। अभी बोलते हैं इसमें इंडस्ट्री का क्या एसोसिएशन, मतलब एसोसिएशन का क्या रोल, तो इनका कहना है the chambers of commerce and industry hold discussions with the government agencies for investment in these projects. ये बोलते हैं ये कॉमर्स जो ये चैम्बर्स हैं ये गवर्नमेंट से बात करते हैं, ये गवर्नमेंट को बोलते हैं कि गवर्नमेंट इन सब चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, प्लीज़ थिंक अबाउट इट। तो इनका डिस्कशन चलता रहता है गवर्नमेंट के साथ, और डिस्कशन के बाद यूजुअली ऐसा होता है कि गवर्नमेंट इनके जितने भी, अ, वो होते हैं ना प्रपोजल्स, उनको थोड़ा सा कंसिडर करती है और अपनी पॉलिसीज़, अपनी स्कीम्स उसी के अकॉर्डिंग बनाती हैं। तो ये भी एक बहुत मेजर रोल है जो हमारे इंडस्ट्री एसोसिएशन प्ले करते हैं हमारे कमर्शियल एक्टिविटीज़ को इम्प्रूव करने के लिए। एंड इस वीडियो में हम ख़त्म करने जा रहे हैं हमारा 11th chapter. सो यहाँ पे हमारा Internal Trade chapter ख़त्म हो रहा है, ये लास्ट वीडियो है इसकी। इसके बाद हम शुरू करेंगे international business, that is the last chapter of your book. So यहाँ हम पढ़ने वाले हैं, अगेन हम क्या पढ़ रहे हैं, हम रोल ऑफ इंडस्ट्री एसोसिएशन पढ़ रहे हैं, कमर्शियल एक्टिविटीज़ में या Internal Trade में कैसे कंट्रीब्यूट करते हैं। हमने 7 पॉइंट्स ऑलरेडी पढ़ लिए हैं, यहाँ पे हम लास्ट पॉइंट रेफर करने जा रहे हैं, that is labour legislation.
ये बोलते हैं कि बहुत बार ज़रूरी हो जाता है जो लेबर रहते हैं ना हमारे यहाँ पे, जो लोग काम कर रहे होते हैं, वर्कर्स जो वेजेस के ऊपर रहते हैं, उनके लिए हम रूल्स बनाएं, उनके प्रमोशन के लिए हम रूल्स बनाएं, उनकी रेगुलेशन के लिए हम रूल्स बनाएं। तो ऐसे लॉज जो बनते हैं उन्हें हम लेबर लेजिस्लेशन बोलते हैं। बहुत सारे हैं हमारी कंट्री में, maternity benefits, equal remuneration act, industrial dispute act, factories act. तो ये सारी चीज़ें हमारे लेबर को ना कहीं ना कहीं कोई ना कोई बेनिफिट प्रोवाइड कर रही होती हैं या रेगुलेट करने में हेल्प करती हैं। तो ये बोलते हैं कि भैया कंट्री में ऐसी लेबर लेजिस्लेशन होनी चाहिए। तो उन्होंने बोला a simple and flexible labour legislation is helpful in running industries, maximizing production and generating employment. ये बोलते हैं बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है प्रोडक्शन को मैक्सिमाइज करने के लिए, एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करने के लिए और अपनी इंडस्ट्रीज़ को अच्छे से रन करने के लिए कि हमारे यहाँ पे प्रॉपर लेबर लेजिस्लेशन हो। फिर ये बोलते हैं the chambers of commerce and industry and the government are constantly interacting on issues like labour laws, retrenchment etcetera with the government. ये बोलते हैं अगेन ये सारी चीज़ें ना चैम्बर ऑफ कॉमर्स के हाथ में नहीं है कि वो लेबर लेजिस्लेशन सोचे और ले आए, ऐसा नहीं कर सकती वो, क्योंकि उसका काम नहीं है। लेजिस्लेशन का काम किसके पास होता है? पार्लियामेंट के पास होता है, गवर्नमेंट के पास होता है। तो अगर आपको चाहिए आपकी कंट्री में वो चीज़ आए तो उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप डिस्कस करें उन पार्टी से, उन बॉडी से जो वो पर्टिकुलर चीज़ ला सकती हैं। तो यहाँ पे चैम्बर ऑफ कॉमर्स क्या करते हैं, गवर्नमेंट से डिस्कशन करते हैं कि गवर्नमेंट हमें लगता है कंट्री में इस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, तो क्या हम इस चीज़ को ला सकते हैं, और फिर गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि हाँ लाना चाहिए या नहीं लाना चाहिए। और चैम्बर ऑफ कॉमर्स नहीं आएगा, वो सिर्फ रिकमेंडेशन देने का काम करेगा। बट अल्टीमेटली हमारी कमर्शियल एक्टिविटीज़ में कैसे हेल्प करेगा, क्योंकि लेबर लेजिस्लेशन से हमारी इंडस्ट्रीज़ बहुत स्मूथली वर्क करती हैं। जब हर चीज़ हमें पहले से पता है कि भैया लेबर को इतना वेजेस देना है, इतना ये करना है, इतने बेनिफिट्स देना है, तो कोई चिक चिक वाली बात ही नहीं होगी ना। कभी लेबर सामने से आएगा कि मेरे को ये नहीं मिला वो नहीं मिला, क्योंकि भैया जो लॉ में लिखा हुआ है वो तो हम आपको देंगे ही देंगे। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है लेबर लेजिस्लेशन। और चैम्बर ऑफ कॉमर्स अगेन क्या करती है, हेल्प करती है गवर्नमेंट को इन सब चीज़ों के बारे में सोचने के लिए। सो आई होप आपको ये पूरा का पूरा रोल ऑफ इंडस्ट्री एसोसिएशन समझ में आया होगा। कोई भी पॉइंट अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। और in case if you want notes of this chapter तो magnet brains डॉट कॉम पे जाके आप नोट्स ले सकते हैं। दैट्स our official website, जिसका link you will get in the description box. इसके बाद like we are ending this chapter with this video, और इसके बाद हमारा शुरू होने वाला है कौन सा chapter, international business. So stay tune for that chapter, क्योंकि वो हमारा लास्ट चैप्टर है। विद that बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर भी है और काफ़ी ट्रेंडिंग भी है, क्योंकि ट्रेंड में वही चल रही है ना, इंटरनेशनल चीज़ें चल रही हैं, एम एन सी ये वो, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको वो पढ़ के। That's it. अगर नोट्स चाहिए तो magnet brains डॉट कॉम पर जाके ले लीजिएगा। Thank you so much for watching.